हेलो स्टूडेंट्स, मैं संदीप सिंह वेलकम करता हूं आपका मैग्नेट ब्रेन्स में, जो कि देता है free education from class six to twelfth. मतलब यहां पर कुछ वीडियोस देखने के बाद आपको किसी भी प्रकार का गोल्ड सब्सक्रिप्शन या प्रीमियम सब्सक्रिप्शन लेने के बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि हम लेकर के आए हैं आपके लिए क्वालिटी कंटेंट के साथ में पूरे सिस्टमैटिक ऑर्डर में वीडियो लेक्चर्स, जो कि हमारी टीम आपको करा रही है। तो मैं आज आपके लिए लेकर के आ गया हूं इसी से जुड़ी हुई भौतिकी का चैप्टर। तो जैसा कि आपको हम पर है विश्वास, हमें आप पर है विश्वास, तो हम जरूर होंगे कामयाब। इसी अच्छी सी बात से प्रारंभ कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन। आज हमारे पास है ध्वनि। आज हमको देखना है ध्वनि को। तो ध्वनि क्या होता है भाई? तो क्लियर है ना, ध्वनि जो सुन रहे हैं हम वो क्या है? ध्वनि, है ना। मतलब जो हमारे कान है ये किस चीज के लिए सेंसिबल है? तो ये ध्वनि के लिए सेंसिबल है। तो हमें जैसा कि पता है कि हमारी ज्ञानेंद्रियां, जो हमारे शरीर के अंदर ज्ञानेंद्रियां हैं, वो किसी न किसी ऊर्जा के लिए सेंसिबल है। जैसे आंख है वो प्रकाश ऊर्जा के लिए है, उसी प्रकार से जो हमारे कान है वो किसके लिए है भाई? वो ध्वनि ऊर्जा के लिए। तो ध्वनि भी एक तरीके का ऊर्जा है, ऐसा कह सकते हैं, ये ऊर्जा संचरण ही है। तो हम आज स्टार्ट करते हैं ध्वनि को, जो कि पाठ 12 में दिया हुआ है हमारे बुक के अकॉर्डिंग। लेकिन अभी हम इसके अंदर जो देखने जा रहे हैं वो कंप्लीट रिवीजन देखने जा रहे हैं। मतलब इसके सभी छोटे बड़े कंसेप्ट्स देखेंगे, उसके साथ साथ जो इसके अंदर फॉर्मूलेज आएंगे हम उनकी बात करेंगे, कुछ नियम आएंगे हम उनकी भी बात करेंगे, और हम इससे जुड़े हुए प्रश्नों को भी हल करेंगे। मतलब इससे जुड़ी हुई एमसीक्यूज, बहुविकल्पीय प्रश्न, शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स, लघुत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय जो लॉन्ग आंसर टाइप्स होंगे उनकी भी चर्चा करेंगे। मतलब ये जो सेशन होने वाला है एक कंप्लीट रिवीजन पैकेज होने वाला है, जिसके अंदर इसको कवर करने के बाद आपको सभी टॉपिक्स आपके फिंगर टिप्स पे बिल्कुल याद हो जाएंगे। मतलब जैसे ही किसी ने कुछ कहा और हमारा दिमाग क्लिक कर जाएगा उस टॉपिक को। तो आइए कोरिलेट करते हैं हम सभी टॉपिक्स को और समझते हैं ध्वनि को। तो भाई सबसे पहले ही हमारे पास जो वर्ड है ध्वनि, इसकी बात कर लेते हैं। ध्वनि होता क्या है? तो ध्वनि जनरली तो हमको पता है कि जो हमारे कान सुन रहे हैं ये ध्वनि है, लेकिन साइंटिफिकली इसको परिभाषित कैसे करें, लिखेंगे कैसे, ऐसा लिख तो नहीं सकते ना। तो परिभाषित करने के लिए हम जरा ऐसा समझते हैं कि ये भी ऊर्जा संचरण है। ऊर्जा संचरण मतलब ऊर्जा का प्रारूप है, आप ऐसा समझ सकते हैं। तो भाई जब ऊर्जा का प्रारूप है, ऊर्जा का प्रारूप है तो किसी फॉर्म से कन्वर्ट होकर के ही बनेगा, क्योंकि ऊर्जा ना तो बनाई जा सकती है ना नष्ट की जा सकती है। तो क्या की जा सकती है? एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित की जा सकती है। तो ध्वनि को भी हमें किसी चीज के माध्यम से बनाना पड़ेगा, कैसे? परिवर्तित करना पड़ेगा, है ना। तो कैसे परिवर्तित करेंगे? तो इसके परिवर्तित करने का एक तरीका यह है कि हमारे माध्यम में, माध्यम मतलब हमारा वायुमंडल में, हम सबसे पहले वायुमंडल में ही ध्वनि को संचरित करेंगे। जो भी चीज हम यूटिलाइज करेंगे हम वायुमंडल में सबसे पहले करेंगे, फिर बाद में हम डिस्कस करेंगे कि और कहां कहां पे ध्वनि चल सकता है, कैसे कैसे प्रोड्यूस हो सकता है। तो अभी के लिए एक एग्जांपल ऐसा समझते हैं कि हम जहां पर हैं, मतलब हमारे चारों तरफ क्या है, वायुमंडल है। वायुमंडल है मतलब ये हमारे लिए माध्यम है। माध्यम क्या, वो जहां पर ध्वनि जाएगी, जिसके थ्रू होकर के ध्वनि जाएगी, मतलब ये जो ऊर्जा है मैं उनको दूंगा तो वो आगे की तरफ लेकर के जाएंगे। अच्छा, तो भाई क्या होगा, तो ये हो गया हमारा वायुमंडल माध्यम। हम खुद को ही अभी के लिए कह लेते हैं, हम हो गए भाई स्रोत, या कुछ और भी हो सकती है स्रोत, जहां से ध्वनि निकल रही है वो क्या हो सकता है, स्रोत। और फिर एक क्या आएगा, एक श्रोता आएगा। श्रोता मतलब जो सुनेगा, मतलब कि एक सोर्स से ध्वनि निकलेगी और इन माध्यम से होती हुई एक श्रोता तक पहुंच जाएगी। तो ये सब होगा कैसे, आखिर ध्वनि कैसे बनाई जाएगी, कैसे निकाली जाएगी? तो भाई सिंपल सी बात है, जब कभी इस माध्यम के, इस वायुमंडल के कणों के बीच में आप एक विक्षोभ उत्पन्न करोगे। विक्षोभ मतलब क्या, अचानक से वहां पर एक ऊर्जा दी जिसके कारण उसके कण आपस में टकराने लगे, तो वो टक्कर के कारण क्या प्रोड्यूस करेंगे भाई, तो वो टक्कर के पश्चात जो प्रोड्यूस करते हैं उसी को कहते हैं हम ध्वनि, उसी को कहते हैं हम साउंड। ये कैसा होता है तो आइए हम समझते हैं। अच्छा, जब किसी वस्तु में कंपन होता है, जब किसी वस्तु में कंपन होता है तब माध्यम के कणों में विक्षोभ उत्पन्न होता है जिसे ध्वनि कहते हैं। कैसे, तो देखिए ये एक ट्यूनिंग फ्रॉक फ्रॉक है। ये क्या होता है भाई, ये जनरली हमको जो हमारे लैब्स होंगे ना वहां पे देखने को मिल जाता है। लैब में जब हम ध्वनि से रिलेटेड कोई भी एक्सपेरिमेंट करते हैं तो इसी तरीके के एक अरेंजमेंट होता है। अच्छा, ऐसा बच्चों के खिलौना भी तो आता है, ऐसा वाई जैसा बना होता है, यहाँ बीच में एक कुछ लगा होता है और ऐसा दोनों तरफ करो तो टक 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 करके आवाज करता है भाई। वो क्या कर रहा है, तो देखिए ना, हम जरा इसको समझते हैं। ये एक मेटल की बनी हुई वाई जैसी एक शेप है, इसके ऊपर हमने लिया हथौड़ा और मार दिया, ठीक है, या फिर इसको लेकर के किसी चीज पर ऐसा ऐसा टच किया तो क्या होगा, थोड़ी देर तक जन करके आवाज आएगी, है ना। तो ये आवाज क्यों आ रही है, जो आवाज आ रही है इसी को तो साउंड कह रहे हैं। ये किया क्या, तो भाई माध्यम में जो वायुमंडल में, इस वायुमंडल में जो कण थे वायु के, वो चुपचाप पड़े थे, हमने अचानक से उनको क्या किया, झटका दिया, एक ऊर्जा दे दी। अब क्या हुआ भाई, अचानक से ऊर्जा आएगा तो वो ऐसे टकराने लगेंगे, एक दूसरे से जाके टकराने लगेंगे, टक्कर हो रही है तो वो टक्कर के पश्चात जो ऊर्जा जो वहां से निकलेगी, जो ऊर्जा वो किसके रूप में निकलेगी भाई, ध्वनि के रूप में, है ना। क्योंकि आपको पता है ऊर्जा को ना तो बना सकते ना नष्ट कर सकते, तो भाई ये ऊर्जा नष्ट तो हो नहीं जाएगी। मैंने इसको ठोका तो ये ठोकने के पश्चात जो मैंने इसको ऊर्जा दी उसकी वजह से ये ऊर्जा नष्ट तो होगी नहीं, तो क्या होगी, वो हमारे वातावरण में संचरित हो जाएगी। किसके तरीके से, तो वो संचरित हो जाएगी ध्वनि के माध्यम से।
है ना। तो ध्वनि अल्टीमेटली आपको समझ में आ चुका होगा ये ध्वनि क्या है भाई। तो आप ऐसा समझेंगे कि जैसे मान लीजिए पानी है, बिल्कुल शांत जल है, उसमें एक पत्थर लीजिए और डिप कर दीजिए, क्या होता है उनके कणों के बीच में, तो वहां पे आप कहेंगे ऐसी लहर बन के चलने लगती है। जैसे एक पत्थर ऐसा डिप किया तो ऐसे गोल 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 लहरें ऐसी बन के चलने लगती है, ठीक है। तो इन लहरों को कहते हैं हम तरंग। अभी हम जस्ट देखेंगे कि ये लहर कैसे उत्पन्न हो रही है। वैसे ही वायु में भी उत्पन्न हो रही है, लेकिन वायु में तो हम देख नहीं सकते, तो देख नहीं सकते तो भैया उसको समझने के लिए इसलिए हमने कहा कि उसको पानी में ऐसा करके देखते हैं। अच्छा, इसको पानी में करके देखें क्या, तो देखिए एक छोटा सा ऐसा एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। आप एक ग्लास ले लीजिए, इस ग्लास के अंदर क्या भर देते हैं, इस ग्लास के अंदर भर देते हैं पानी, ठीक है। और इसको, इसको है ना, इसको हथौड़े से जब स्टक कर दिया तो इसमें झंझनाहट आएगी, और इसको ले आकर के इस पानी के अंदर क्या कर दें, इस पानी के अंदर ऐसा ले आकर के सतह पे थोड़ी सी, बहुत ज्यादा नहीं डुबाएंगे, थोड़ी सी ऐसी सतह पर ले आकर के रखिए, तो इस पानी में भी क्या होगा, इस झंझनाहट के कारण से वलय बनने शुरू हो जाएंगे, ऐसे रिंग्स बनने शुरू हो जाएंगे उस पानी में। तो ये बता रहा है कि ये क्या कर रहा है भाई, तो ये जो भी माध्यम के कण हैं उनको विक्षोभ उत्पन्न करा रहा है। विक्षोभ का मतलब क्या होता है कि उनमें झटके उत्पन्न करा रहा है, वो एक दूसरे से टकराने लग रहे हैं, उनके पास ऊर्जा दे दी उनको, तो वो अपनी ऊर्जा को नष्ट करने के लिए या फिर ऊर्जा को खत्म करने के लिए क्या करते हैं, एक दूसरे से टकराते हैं। उसी को हम कहते हैं क्या, ध्वनि। इससे ये चीज मिलती है कि मतलब ये माध्यम के कणों को टकराव पैदा करने से, माध्यम के कणों के बीच में टकराव पैदा करने से या कंपन पैदा करने से, इसी चीज को कह सकते हैं क्या, कंपन पैदा करने से क्या होता है भाई, वहां पे विक्षोभ उत्पन्न हुआ और उसी को हमने कहा ध्वनि। अच्छा, ध्वनि उत्पन्न करने वाले यंत्र, तो भाई यहां पर हमने तो सिर्फ दो लिखा, क्या, एक ट्यूनिंग फॉर्क और दूसरा क्या, स्पीकर्स। क्या यही दो होते हैं? तो नहीं, हम खुद भी तो हैं, कोई व्हीकल को लेकर के जाते हैं वहां से भी तो ध्वनि प्रोड्यूस होती है। किसी दो चीजों को घस, घसेंगे तो भी ध्वनि प्रोड्यूस होगी, अगर किसी चीज को खुरचेंगे तो भी ध्वनि प्रोड्यूस होगी। मतलब क्या है भाई, वो सभी जगह, वो सभी जगह जहां पर आप क्या कर रहे हैं, एक सब्सटेंस को दूसरे सब्सटेंस के संपर्क में ले आ रहे हैं, संपर्क में लाते समय वो दोनों के बीच में जो टकराव उत्पन्न होगा उसकी वजह से क्या निकलेगी, ध्वनि। मैं जैसे दोनों हाथों से अगर ऐसा मैं कर रहा हूं तो ये क्या निकल रही है, ध्वनि निकल रही। तो मतलब क्या हो रहा है भाई कि सिर्फ इतने ही नहीं है, बहुत सारे हो सकते हैं। तो हमने एज अ एग्जांपल सिर्फ दो इसलिए रखा क्योंकि ये जो है ये हमारे लैब में मिलता है, इसी से सारे एक्सपेरिमेंट करते हैं और ये भाई सबसे ज्यादा सुना जाता है, है ना, हमेशा ही हमें सुनते ही रहते हैं, तो इसलिए हमने ये दो रख लिया। तो मतलब स्रोत सिर्फ यही दो नहीं है, वो सभी स्रोत हैं जहां पर एक पिंड दूसरे पिंड से टकराएगा। टकराव के पश्चात क्या होता है भाई, दो चीजें टकराती है तो अपनी ऊर्जा क्या करेंगी, नष्ट होगी उसकी ऊर्जा। उसकी ऊर्जा जो नष्ट होती है वो होती है किसके रूप में, एक प्रकाश के रूप में, एक ऊष्मा के रूप में और एक ध्वनि के रूप में। किसी भी दो चीज को आप टकरा के देखिए क्या होता है, वहां से प्रकाश, ध्वनि और ऊष्मा, है ना। अब बोलेंगे नहीं प्रकाश हर बार देखने को नहीं मिलती, तो भाई हो सकता है उतना ज्यादा प्रकाश वहां जनरेट नहीं हो रही है तो नहीं देखने को मिलती, लेकिन दो चीजों के टक्कर से गर्म तो होता है ना, ठीक है, तो ये तीन फैक्टर्स ऐसे हैं, आप ऐसा समझ सकते हैं कि जहां कहीं भी ऊर्जा जो है उस उस पिंड से अब रिलीज हो रही है वातावरण में, तो ये तीन ही तर, तरीकों से रिलीज होगी। तीनों तरीके क्या हो गए भाई, एक ऊष्मा हो गया, एक प्रकाश हो गया और एक ध्वनि। आप हमेशा महसूस कीजिए दो चीजों का टक्कर होगा तो ध्वनि कंफर्म है, वहां से ध्वनि तो निकलेगी। ठीक है, अब भाई जो वाइब्रेशन, जो कंपन की हम बात कर रहे थे कि यहां पे जो ये कंपन जो ये प्रोड्यूस करा रहे हैं, ये कंपन क्या है भाई? तो किसी वस्तु का एक नियत बिंदु के सापेक्ष इधर उधर तेजी से गति करना ही क्या कहलाता है, कंपन। जैसे ये क्या कर रहा है, इसको अगर इस ट्यूनिंग फ्रॉक को ऐसा ऐसा कर दिया तो ये क्या होगा, ये ऐसा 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 थोड़ी देर तक करेगा, फिर धीरे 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 शांत हो जाएगा। शुरू में क्या होगा, बहुत तेजी से झटकाएगा, फिर धीरे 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 ऐसा शांत हो गया। तो इसी चीज को हम क्या कहते हैं भाई, कंपन। अच्छा, कंपन को समझने का एक और अच्छा तरीका बताएं, हमने बहुत खेला होगा है ना, छत पे, है ना, जब छतों पे क्या होता है, ढलाई वलाई कंप्लीट हो चुकी है तो कुछ रॉड्स ऐसे खुले छोड़ देते हैं, है ना, जो पिलर के अंदर से आए रहते हैं ना, ऐसे रॉड्स, ऐसे रॉड वहां पे खुले पड़े रहते हैं और हमको बड़ा मजा आता है इस इस पे काम करने में। भाई इस तरीके से रॉड्स क्या होते हैं, छत के ऊपर पिलर के रॉड्स ऐसे खुले हुए, तो इतना पैक हो गया तब तो किसी काम का नहीं, लेकिन अगर वो ऐसा रहता है तो हमें बड़ा मजा आता है किस काम में, तो भाई हम पकड़ते हैं इसको और ऐसा पकड़ के खींच देते हैं, खींच करके फिर क्या करते हैं, छोड़ देते हैं। तो जब हमने इसको इधर पकड़ा तो ये यहां तक आ गया, जब हमने इसको छोड़ा तो ये इधर तक आएगा, फिर थोड़ा सा और कम होगा, थोड़ा सा और कम होगा, थोड़ा सा और कम होगा, और कम होगा, और वापस अपनी जगह पे आकर के रुक जाएगा। मतलब क्या, ऐसा पकड़ के खींच दिया, ऐसा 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 होकर के वापस अपनी जगह। इसी को तो कंपन कह रहे हैं, इसी चीज को क्या कह रहे हैं, कंपन। और वहां पे अगर कान बहुत करीब से नहीं लगाएंगे, थोड़ा दूर से ही सुनेंगे तो सन करके ऐसे आवाज भी आती है। ठीक है, तो ये हो गया भाई हमारा कंपन। कंपन का मतलब क्या, ये जो था, ये रॉड जो था वो यहां से यहां तक गति कर रहा था, फिर अगली बार यहां से यहां तक गति किया, अगली बार यहां से यहां तक गति किया। तो इनमें कॉमन क्या था, तो कॉमन ये वाली जगह थी ना, यहां से हर बार गया और हर बार आया। तो इसीलिए कहते हैं क्या, माध्यम के किसी एक नियत बिंदु से, मतलब वो मिड पॉइंट होगा, बीचों बीच होगा, मध्य बिंदु होगा, वहां के सापेक्ष दोनों तरफ क्या करेगा, वो गति करेगा। अच्छा, वो ऐसा ऐसा भी करता है, आगे पीछे भी करता है, ऐसा थोड़ी देर बाद ऐसा गोल गोल घूम करके रुक जाता है। मतलब जैसे बल लगाओगे उस तरीके से उसमें विक्षोभ उत्पन्न होगा। I hope कि आपको जो कंपन है वो समझ में आ चुका है, और ध्वनि प्रोड्यूस कैसे करते हैं यह भी समझ में आ चुका है कि जब कभी माध्यम के दो कणों के बीच में टकराव होगा तो भैया वो ध्वनि संचरित करेगी। ठीक, चलिए, और वो ध्वनि संचरण का कारण क्या है, तो उनके बीच में होने वाला टक्कर, उनके बीच में होने वाले टक्कर के कारण क्या होता है, तो कंपन। अब बात कर लेते हैं ध्वनि संचरण की। ध्वनि संचरण का मतलब, ध्वनि तो चलो भैया प्रोड्यूस हो गई है ना, हमने क्या किया, ऐसा ट्यूनिंग फ्रॉक ऐसा किया तो उसे ध्वनि निकल गई, लेकिन वो ध्वनि जो निकली वो एक जगह से दूसरी जगह जाएगी कैसे? सबसे मुख्य मुद्दा क्या भाई, जब ऊर्जा है मेरे पास तो ऊर्जा एक जगह से दूसरी जगह जाए कैसे? तो ध्वनि को एक जगह से दूसरी जगह तक जाने के लिए माध्यम चाहिए होता है। क्या प्राप्त करनी होती है भैया, एक माध्यम। बिना माध्यम के ध्वनि नहीं चलता है।
ठीक है, तो क्या होगा कि ध्वनि को जब कभी भी स्थानांतरित करेंगे और जो माध्यम होगा तो ये उस माध्यम के अंदर करता है एक तरंग का निर्माण, जो मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया, जैसे पानी के अंदर एक ऐसे पत्थर डिप किया तो इस तरीके से तरंग निर्माण होती है, जो ऐसा बनता है, ऐसा ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऐसा चल रही है, इसी को तो तरंग कहते हैं। तरंग का मतलब क्या? एक ऐसा रास्ता, एक ऐसा रास्ता जो कण बार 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 उसको रिपीट करे, एक नियत समय के बाद क्या करे, वो अपने आप को रिपीट करे। जैसे लहर जो बनती है, लहर जो कहते हैं ना, उसी तरंग है, उसी को वेव्स कहते हैं। वो वेव्स क्या होती है भाई, एक बार ऐसा ऊपर गई नीचे आई, फिर अगली बार ऊपर जाएगी नीचे आएगी, फिर अगली बार ऊपर जाएगी नीचे आएगी। दैट मींस व्हाट कि वो अपने आप को बार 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 रिपीट कर रही है, है ना। कोई सा भी ऐसा रास्ता जो बार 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 रिपीट किया जाए उसी को हम क्या कहते हैं, तरंग। तो भाई यहां पर भी ध्वनि जो है ना, ये तरंगों के माध्यम से ही चलती है। अच्छा, तो जब ये तरंगों के माध्यम से चलती है तो तरंग क्या होते हैं, कैसे चलेंगे? तो एक होता है अनुप्रस्थ और दूसरा होता है अनुदैर्ध्य। एक अनुप्रस्थ और एक अनुदैर्ध्य। तो जो ध्वनि संचरित होने का कारण है या ध्वनि जैसे संचरित होती है, वो जनरली ये लॉन्गिट्यूडनल वेव जो है, जो अनुदैर्ध्य है, इसके तरीके से होती है। ठीक है, तो यहां पे जरा दोनों के नाम देख लेते हैं एक बार, फिर हम एक एक करके दोनों को प्रारंभ करते हैं कि आखिर क्या हो रहा है, है ना। ध्वनि संचरण का मतलब तो आपको समझ में आ चुका है कि ध्वनि को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाना है। ले जाएंगे तो कैसे जाएंगे, तो ये ऊर्जा तरंगों के माध्यम से जाएगी। तो तरंग कितने टाइप्स के भाई, तो तरंग यहां पे हमको देखने दो, एक अनुप्रस्थ और एक अनुदैर्ध्य। तो जनरली वो अनुदैर्ध्य को जब फॉलो करता है, अनुदैर्ध्य का मतलब होता है लॉन्गिट्यूडनल। लॉन्गिट्यूडनल का मतलब याद रखोगे, लॉन्गिट्यूडनल मतलब लेंथ, लेंथ वाइज चलेगा। और ट्रांसवर्सल दूसरा क्या भाई, ट्रांसवर्स, ट्रांसवर्स वे मतलब, ट्रांसवर्स का मतलब क्या होता है, पलटना। ट्रांस मतलब क्या, बदलना। भाई ऊपर जाएगा नीचे आएगा, ऊपर जाएगा नीचे आएगा। अच्छा, ये दोनों कैसे चलते हैं, तो आइए हम देखते हैं कि ये दोनों वेव्स आखिर चलते कैसे, किस प्रकार से दोनों वेव्स चलेंगे। तो भाई हमारे पास सबसे पहले तो आ चुका है अनुदैर्ध्य तरंग, लॉन्गिट्यूडनल वेव। मैंने क्या बोला था अभी कि भाई लॉन्गिट्यूडनल का मतलब क्या समझेंगे, तो लॉन्गिट्यूडनल का मतलब हमको समझना है लेंथ में। लेंथ में चलने का मतलब मैं आप समझाता हूं। देखिए, हमारे पास माध्यम के जो कण हैं वो अगर ऐसा चल रहा है तो हम ऐसा समझेंगे कि भाई ये एक जो दिशा है, इधर माध्यम के जो कण हैं, जो माध्यम के कण हैं, तो कणों का विस्थापन, कणों का विस्थापन और इसी दिशा में जो तरंग चल रही है वो, इसी दिशा में क्या चल रही है भाई, तरंग। मतलब तरंग भी इसी दिशा में और कणों का विस्थापन भी इसी दिशा में, दोनों एक ही दिशा में चल रहे हैं। तो ऐसे कोई हम कहते हैं क्या, लॉन्गिट्यूडनल, अनुदैर्ध्य। ठीक, कैसा ये क्या कह रहे हैं, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा भाई, ये ऐसा क्या चल रहा है क्या नहीं। तो आइए हम देख लेते हैं कैसे समझ में आएगा। तो देखिए हमारे पास एक ऐसा स्प्रिंग है, है ना। इस स्प्रिंग में हमने क्या किया, एक एंड को इधर फिक्स कर दिया है और दूसरे एंड से हमने किया है इसको हल्का सा दबाया। तो जब दबाएंगे तो क्या करेंगे हम, जैसे ही स्प्रिंग को दबाएंगे तो वो उसको संपीड़ित कर देंगे। स्प्रिंग को जब हम दबाएंगे तो स्प्रिंग को क्या कर देंगे, संपीड़ित कर देंगे। अच्छा, स्प्रिंग जब संपीड़ित हो गई है, स्प्रिंग जब यहां पर देखिए संपीड़ित हो गई है तो क्या हो रहा है भाई, संपीड़ित होने के बाद वहां पर उच्च दाब होगा और उसके दूसरे तरफ क्या होगा, निम्न दाब होगा। तो इसको करके देखें क्या कैसे होता है। तो चलिए हम एक स्प्रिंग ले आते हैं, ये आ गई हमारे पास भाई स्प्रिंग। तो क्या करेंगे इसमें, हमने क्या किया, कंप्रेस किया। देखिए मैंने यहां पर क्या कर दिया, ये कंप्रेस कर दिया। तो ये कंप्रेस हुआ जब, ये मैंने यहां पे कंप्रेस किया, ये देखिए आपको खुद से दिख रहा होगा कि यहां पे जहां कंप्रेस हुआ है, यहां पर स्प्रिंग के ये जो मतलब ये कण मान लेते हैं, माध्यम के जो कण है ये कैसे हो चुके हैं, ये पास पास हो चुके हैं। यहां पर कैसे है तो ये दूर दूर है। फिर यहां पे कैसे हो गए तो भैया इनको पास पास कर देता हूं मैं। फिर आगे क्या हो जाएंगे, ये दूर दूर हो जाएंगे। तो इससे आपको समझ में आ रहा होगा कि जब हम इस पे बल लगाएंगे तो एक जगह पे जहां पे ज्यादा दबाव मिलेगा, क्या हो रहा है, यहां के जो कण है, ऐसा यहां के जो कण है ये चुपचाप अपनी जगह पे है, किसी ने इधर से बल लगाया तो देखिए सबसे पहले ये नहीं दब रहा, सबसे पहले कौन दब रहा है, ये बाहर वाले, ये दबते हुए आ रहे हैं, ये पूरा दब गया। अब ये दबेगा तो क्या करेगा, मैं जैसे ही छोड़ूंगा देखना इस स्प्रिंग को दूर फेंक देगा, ये स्प्रिंग को दूर फेंक दिया। क्या करेगा, ये ऐसा करके मैं जैसे ही छोड़ूंगा ये स्प्रिंग को दूर फेंक दिया, मैंने ऐसा करके छोड़ा तो स्प्रिंग को दूर फेंका, ये छोड़ूंगा दूर फेंकेगा। मतलब क्या हो रहा है भाई कि एक जगह पे इसका क्या है कंप्रेशन, दूसरी जगह पे ये क्या हो गया रेयरफैक्शन, फिर क्या आया फिर से कंप्रेशन, फिर रेयरफैक्शन। मतलब अगर इस पूरे अरेंजमेंट में देखें तो ये संपीड़न, यहां पे संपीड़न, यहां पे विरलन, फिर संपीड़न, फिर विरलन, फिर क्या, फिर संपीड़न, फिर विरलन। मैंने क्या बोला था, एक ऐसा मात, एक ऐसा रास्ता जिसमें वो क्या करे, अपने आप को बार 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 रिपीट करे। तो रिपीट कर रहा है ना, ये देखिए मैंने एक बार इसको दबाया, ये देखिए ये संपीड़न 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 चला जा रहा है, ये संपीड़न संपीड़न संपीड़न, और ये बचा हुआ क्या है, ये रेयरफैक्शन। अब इसमें एक बात इतनी सी हो रही है कि क्या माध्यम के जो कण थे वो खुद चल के गए क्या? तुम कहेंगे नहीं, खुद नहीं चल के जा रहे। ये देखिए जो जहां पर है ये यहीं पर आ जाएगा दोबारा से। देखिए ये क्या हुआ, शिफ्ट हुआ और दोबारा देखिए वापस अपनी जगह पे आ गया। मतलब क्या हो रहा है कि माध्यम के जो कण है वो कहीं नहीं जाएंगे, सिर्फ और सिर्फ क्या करेंगे, ऊर्जा को संचरित कर देंगे। बोलेंगे ऐसा कैसे होता है भाई, तो एक और तरकीब समझते हैं। मान लीजिए साइकिल स्टैंड में बहुत सारी साइकिलें लाइन से खड़ी हैं, अब क्या करना, तो एक साइड से एक साइकिल को गिरा दो, तो जो बल आपने इस साइड पे दिया था दूसरे साइड पे वो बल अपने आप पहुंच गया और कोई भी साइकिल अपनी जगह से चल के नहीं गई। क्या हुई, वहीं के वहीं एनर्जी ऐसा ट्रांसफर कर दिया, जो आई वो अगले वाले पैसा एनर्जी ट्रांसफर कर दिया, ठीक है। तो ये यही चीज हो रहा है। इसमें क्या है कि जो माध्यम के कण हैं, माध्यम के जो कण हैं वो दो तरीके से चल सकते हैं। एक तो ऐसा कि दोनों उधर ही चले, मतलब देखिए कण भी इधर ही डिस्प्लेस हो रहा है और जो हमारा वेव है वो भी इधर ही डिस्प्लेस हो रहा है। दूसरा तरीका यह हो सकता है कि कण कैसे चले, कण चले लंबवत और वेव चले इधर। अब बोलेंगे ऐसा कहां होता है, ठीक है, ऐसा कहां होता है, तो मैं इसको यहां पर बस एक्सप्लेन करने के लिए मैं इसको भी ले आता हूं। ये ट्रांसवर्स कहलाता है। इसके बाद हम ट्रांसवर्स को अलग से भी देख रहे हैं। ट्रांसवर्स कैसे होगा, तो आपको कुछ नहीं करना, आप तो एक ऐसी रस्सी लीजिए सीधी, एक ऐसी सीधी रस्सी जमीन पे बिछाइए, है ना, और एक साइड पकड़ करके ऐसा बस एक ऐसा ऐसा पकड़ा और एक ऐसा वेव बना दिया। तो ये वेव में क्या होगा, एक वेव अभी यहां बनी है, अगले ही क्षण पे क्या होगा, ये वाला वेव जो है वो अगली अगली जो पॉइंट होगी यहां पर दिखने लगेगी, थोड़ी देर बाद यही वाली वेव अगली पॉइंट पे दिखेगी, लेकिन एक समय पे सिर्फ और सिर्फ ऐसा ही दिखेगा, एक ही वेव, मतलब एक ऐसा वेव ऐसा चला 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 जा रहा है। अब इसमें क्या हुआ, तो देखिए यहां पे जो रस्सी के कण थे वो ऊपर चले गए, मतलब विस्थापित हो गए, और थोड़ी देर के बाद अगली पोजीशन में इसी रस्सी की अगर मैं बनाऊं तो अगली पोजीशन इस रस्सी की ये बनेगी। क्या हुआ, यहां का जो कण ऊपर चल के गया था वो वाला कण वापस अपनी जगह पे आ गया। अब यहां पे जो कण था ये वाला कण किधर ऊपर चल गया, ऊपर चल गया मतलब ये वेव बन गई। थोड़ी देर बाद और अगर आप देखना चाहेंगे तो थोड़ी देर बाद यही वेव कैसा बन जाएगी, तो यही वेव ऐसा बन जाएगी, ये पूरी सीधी जाएगी यहां से ऐसा। मतलब क्या हो रहा है कि माध्यम के कण कहीं गए नहीं, सिर्फ कुछ क्षण के लिए जब आपने जो विक्षोभ उत्पन्न किया था उसके लिए ऊपर डिस्प्लेस हुए थे, और जैसे ही यहां से गुजर गया ये वापस अपनी जगह पे आ गया और अपने अगले वाले को ऊपर की तरफ भेज दिया। ये जैसे यहां से गुजर गया यहीं पे आ गया, फिर यहां पे जो कण था इसको क्या किया, बोले भैया अब आप ऊपर जाओ। अब ऐसा करते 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 क्या, ये जो ऐसा लहर जैसी उठी थी ये धीरे धीरे जाकर के उधर समाप्त हो जाएगी। मतलब इसके कण एक जगह से दूसरी जगह तक नहीं जा रहे हैं, कण क्या हो रहा है भाई, ऊपर नीचे चल रहा है, कण ऊपर नीचे चल रहा है, और जो हमने बल लगाई थी वो बल दूसरे साइड पे चली गई। और अच्छी बात बता रहा हूं एक चीज, रस्सी को ऐसी फैलाइए और ऐसा ऐसा करना शुरू कीजिए, सांप जैसा चलता है वैसा, left and right left and right, तो ऐसा ऐसा करना शुरू कर देंगे, ये देखिए ऐसा ऐसा। अब इसमें क्या हो रहा है बताइए, जो रस्सी के कण थे, रस्सी का जो पार्टिकल था वो किधर जा रहा है, left and right left and right. क्या रस्सी ऐसा चल करके यहां से चली गई क्या? तो आप कहेंगे नहीं, कण आगे पीछे हो रहे थे और जो मैंने बल लगाया था वो दूसरे सिरे पे पहुंच रहा था, है ना। तो ये वाला जो कण है, यहां पे जो कण है, ये वाला कण किधर गया, ऊपर गया। फिर अगली बारी जब आएगा तो वो किधर जाएगा, नीचे जाएगा, है ना। फिर अगली बारी आएगा ऊपर जाएगा, मतलब कण अपनी जगह पे आगे पीछे आगे पीछे ऐसा दोलन कर रहे हैं और जो हमारा वेव है वो आगे चला गया। उसी तरीके से ये तो हो गया कैसा, लंबवत में।
और ये कैसा हो गया भाई, पैरेलल में, मतलब इसके कण इधर ही चल रहे हैं, इसके कण जो है इधर ही चल रहे हैं जिधर वेव चल रहा है। इसमें क्या हो रहा है, कण ऊपर नीचे चल रहे हैं और वेव इधर चल रहा है, ठीक है। तो मतलब दो तरीके से पॉसिबल है, एक अनुदैर्ध्य और एक अनुप्रस्थ। तो भाई यहां पे जो कर रहे हैं ये हो गया हमारा क्या, लॉन्गिट्यूडनल, और ये जो हो गया ये हो जाता है मेरा ट्रांसवर्स। ये क्या है, ट्रांसवर्स, ठीक है। तो ट्रांसवर्स को अभी देखेंगे, लेकिन हमको इसको कंपैरिजन के लिए जरूरत थी ताकि हम ये समझा सके कि भाई ये पैरेलल में कैसे चल रहा है। तो जो स्प्रिंगों के माध्यम से ऐसा चल रहा है ये कैसा है भाई, ये ट्रांसवर्स। अब ऐसी वेव्स कैसे कब कब जनरेट होती है, तो आप एक बात और समझिए, जैसे आपने डीजे सुना होगा, डीजे में क्या होता है भाई, चुपचाप पूरा माहौल, पूरा माहौल शांत है, पूरे वायुमंडल के जो कण है वो अपनी अपनी जगह पे, अचानक से एक बार बम सा आवाज आया, तो क्या किया यहां पे जैसे बम सा आवाज आया, आप तो ऐसा समझ लीजिए, ये मान लीजिए माध्यम के ये सब कण हैं, इन माध्यम के इन कणों को कुछ भी नहीं पता, ये अपनी जगह पे अपनी जगह पे चुपचाप पड़े हुए हैं। अचानक से यहां से आपने स्पीकर से बहुत तेज एक ध्वनि प्रोड्यूस करी, तो यहां के जो कण होंगे, यहां के मान लीजिए ये तीन लेयर की बात करें, तो ये तीनों लेयर्स के कण क्या होंगे, आपस में चिपकने लगेंगे, ये पास पास आने लगेंगे, क्योंकि इस पर दबाव आएगा ना, ये जैसे दबाव आया तो ये चिपक गए, तो ये क्या हो गया, ये पास पास आ गए। फिर क्या हो गया, तो अगले वाले, इसको कुछ भी फर्क नहीं पड़ता, ये दूर दूर है। अब ये दबाव जब यहां आएगा तो क्या करेगा, अगले वाले को ट्रांसफर करेगा, वो अपने अगले वाले को, वो अपने अगले वाले को। तो डीजे साउंड इसी तरीके से चलता है, मतलब जो ध्वनि है वो जब संचरित होती है, जब चलती है एक जगह से दूसरी जगह, तो ये माध्यम के कण जहां थे वहीं वापस आ जाएंगे, लेकिन ऊर्जा को आगे की तरफ ट्रांसफर कर देंगे। तो मतलब कण एक स्थान से दूसरे स्थान तक गति नहीं करते, लेकिन अपनी विराम अवस्था से आगे पीछे दोलन करते। ये कर रहे हैं दोलन आगे पीछे, है ना, चल रहे हैं ये आगे पीछे। चलिए आगे बढ़ता हूं मैं। आगे क्या है भाई हमारा, तो आगे आ गया हमारा अनुदैर्ध्य तरंग का जो दो टॉपिक हम अभी बात कर रहे थे, स, आ, विरलन और संपीड़न, या फिर यूं कहूं कंप्रेशन एंड रेयरफैक्शन। तो कंप्रेशन और रेयरफैक्शन को देखिए, तो वही ट्यूनिंग फ्रॉक जिसको मैं कह रहा था कि भाई इसको यूज करेंगे हम किसमें, एक्सपेरिमेंट करते समय हम इसका प्रयोग करेंगे। तो ये एक्सपेरिमेंट में देखिए हम कैसे प्रयोग कर रहे हैं। होता क्या है देखिए, आपने इस ट्यूनिंग फ्रॉक को किसी चीज पे ठोका तो इसमें ऐसे वाइब्रेशंस आएंगे। ये वाइब्रेशन क्या कर रहे हैं, तो देखिए यहां पे माध्यम के कण बिल्कुल करीब है, फिर यहां पे माध्यम के कण कैसे दूर हो गए, फिर करीब हो गए, फिर दूर हो गए। तो जहां पे दूर होंगे उसी को कहते हैं हम कंप्रेशन। कंप्रेशन का मतलब अगर मैं कहूं तो इसको कहते हैं संपीड़न। क्या कहते हैं, संपीड़न। और ये दूसरा क्या है, रेयरफैक्शन। रेरर मतलब दूर दूर, रेयरफैक्शन को ही हम क्या कहते हैं, विरलन।
क्या कहते हैं इसको? इसको कहते हैं विरलन। तो ये हो गया संपीड़न और ये हो गया विरलन, फिर संपीड़न फिर विरलन। तो भैया एक बार बात कर लेते हैं, अब तक तो आपको याद भी हो गया होगा ये कि जब जब कोई कंपमान वस्तु आगे की ओर कंपन करती है तो इस प्रकार एक उच्च दाब का क्षेत्र उत्पन्न होता है जिसको संपीड़न कहते हैं। भाई यहां पे दाब उच्च होगा, यहां पर दाब निम्न होगा। सेम चीज बात करेंगे और क्या कह देंगे, जब निम्न दाब का क्षेत्र उत्पन्न होता है तो इसको विरलन कहते हैं। ये निम्न दाब है ना, दूर दूर है ना कण, और जो पास पास है तो क्या है, उच्च दाब है। ठीक, याद हो गया होगा। आगे बढ़ता हूं मैं अगले पॉइंट पे, और हमारा अगला पॉइंट कहता है संपीड़न और विरलन में अंतर। तो भैया अब सिंपल सी बात है, संपीड़न और विरलन में क्या अंतर है? तो संपीड़न किसको कहते हैं, जब जब क्या होगा, आगे की तरफ गति करता है और होता कैसा भाई कि उच्च दाब निर्मित होता है। यहां पर जो होगा ये कैसा होगा, उच्च दाब निर्मित होगा। यहां पर क्या होगा, निम्न दाब निर्मित होगा। ठीक है, तो इसमें डिफरेंसेस भी पूछे जा सकते हैं, आपके एग्जाम में डिफरेंस आ सकता है दोनों में, ताकि आप दोनों का अंतर अगर बता दें तो मेरे दो पॉइंट्स या दो टॉपिक्स कवर हो जाते हैं। तो एग्जाम में इन दोनों में अंतर भी इंपॉर्टेंट है, या फिर अलग अलग भी पूछा जा सकता है। अब बात कर लेता हूं मैं अनुप्रस्थ तरंग की, ट्रांसवर्स वेव की, जो अभी थोड़ी देर पहले डिस्कस कर रहे हैं। देखिए ध्यान से देखिएगा, ये जो कण है, ये जो कण है यहां पे, इस कण को आप ध्यान से देखिए। तो मैं इस कण के लिए एक लाइन बनाता हूं, ये जो कण चल रहा है मैं इसके लिए एक लाइन बनाता हूं। मैंने इस कण को ढक दिया, थोड़ा सा लाइन टेढ़ा है, थोड़ा सा इधर से बनाता हूं मैं। इस कण को मैंने ढक दिया। अब आप बताइए कण को देख पा रहे हैं क्या? नहीं देख पा रहे ना, नहीं देख पा रहे। इसका मतलब क्या, ये जो कण है, ये जो कण जो बना हुआ है, ये कण कहां बना? तो भाई ये जो कण है मैं ऐसा ढक दिया, ये नहीं दिख रहा है, इसका मतलब क्या, ये स्ट्रेट लाइन में ही गमन कर रहा है ना। इस बिंदु को पकड़ के मैंने ऐसा बंद कर दिया, ये देखिए मैंने स्ट्रेट लाइन बनाई है, मतलब इस माध्यम का जो कण है किधर, ऊपर नीचे, ऊपर नीचे, जबकि वेव किधर चली गई, वेव ये देखिए आगे की तरफ बढ़ गई, वेव आगे चली गई ना, जो मैंने रस्सी बोल रहा था ऐसा खिसकाने के लिए, वो यही तो है। क्लियर हो गया होगा मेरे हिसाब से कि माध्यम के जो कण है देखिए ऊपर नीचे जा रहे हैं, अपनी जगह से नहीं हट रहे हैं, अपनी ही जगह पर है, मतलब आगे की तरफ विस्थापित नहीं हो रहे, सिर्फ ऊपर नीचे। और जब लॉन्गिट्यूडनल में बात करें तो, तो वो किधर विस्थापित हो रहे थे, ऊपर नीचे नहीं, वो आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे ऐसा चल रहे थे। चलिए, तो यहां से आपको ये क्लियर होगा कि भाई ट्रांसवर्स कहीं ही क्यों रहे हैं। ट्रांसवर्स का मतलब ये पलटना, बदलना है ना, ट्रांसवर्स का मतलब बदलना। बदलना मतलब क्या भाई, तो ये देखिए यही कण एक बार को ऊपर है, यही कण एक बार को नीचे है, तो इसीलिए इसको ट्रांसवर्स कहते हैं। तो इन तरंगों से माध्यम के कण गति की दिशा के लंबवत गति करते हैं। भाई माध्यम का कण ये देखिए ये लंबवत इधर चल रहा है और जो हमारा वेव है वो इधर चल रहा है, तो ये क्या है, इन दोनों के बीच में आप कोण बनाएंगे तो ये कैसा चल रहा है, लंबवत ही तो चल रहा है 90 डिग्री पे। इन तरंगों में शीर्ष एवं गर्त बनते हैं। इनमें क्या होता है भाई, शीर्ष और गर्त। जैसे वहां पे विरलन और संपीड़न हो रहा था, वैसे यहां पे शीर्ष और गर्त है। शीर्ष और गर्त कैसे कहेंगे, तो मैं एक फिक्स बना देता हूं, ये तो चल रहा है, तो यहां से आपको ये देखिए ये क्या कहलाएगा? ये कहलाएगा हमारा शीर्ष। ये क्या कहलाएगा? शीर्ष। और इसको क्या कहेंगे हम? इसको कहेंगे हम गर्त। उसको कहेंगे शीर्ष, इसको कहेंगे गर्त। अच्छा, इसको दूसरे नाम से भी जानते हैं, इसको टॉप्स कहते हैं, है ना, या फिर इसको हिल्स कहते हैं, और इसको वैलीज कहते हैं। वैली मतलब क्या होता है भाई? खाई, ये खाई है ना नीचे, ये वैली हो गई, और ये क्या हो गया? टॉप, या फिर इसको कह लेंगे हिल्स, है ना। चलिए, तो इस तरीके से दोनों वेव्स आपके कवर हो गए। दोनों वेव्स में आपने क्या-क्या चीजें सीखी, तो आइए जरा हम इनमें एक डिफरेंशिएट करके देख लेते हैं। तो दोनों वेव में हमने क्या देखा भाई? तो देखिए बिल्कुल आपके सामने अब रखा हुआ है, ये कैसा चल रहा है, ये देखिए माध्यम के कण आगे पीछे हो रहे हैं एक ही जगह से। इस लाइन की बात कर लीजिए, इस लाइन से आगे पीछे आगे पीछे हो रहे हैं। ये लाल वाला जो है वो एक पॉइंटर मान लीजिए, ये लाल वाला पॉइंटर क्या हुआ, आगे गया वापस पीछे आ गया, फिर आगे गया फिर वापस पीछे आ गया। तो भाई ये क्या क्रिएट कर रहा है? तो ये हो गया मेरा संपीड़न, ये संपीड़न और ये विरलन, संपीड़न और विरलन। जबकि जब ट्रांसवर्स में बात करेंगे तो ये क्या होगा, ऊपर नीचे आएंगे। इसमें क्या होगा, ऊपर नीचे आएगा। तो ऊपर नीचे क्या होता है? तो ऊपर श्रृंग नीचे गर्त, ऊपर श्रृंग और नीचे गर्त। इनमें क्या अंतर है? तो यहां पर देखिए, यहां पे जो वेव है यही सबसे बड़ा अंतर है और इसको ही ध्यान में रखना है। वेव की दिशा और इसमें कणों की कणों के विस्थापन की दिशा, ये कणों के विस्थापन की दिशा हो गई, कणों के विस्थापन की दिशा, विस्थापन की दिशा। और आप देखेंगे यहां पे कि ये हो गया वेव की दिशा, वेव की दिशा। ये दोनों एक दूसरे के समांतर हैं। जब समांतर होंगे तो क्या कहलाएगा भाई? तो ये लॉन्गिट्यूडनल। और जब यहां पे देखिए ये हो गई कणों की दिशा, ये क्या है? कणों की दिशा। और इसके लंबवत, इसके लंबवत ये किसकी हो गई? वेव की दिशा। जब ऐसा आपको मिलेगा तो आप इसको क्या कहेंगे? ट्रांसवर्स वेव। ठीक है, यहां तक आपको पूरा समझ में आ चुका है। यही दोनों में डिफरेंस भी दिया है कि जैसे अनुदैर्ध्य की बात कर ले, लॉन्गिट्यूडनल की बात कर ले तो ध्वनि तरंगे चलती हैं, और जब इसकी बात करेंगे तो ऐसा प्रकाश तरंगे चलती है। जो प्रकाश तरंग चलती है, प्रकाश भी तो तरंगों के माध्यम से ही आता है, है ना, तो ये इस प्रकार से चलती है। अब आपको इन दोनों में बहुत अच्छे से डिफरेंस क्लियर है भाई। सबसे बड़ी वजह जो हम इतना डीपली बार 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 रिपीट करके समझ रहे हैं वो इसी कारण कि नाम भी थोड़े दिन बाद एक जैसे लगने लगते हैं और कंफ्यूजन बहुत सारा है ना। तो आज के बाद से ये कंफ्यूजन खत्म कर देंगे, क्योंकि जब भी तरंग संचरण की बात आएगी, सिर्फ आज ही नहीं आगे आने वाले भी क्लासेस में, तो भाई यही दो तरीके होंगे जिससे आप पता करेंगे। तो याद रखेंगे, पैरेलल दोनों चलेंगी तो लॉन्गिट्यूडनल, ऊपर नीचे चलेंगे मतलब लंबवत चलेंगी तो फिर अनुप्रस्थ।
तो यहां पर भाई हम इन तरंगों के डिफरेंशिएशन की बात करते हैं, खत्म। अब जरा हम देख लेते हैं ध्वनि तरंग के अभिलक्षण को, मतलब इसके कुछ गुण, इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स को देख लेते हैं। क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती है जब एक वेव चलेगी तो, मतलब जब संचरित होगी, चलेगी तो कुछ तो गुणधर्म होंगे ना, कुछ तो उसकी प्रॉपर्टीज होंगी ना, उनकी हम बात करते हैं, उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स की हम बात कर लेते हैं। तो सबसे पहला आवृत्ति, सबसे पहला किसकी बात करते हैं, आवृत्ति। अब एक बात याद रखिए, जो हमारे एग्जामिनेशंस होने होंगे, सब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव या कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशंस, उनमें ये जो टॉपिक्स मैं कराने जा रहा हूं, जो तरंगों के अभिलक्षण की बात, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन बिल्कुल फिक्स है, डन है बिल्कुल कि इनसे रिलेटेड क्वेश्चन होगा ही होगा। जैसे मैंने अभी तरंगों के संचरण में बात करी कि उन दोनों में क्या डिफरेंस है उससे रिलेटेड, वैसे ही इससे रिलेटेड क्वेश्चन होगा ही। तो यहां पे दो है, अभी आगे और करेंगे हम, चार पांच पॉइंट्स हैं जिनके बारे में पक्का आना है, 110% इससे रिलेटेड क्वेश्चन आएगा ही आएगा, क्योंकि ये वेव को रिप्रेजेंट ही यही लोग करते हैं, है ना। जो मैथमेटिकल कैलकुलेशन, जो न्यूमेरिकल्स करेंगे वो सब इसी के ऊपर बेस्ड है। तो भाई अगर न्यूमेरिकल सॉल्व करना है और आसानी से करना है तो हम बहुत आसानी से देख लेंगे कि ये होता क्या है। ठीक, चलिए आवृत्ति क्या होती है, फ्रीक्वेंसी, है ना, आवृत्ति फ्रीक्वेंसी क्या होती है। तो देखिए फ्रीक्वेंसी मतलब एक चीज, अब तो खैर अब तो हमारे पास मोबाइल्स और क्या कहते हैं वाईफाई सिग्नल्स और ये सब आने लगी, तो ये बहुत कॉमन सा वर्ड हो गया और लगभग सब लोग जानने लगे भाई इसकी फ्रीक्वेंसी मैच नहीं हो रही है, ये फ्रीक्वेंट नहीं है, ऐसा बोलते हुए आपने सुना होगा। आवृत्ति का मतलब आप समझिए रिपीटिशन, नंबर ऑफ रिपीटेशन। क्या भाई, बार बार एक ही चीज को दोहराना, है ना, बार बार एक ही चीज को दोहराना। क्यों दोहराना बात इस्तेमाल कर रहा हूं मैं, तो हमने देखा कि तरंग होता ही यह है कि जो अपने आप को बार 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 दोहराए। तो भाई कोई एक नियत समय में चार बार दोहरा रहा है, कोई एक नियत समय में आठ बार दोहरा रहा है, कोई एक नियत समय में सिर्फ एक ही बार कंप्लीट हो रहा है, तो क्या कहेंगे इसको, ये अलग अलग हुए ना, सभी अलग अलग तरीके से संचरित हो रही है ना, तो इनको अलग कैसे करेंगे। तो इसी के लिए एक टर्म लेकर क्या है, क्या आवृत्ति, फ्रीक्वेंसी। कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो भाई एक नियत से समय में, एक नियत समय में जितने रोटेशन कंप्लीट होंगे उसी को हम कहते हैं क्या, फ्रीक्वेंसी। तो सबसे पहले तो हम रोटेशन सीखते हैं। ये देखिए यहां से, यहां से एक वेव ये चला, ये अपने मैक्सिमम पे पहुंचा, ये आया, ये वापस आकर के यहां पे मिल गया। अब ये एक साइकिल कहलाती है, इसको क्या कहते हैं भाई, एक ये पूर्ण वेव हो गया। क्यों? क्योंकि अब यहां से देखेंगे तो इसी चीज का अब रिपीटेशन शुरू हो गया। यहां से अब क्या हो रहा है, यही चीज अपना जा रही है रिपीट होने के लिए। तो मतलब क्या हुआ, जो चीज यहां से इसको टी सेकेंड कह लेता हूं, तो जो यहां से टी सेकेंड तक है ये वही आगे चल के इधर क्या बना लेगी, टू टी, है ना। अपन चाहे तो एक और फ्रेम कर देता हूं मैं आपके लिए, ये देखिए ये क्या हो गई भाई यहाँ पे, तो ये बहुत आसानी से समझेंगे। ये हो गया मेरा टी सेकेंड, ये हो गया मेरा टू टी सेकेंड, मतलब जीरो से जो टी तक की बात थी सेम टू सेम टी से टू टी तक की बात हो रही है, रिपीट कर रहा है अपने आप को। तो भाई हम ये कहते हैं कि एक सेकेंड में कितनी बार रिपीट किया, एक सेकेंड में कितनी बार रिपीट किया, उसी को मैं कहूंगा आवृत्ति। इसको समझने के लिए आप एक और चीज समझ सकते हैं, जैसे हमारे जो कॉलोनीज में जो दुकान होती है, है ना, किराने या किसी भी चीज की, तो जनरली कॉलोनी के दुकानों से हम बहुत सारा सामान परचेस करके नहीं लाते, है ना। जैसे जब थोक में खरीदना हो, ज्यादा खरीदना हो, तो हम मार्केट को अप्रोच करते हैं, वहां से ले आते हैं। लेकिन दोनों कमाते हैं भाई, जो कॉलोनी में है वो भी कमाता है, जो वहां पे है वो भी कमाता है। और हम ये देखते हैं कि जो कॉलोनी में है उसको तो यार बहुत कम पैसे देकर के आते हैं, मतलब छोटे मोटे सामानों के लिए ही जाते हैं, है ना। एक ही साथ बहुत सारा सामान तो हम उससे कभी नहीं खरीदते, क्योंकि बहुत सारा सामान खरीदने के लिए हम मार्केट जाते हैं और बड़ी दुकान से खरीद के लेके आते हैं। क्या डिफरेंस है दोनों में? तो देखिए, जो कॉलोनी की दुकान है ना, वो आवृत्ति पर डिपेंडेंट है, वो फ्रीक्वेंसी पर डिपेंडेंट है। आप एक दिन में चार बार जाते हैं उसके पास, थोड़ा सा कुछ कम पड़ा तुरंत गए, तो वो फ्रीक्वेंसी से कमाता है। मतलब उसके कस्टमर आप कैसे हुए, एक दिन में चार बार जा रहे हैं तो आपकी फ्रीक्वेंसी वो कितनी गिनेगा कि भाई ये मेरे कस्टमर है वो चार बार आता है। कोई तीन बार ही जाता है तो कितने बार काउंट करेगा, तीन बार काउंट करेगा, ठीक है। तो ये फ्रीक्वेंसी होगी। वही अगर फ्रीक्वेंसी की बात करें, जो बड़े शॉपकीपर्स हैं, जो बड़ी दुकान वाला था उसकी, तो वो कैसा काउंट करेगा, तो वो कहेगा भैया ये मंथ में एक बार आते हैं या ये मंथ में दो बार आते हैं, तो ये उसकी आवृत्ति होगी। अब भाई दो बार ही गए या एक बार ही गए और खूब सारा सामान लाए, और एक जगह क्या हो रहा है रोज रोज तीन तीन चार चार बार जा रहे हो, तो आप कुछ हद तक कंपेयर करके देखोगे तो समझ में आएगा ठीक है ये भी कमा रहा है और वो भी कमा रहा है, ऐसा नहीं कि उसको कुछ पैसे ही नहीं मिल रहे, तो दुकान क्यों चलाता। तो आवृत्ति फ्रीक्वेंसी मतलब नंबर ऑफ रिपीटेशन, गुड जॉब, बिल्कुल, आवृत्ति मतलब नंबर ऑफ रिपीटेशन। तो भाई देखिए, प्रति सेकंड पूर्ण होने वाली तरंगों की संख्या को आवृत्ति कहते हैं, और इस जो इसकी इकाई होती है वो होती है हर्ट्ज, ठीक है। इसको जो है इसको न्यू से प्रदर्शित करते हैं, इसको न्यू ऐसा, ये वी जैसा ही दिखता है, ये न्यू, इसको न्यू पढ़ते हैं, है ना, ग्रीक लेटर है। एक्चुअली एबीसीडी जो पूरा था ये हमारे अल्फाबेट हो गए, और हम कुछ ग्रीक लेटर्स को लेकर के आए कुछ स्पेसिफिक चीजों को इंट्रोड्यूस करने के लिए। उसी के तहत जैसे ये आ गया हमारे पास एक न्यू, अभी एक और आएगा लैम्डा आएगा, हम देखेंगे उसको भी, है ना। तो कुछ ग्रीक लेटर्स को लिया, उनको क्या कहा भाई, ये हो गई आवृत्ति, ठीक। अच्छा, अगला देखते हैं हम समय अंतराल को। समय अंतराल क्या है भाई, तो एक पूर्ण तरंग में लगने वाला समय समय अंतराल कहलाता है, ठीक। मतलब क्या भाई, यहां से यहां तक चल के आने में जितना लग जाए, पता चले 10 सेकंड लग गया भाई जीरो से टी पहुंचने में, मतलब ये एक साइकिल कंप्लीट करने में कितना 10 सेकंड लग गया, तो इसका समय अंतराल कितना हो गया 10। मतलब क्या, अगले 10 सेकंड में दूसरा वाला कंप्लीट करेगा, मतलब ये शुरू के 10 सेकंड, यहां पर 2t की बात करेंगे तो ये 20 सेकंड, फिर तीसरा कब होगा भाई 30 सेकंड पे। और किसी को मान लो 4 ही सेकंड लगता है यहां से यहां तक आने में 4 सेकंड, तो पहला साइकिल 4 सेकंड में, दूसरा साइकिल 2 इंटू फोर, आठ सेकंड में, तीसरा बारह सेकंड में। मतलब क्या समझ में आ रहा है कि भाई एक साइकिल को कंप्लीट होने में एक पूर्ण चक्कर, साइकिल मतलब एक पूर्ण चक्कर, एक पूर्ण चक्कर लगाने में जितना समय उसको लग जाएगा उसी को हम कहेंगे क्या, समय अंतराल या टाइम पीरियड। ठीक है, अब टाइम है तो यूनिट तो सेकंड होनी है ना भाई, इसमें क्या सोचना है, अगर वो टाइम है तो इसकी इकाई, इसकी यूनिट सेकंड होनी है। अब एक और टॉपिक है यहां पे जिसको हम कह लेते हैं कि इन दोनों में संबंध क्या है। भाई इसने भी कुछ सेकंड की बात करी, समय की बात करी, और इसमें भी इसकी इकाई सेकंड है, मतलब ये भी समय पर निर्भर है। तो भाई दो लोग अलग-अलग होकर के भी किसी एक ही बात पे निर्भर करते हैं, तो वो दोनों अलग नहीं हैं, उनके बीच में भी कुछ ना कुछ संबंध होगा। क्या संबंध होगा आइए देख लेते हैं। तो भाई ये कह रहा प्रति सेकंड, प्रति सेकंड मतलब वन के अपॉन में आता है भाई। प्रति सेकंड तो ऐसा ही कहते हैं ना, जैसे मीटर प्रति सेकंड तो मीटर अपॉन सेकंड है ना। तो क्या कह रहा प्रति सेकंड, तो देखिए ऐसा लिख सकता हूं क्या मैं, आवृत्ति इज इक्वल टू प्रति सेकंड को मैं तो ऐसा ही लिखूंगा भाई, वन अपॉन क्या time period, one upon time period, या वन अपॉन मैं ऐसा लिख लेता हूं समय अंतराल, वन अपॉन समय अंतराल, या फिर इसी को अगर आप फॉर्मुलेशंस के फॉर्म में लिखेंगे तो फॉर्मुलेशन के फॉर्म में भी देख लेते हैं। फॉर्मूले के फॉर्म में क्या करेंगे भाई, आवृत्ति के लिए मैंने आपको शाइन बताया न्यू, क्या है ये वी जैसा दिख रहा है लेकिन थोड़ा सा टेढ़ा है भैया, nu, nu equals to one upon T, nu equals to one upon T. अब इसकी इकाई करके देख लीजिए, तो इसकी इकाई क्या हो जाएगी, इसकी इकाई हो जाएगी प्रति सेकेंड, क्या हो जाएगी प्रति सेकेंड। और इसी प्रति सेकेंड को ही हमने हर्ट्ज से रिप्रेजेंट करते हैं, कैसे, एच जेड, हर्ट्ज। ये एक साइंटिस्ट का सरनेम है, जैसा कि आपको पता है बहुत सारे लोग थे, उनको रिस्पेक्ट देने के लिए, उनको आदर, उनको सम्मान देने के लिए हमने उनका सरनेम इस्तेमाल कर लिया, नहीं तो कौन जानता भैया इनको, है ना, इतनी मेहनत करके खोजा इन्होंने, कौन जानता। तो इसलिए क्या करते हैं हम उनके नाम को, उनके सरनेम को इस्तेमाल कर लेते हैं। जैसे न्यूटन कितने फेमस है भाई, उसी तरीके से हर्ट्ज इन्होंने ही दिया था, इसलिए इसकी इकाई जो हमने कह दी वो क्या कह दी, हर्ट्ज कह दी। ठीक, अब हर्ट्ज भी एक छोटी इकाई है, है ना, तो क्या कहते हैं भाई इसको और आगे बढ़ाएंगे तो किलो हर्ट्ज में कन्वर्ट कर लेते हैं। किसमें कन्वर्ट कर लेंगे, किलो हर्ट्ज। किलो हर्ट्ज मतलब किलो मतलब वन थाउजेंड, मतलब वन थाउजेंड हर्ट्ज का मैं इसमें लिख देता हूं वन थाउजेंड अगर हर्ट्ज होगा तो इसी को हम कह देंगे वन किलो हर्ट्ज। क्या कह देंगे, वन किलो हर्ट्ज। ठीक है, चलिए, तो ये दोनों के बीच में रिलेशनशिप समझ में आया कि भाई nu equals to one upon T. तो क्या यहां पे एक और बात कह सकता हूं मैं कि भाई T equals to one upon nu, ये भी तो होगा। यहां से टी को इधर ले जाइए, इसको इधर ले जाइए, टी इक्वल्स टू क्या, वन अपॉन न्यू, मतलब समय अंतराल equals to one upon frequency, one upon frequency. तो भाई इसका स्क्रीनशॉट रखिए क्योंकि ये फॉर्मूला हमको यूज होने वाला है। और हम बढ़ते हैं अपने अगले की तरफ, तो आइए देखते हैं।
हमारा नेक्स्ट है आयाम, एम्पलीट्यूड, है ना। इसका भी खूब सुना है आपने नाम भाई, एम्पलीट्यूड का, आयाम का, है ना। बहुत सारे लोग अपने कॉमन लैंग्वेज में ये वर्ड यूज करते ही हैं, आयाम का, एम्पलीट्यूड का, है ना। स्पेशली जब मोटिवेशनल लेक्चर्स वगैरह चलते हैं तब वहां पर बहुत लोग कहते हैं कि भैया एम्पलीट्यूड, एम्पलीट्यूड। तो एम्पलीट्यूड होता क्या है? तो एम्पलीट्यूड का मतलब यह है कि हमने क्या देखा था, हमने ये देखा था ना, आपको वो इमेज अभी याद होगी तो, कि भाई ऐसा वाइब्रेशंस चल रहा है, ये ऐसा चल रहा है, ये ऐसा चल रहा है, ये चल रहा है ना इस तरीके से। तो यहां पर, यहां पर क्या कर रहा था वो कण, वो कण एक ही जगह पर था, एक बार ऊपर जा रहा था, एक बार नीचे आ रहा था। तो जब कभी ऊपर जाए या फिर वो नीचे आए, कहीं भी भाई ऊपर जाए या फिर नीचे आए, ये जो मध्य स्थान है, ये जो लाइन जो ये बनी हुई है, इसका कलर मैं चेंज कर देता हूं। ये जो लाइन आपको दिख रही है ये कैसा है भाई, ये एक मध्य लाइन है, ये रेफरेंस लाइन है, इसी से ऊपर इसी से नीचे, इसी से ऊपर इसी से नीचे। तो इसको कह लेता हूं कि मध्य स्थिति से ये क्या है भाई, इसको कहता हूं अधिकतम विस्थापन। ये क्या है, अधिकतम विस्थापन, इससे ज्यादा और विस्थापित नहीं हो रहा है। तो मध्य बिंदु से अधिकतम विस्थापन को ही, इसी चीज को ही हम क्या कह लेते हैं, इसी को कहते हैं हम एम्पलीट्यूड। क्या कहते हैं इसको, इसको ही कहते हैं हम एम्पलीट्यूड। एम्पलीट्यूड मतलब क्या, आयाम। देखिए मध्य बिंदु से अधिकतम विस्थापन को आयाम कहते हैं, और चूंकि ये दूरी में नापी जा रही है तो क्या होगी इसकी इकाई, मीटर। क्या होगी इसके इकाई, मीटर। ठीक है, दूरी कहीं भी आ जाए भैया मीटर ही होनी। अच्छा, फिर एक पॉइंट आता है अनुदैर्ध्य, तरंग दैर्ध्य, सॉरी तरंग दैर्ध्य। तरंग दैर्ध्य मतलब क्या भाई, वेव लेंथ। वेव की लेंथ किसको कहें, ये भी कॉमन है, बहुत वर्ड आपने बहुत सुना है, मोबाइल फोन स्पेसिफिकेशन जब पढ़ते हैं उसमें बहुत सारे कॉमन वर्ड है, आयाम, वेवलेंथ, ये सब। तो भाई वेवलेंथ किसको कहें, तो वेवलेंथ मतलब वेव का लेंथ, वेव का लेंथ। इस वर्ड से ज्यादा बेहतर है ये वाला वर्ड, है ना। तो थोड़ा सा फोकस करेंगे कि हम, अ, सिर्फ हिंदी वर्ड ही ना जाने, उसके साथ साथ इंग्लिश का जो वर्ड है उसको भी सीखें, क्योंकि भाई हमें और आसानी ही होगी ना, क्योंकि कॉमन लैंग्वेज में धीरे धीरे आपको इंग्लिश का रूटीन्स रखना पड़ेगा, क्योंकि ये ज्यादा प्रचलित हो जाते हैं कई बार को। भाई वो बहुत टिपिकल है, तरंग दैर्ध्य है ऐसा बोलना, वेवलेंथ बहुत ही कॉमन सा है। तो समझिए, अच्छा इसका लॉजिक भी है, वेव का लेंथ याद भी तो जल्दी हो रहा है, वेव का लेंथ कैसे पता करेंगे, तो भाई दो श्रृंग, ये देखिए यहां से यहां तक ये दो श्रृंग, श्रृंग मतलब शीर्ष, या कोई सा भी दो गर्त, दो श्रृंग या फिर दो गर्त, तो ये ले लेता हूं मैं, ये दोनों क्या हो गए, ये दोनों गर्त हो गए। ये दो श्रृंग या फिर दो गर्त के बीच की कोई सी भी दो लगातार आने वाली, ये ध्यान है भाई, दो लगातार आने वाली श्रृंग या गर्त के बीच की जो दूरी होगी इसी को कहते हैं हम वेवलेंथ। क्या कहते हैं, वेवलेंथ। अच्छा तो ये क्या बना रहे हैं भाई, तो ये इसको लैम्डा से किससे? लैम्डा से इसको प्रदर्शित करते हैं। लैम्डा कैसे बनाएंगे? तो ये उल्टा वाई है, ये ऐसा वाई बनाते थे आप, मैंने इसको ऐसा पलट दिया भाई, तो ये उल्टा वाई है। इस, इस ये भी एक ग्रीक लेटर है। किससे प्रदर्शित करते हैं भाई इसको? इसको भी लैम्डा से प्रदर्शित करते हैं। और इसकी इकाई क्या होती है? तो ये दूरी है ना, तो दूरी की इकाई क्या होती है भाई? मीटर। तो इसकी भी इकाई क्या हो जाएगी? मीटर। ठीक है, इसकी इकाई क्या होगी? मीटर। ठीक है, तो भाई दो क्रमागत शीर्ष अथवा गर्त के बीच की दूरी को तरंग दैर्ध्य कहते हैं और इसकी भी इकाई मीटर होती। किस चीज से प्रदर्शित कर रहे हैं भाई? तो लैम्डा से। अच्छा, यहां तक ठीक है। तो जरा एक बात समझिए, समय की बात कर ली, दूरी की बात कर ली, लेंथ की बात कर ली और समय की। तो भाई जैसे ही लेंथ और समय आता है ना, मुझे तो बड़ा ही समझ में आने लगता है ऐसा कि भाई कंपैरिजन होना चाहिए। क्यों कंपैरिजन होना चाहिए? समय देख ही क्यों रहे हैं? देख ही इसी बात के लिए रहे कि हम कंपेयर करें समय से किसको? दूरी को। दूरी और समय को कंपेयर अगर करते हैं, चूंकि ये दूरी जो यहां पे दिख रहा है ये विस्थापन है, दूरी जो यहां पर दिख रहा है वो क्या है भाई? विस्थापन है। तो विस्थापन आ गया और समय आ गया, तो समय और विस्थापन आएगा तो भैया बिल्कुल फिक्स हो जाइए, समय और विस्थापन दिखा तो विस्थापन परिवर्तन की जो दर होगी या विस्थापन अपॉन समय क्या कहलाता है? वेग। विस्थापन अपॉन समय क्या कहलाता है? वेग। तो भाई इस, इस जो वेव है, इस वेव की भी तो वेग होगी, वेलोसिटी होगी। बोलिए, इस जो वेव है, जो तरंग है, उसकी भी क्या होगी? वेग। तो आइए देखते हैं हम वेग को। वेग क्या होता है भाई? तो वेग जो है तरंग दैर्ध्य तथा समय, तरंग दैर्ध्य तथा समय की समय के साथ परिवर्तन की दर को तरंग का वेग कहते हैं। तो भाई इसकी इकाई मीटर प्रति सेकंड। चलिए मैं लिख के बता देता हूं। तो भाई ये क्या हो गया? वेग बराबर, वेग बराबर, तो वेग बराबर हो जाएगा क्या? दूरी, दूरी कौन सी? वेव लेंथ, लेंथ चाहिए ना, तो वेव लेंथ मतलब तरंग दैर्ध्य, तरंग दैर्ध्य बटा समय अंतराल कह लीजिए या फिर समय कह लीजिए। वेग बराबर तरंग दैर्ध्य बटा समय। अच्छा इकाई बताइए, तो इसकी इकाई क्या होती है? क्या लिखा है? ये मीटर। क्या होती है? मीटर। तो ये हो गया भैया मीटर प्रति सेकेंड। वेग है तो क्या होनी चाहिए? मीटर प्रति सेकेंड। कोई दिक्कत नहीं है। तो जरा कुछ और मेहनत कर लेते हैं, थोड़ा सा और इसमें फॉर्मुलेशंस को समझ लेते हैं। थोड़ा सा मैं इनको हटा रहा हूं, इसको थोड़ा सा देखिए, आइए हम समझते हैं। यहीं पे मैं मार्किंग्स बना देता हूं। यहां से यहां तक का जो है ये टी हो गया, ये जो हो गया ये मेरा वेवलेंथ हो गया, ठीक है ना। तो यहां से जो मेरे को फॉर्मूला निकला है इसको थोड़ा सा फॉर्मुलेट कर लेता हूं। वी, वी जो है वेवलेंथ, वी जो है क्या है, सॉरी uh, वी जो है वो वेग है, और लैम्डा जो होगा ये होगा क्या? तरंग दैर्ध्य। ये, ये देखिए मैं यहीं पे मार्क कर देता हूं, सी ये हो गया मेरा v, ये हो जाएगा मेरा लैम्डा और ये हो जाएगा मेरा t। तो क्या हो गया भाई, v equals to lambda upon t, v equals to lambda upon t। अच्छा, ये अगर आपको पता चल गया तो आपको एक बात पता है जो अभी जस्ट हम पढ़ करके आ रहे हैं, क्या भाई, कि ये जो वन अपॉन टी होता है, वन अपॉन टी जो होता है ये आवृत्ति होती है। आवृत्ति को कैसे डिनोट करते हैं, ये न्यू से, ध्यान रखिएगा वी और न्यू दोनों कॉमन मत कर दीजिएगा। क्या होगा ये, ये न्यू से। तो क्या मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं क्या, v equals to lambda into one upon T। भाई अपॉन में तो मल्टीप्लाई में भी लिख सकता हूं। अगर आप कहते हैं हाँ, चूंकि आप कहेंगे ही क्योंकि ऐसा ही होगा, तो लैम्डा इंटू वन अपॉन टी को क्या लिखिएगा, ये जो वन अपॉन टी दिख रहा है इसको क्या लिखेंगे, तो इसको लिख लेंगे न्यू, तो लैम्डा टाइम्स ऑफ न्यू। मैं इसको फ्रेज यहां पे एक बार फिर से लिख देता हूं, v is equals to, गलती से भी मिस्टेक नहीं होना चाहिए यहां पे, किसका, न्यू और v का, तो भाई v equals to lambda times of nu. क्या हो गया, तो ये v मतलब वेग बराबर लैम्डा मतलब क्या, वेवलेंथ, तरंग दैर्ध्य, तरंग दैर्ध्य into v, sorry nu, nu क्या है भाई, आवृत्ति, टू आवृत्ति क्या हो जाएगी, इंटू आवृत्ति। ये फॉर्मूला बहुत ज्यादा काम आने वाला है, ये जो फॉर्मूला है ये बहुत ज्यादा काम आने वाला है। तो मतलब ये v को लेकर के मेरे पास दो फॉर्मूले आ गए, एक v equals to lambda upon t, v equals to lambda upon t, और दूसरा आ गया v equals to nu lambda. क्या, v equals to nu lambda, है ना। तो ये दोनों को याद रखेंगे, और याद रखना बहुत टफ थोड़ी ना काम है। वेग जो होता है वो क्या होता था भाई, वो होता था विस्थापन बटा समय। अब विस्थापन तो ऐसा रहा नहीं है सच, क्या हो गया भाई, वही वेवलेंथ हो गया। तो भाई विस्थापन की जगह क्या लिख दिया, वेवलेंथ अपॉन समय। भाई वन अपॉन समय मतलब एक बटा समय को क्या कहते हैं, उसको कहते थे आवृत्ति, तो आवृत्ति रिप्लेस कर दिया। तो बहुत ज्यादा पैनिक वाला माहौल नहीं है भाई, बहुत सिंपल सॉर्टेड है। क्या, वेग बराबर लैम्डा अपॉन टी, वेग बराबर लैम्डा अपॉन टी और वन अपॉन टी न्यू रख दिया, खत्म, आसान है। तो चलिए इसका भी स्क्रीनशॉट रखिए और एक छोटा सा काम करते रहेंगे। जब भी हम एग्जामिनेशंस के लिए प्रिपरेशन करते हैं ना, जब भी हम किसी भी एग्जाम के लिए, और स्पेशली जब हम कोई ऐसे सब्जेक्ट को पढ़ रहे होते हैं जिसमें की कॉन्सेप्ट्स आते हैं, ऑब्वियसली लगभग सारी सब्जेक्ट में आते हैं, जैसा कि हम अपनी अगर सिर्फ बात करें, अगर सिर्फ भौतिक शास्त्र की बात करें, तो यहाँ पे एक छोटा सा काम भी करते चलिएगा साथ में। आप एक नोट्स तो प्रिपेयर कर ही रहे होंगे, साथ में एक छोटी सी डायरी रखेंगे, छोटी सी, वो ऐसे जो पलटती है, है ना, वही खाता वाली। उसमें क्या करेंगे भैया, तो उसके अंदर ये करते हैं कि जो ये जितने की पॉइंट्स बताते जाता हूं ना, जो ये आपका फॉर्मुलेशंस लिखाते जाता हूं ना, उसको वहीं के वहीं लिखिए, और उसको याद करने के भी तरीके मैं बताता हूं वो भी लिखिए।
अब क्या होगा, थोड़े दिनों के बाद जब हम ये एग्जाम के लिए बिल्कुल मतलब बैठे होंगे कि भैया कल एग्जाम है और आज जाना है, या फिर अपन ऐसा कि भैया आठ बज गया है और दस बजे से एग्जाम है, तो क्या करें भाई, तो कुछ नहीं, वो वाले पेजेस फटाफट फटाफट पलटेंगे, पूरा का पूरा चैप्टर याद हो जाएगा, है ना। क्योंकि थ्योरी तो हमने सीख ही ली है ना, इतने आराम आराम से जो डिस्कशन कर रहे हैं वो इसीलिए तो कर रहे हैं कि आपको थ्योरी पूरी एक एक आ जाए। आपको किस चीज की दिक्कत होने लगती है इनकी, ये देखते से ही पैर हाथ हिलने लगते हैं, बोले यार अब भौतिकी समझ में नहीं आता, ये पता नहीं कैसे फॉर्मूले आ जाते हैं और उसमें बेस्ट क्वेश्चन आ जाता है। तो भाई कुछ नहीं होता, बहुत आसान है, यहां पे कुछ नया तो आता ही नहीं है, जो पुराना, ये पुराना है हमारा, ये जो है हमारा पुराना है, ये वेग जो हमने गति पढ़ा उस वाले चैप्टर का तो है, उसको उठा करके यहां पे सिर्फ यूटिलाइज ही तो कर रहे हैं, मॉडिफाई ही तो कर रहे हैं। तो भाई उससे क्या होगा, आप अगर इस तरीके से बनाएंगे तो आपको आसान हो जाएगा इनको याद रखना। तो बढ़े क्या आगे, अगर यहां तक क्लियर है तो। अब हम बात कर लेते हैं ध्वनि से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स को, है ना, कुछ प्रमुख पद जो आ, हमको एग्जाम में छोटे छोटे नंबर्स में, मतलब एक एक नंबर या दो दो नंबर के अंदर ये पूछे जाते हैं। कैसे भाई, तो ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि निम्नलिखित को परिभाषित या डिफाइन कीजिए और उसमें इनके बारे में डिस्कशन हो जाता है। तो करें क्या, आइए तो भाई क्या सबसे पहले तो बात कर लेते हैं श्रृंग हॉर्न की। तो क्या होता है, ध्वनि तरंग के शिखर को तरंग का श्रृंग कहा जाता है। अभी जो बात करें ध्वनि तरंग के शिखर का मतलब क्या है, तो ये जो वेव चल रही थी ना, ये जो वेव चल रही थी, इस वेव में ये जो पॉइंट था ये क्या था, यही था ना शिखर। शिखर मतलब उच्च मान, मैंने बोला था हील्स कहते हैं इसको। तो इसी को हम क्या कहते हैं भाई, तो इसी को हम कहते हैं हॉर्न, श्रृंग। अच्छा, गर्त क्या होगी, तो गर्त ये है वैलीज, ये जो पॉइंट्स है ये सब गर्त है, ये सब जो पॉइंट्स है ये सब क्या है, श्रृंग है, ठीक। अच्छा देखिए लिखा ना घाटी, ठीक। अगला गुणता, टिम्बर। यह ध्वनि की एक अभिलक्षण है जो हमें समान तारत्व तथा प्रबलता की दो ध्वनियों में अंतर करने में सहायता प्रदान करते हैं। भाई तार जो गुणत्व होता है ना, मतलब टिम्बर से इसको जानते हैं, ये जैसे ध्वनि जो आ रही है, दो सेम टाइप की ध्वनि आ रही है, मतलब दोनों की तारत्व जो है वो समान है, ठीक है। तो जो तारत्व है और जो उसकी प्रबलता है, तारत्व और प्रबलता का मतलब ऐसा समझ सकते हैं कि प्रबल ध्वनि, जैसे मान लीजिए ये हायर एम्पलीट्यूड की आ रही है, ये कैसी हो जाएगी, ये हायर एम्पलीट्यूड की प्रबल ध्वनि होगी। और समान मतलब दूसरी एक तारत्व, जो तारत्व होगा मतलब जो वेव्स ऐसा रिलीज होकर के चल रहा है, इन दोनों के बीच में डिफरेंशिएट कैसे करेंगे, हमारा माइंड कैसे डिफरेंशिएट करे। हमारा माइंड तो क्या करता है भाई, कान से सुनता है, है ना, कान से सुनता है, तो वो डिफरेंशिएट करे इन दोनों के बीच में कि भैया उच्च स्वर कौन आई, निम्न स्वर कौन आई, निम्न तारत्व का कौन था, उच्च तारत्व का कौन था, ये सब चीजों के बीच में जो डिफरेंशिएट करता है उसी को हम कहते हैं क्या, गुणता, टिम्बर।
अच्छा, तो अब इसमें एक और चीज सीख लेते हैं, टोन क्या क्या होता है भाई? तो टोन मतलब एकल आवृत्ति की जो ध्वनि होती है उसको कहते हैं हम टोन। एकल आवृत्ति की जो ध्वनि होती है उसको कहते हैं टोन। अच्छा, ऐसा कुछ सुना है क्या? तो हाँ सुना है। अभी ये जो फोन आ गया, इससे पहले जो कीपैड वाले फोन चलते थे ना, उसमें हम कहते थे क्या, रिंगटोन, है ना। क्या कहते थे उसको? रिंगटोन। क्यों कहते थे ये रिंगटोन? क्योंकि उसमें जो म्यूजिक बजती थी ना, वो टी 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 करके, वो एक ही टाइप की आवाज होती थी और थोड़ा बहुत वेरिएशन के साथ में आती थी। तो मतलब क्या है, एकल आवृत्ति की होती थी, उनकी फ्रीक्वेंसी नहीं बदलती थी, वो सेम फ्रीक्वेंसी की होती थी, इसीलिए उसको क्या कहते थे भाई, टोन। ठीक है, क्या कहते हैं, टोन। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट बात, वो इंपॉर्टेंट ये कि अनेक आवृत्तियों के मिश्रण से जो ध्वनि उत्पन्न होता है उसी को हम कहते हैं क्या, स्वर। कई सारे कई सारे आवृत्ति, कई सारी फ्रीक्वेंसीज को मिला करके जो ध्वनि उत्पन्न होगी उसी को हम कहते हैं स्वर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम। ये जैसा म्यूजिक में जो सुनते हैं हम उसी स्वर की बात करें। आगे बढ़ते हैं इस इंपॉर्टेंट टर्म्स के बाद में। तो अब है हमारे पास ध्वनि संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता। प्रारंभ जब किया था तभी हमने इसकी चर्चा करी थी कि भाई ध्वनि जो संचरित होगी, जो चलेगी, वो माध्यम पर निर्भर करेगी। तो हमने उसको संचरण की दिशा, संचरण किस प्रकार से होगा माध्यम के कणों के साथ, इन सभी को देख चुके हैं। अब हम सिर्फ ये बात करना चाहते हैं कि भाई जब संचरण कैसे होता है ये पता चल गया, तो कहां होगा इसकी भी पता कर लेते हैं। तो इसको पता करने के लिए हम स्टार्ट करते हैं ये कि भाई हमारे पास तो तीन तरीके के माध्यम है, एक ठोस, एक द्रव और एक गैस। तो क्या ध्वनि सिर्फ ठोस में चलेगी, क्या ध्वनि सिर्फ द्रव में चलेगी, या ध्वनि सिर्फ गैस में चलेगी? तो हम कहते हैं नहीं भैया, तीनों में चलेगी, ध्वनि ठोस में भी, द्रव में भी और गैस में भी। तो ध्वनि चल कैसे रही है? तो अब तक आप सीख चुके हैं कि ध्वनि के चलने का मुख्य कारण जो है वो ऐसा कुछ है। देखिए ये माध्यम के कण है, ये सभी माध्यम के कण है। क्या हुआ, एक पिछले वाले ने अपने अगले वाले के ऊपर बल लगाया, अगले वाले ने अपने अगले के ऊपर, अगले के ऊपर, ऐसा करते हुए आप अगर देखेंगे तो यहां से ये जो बल है ये चलता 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 यहां तक आ गया। अब मान लीजिए कि यहां पर जो था ये था सोर्स, ये स्रोत था, आवाज जो उत्पन्न कर रहे हैं, और यहां पर हमारे कान है, यहां पे हम क्या कर रहे हैं, सुन रहे हैं। तो क्या हो रही है भाई, ध्वनि जो चल के आ रही है, जो माध्यम के कण जो चल रहे हैं वो कैसे चल रहे हैं, ऐसा ही चल रहा है, एक दूसरे के बाद एक दूसरे के बाद ही, ठीक है। लेकिन अब हम बात करते हैं कि किसमें अच्छे से चलेंगे और किसमें थोड़ी सी उनको प्रॉब्लम होने वाली है। तो भाई एक बात बताइए, कणों को टकराना है, एक दूसरे से क्या करना है, टकराना है, टकराएंगे तभी आगे बढ़ेंगे। तो भाई ऐसा माध्यम जिसका घनत्व ज्यादा हो, डेंसिटी ज्यादा हो, कण पास पास हो, तो वह इजीली टकराएंगे ना, और कण दूर दूर है तो भाई ये जाएगा टक्कर मारेगा, ये आगे जाएगा टक्कर मारेगा, ये आगे जाएगा। तो भाई आप बता दीजिए, आपको तो बहुत अच्छे से क्लियर होगी कि ठोस द्रव गैस में सबसे ज्यादा घनत्व किसका, तो आप कहेंगे ठोस का घनत्व, फिर द्रव का और फिर गैस का। क्यों ठोस कहते ही क्यों है? क्योंकि उसके अणु उसके अणु पास पास होते हैं तो ठोस कहलाया, थोड़े से दूर दूर कर दिए तो द्रव कहला दिया, और बहुत दूर दूर कर दिया तो गैस कहलाया। तो देखिए ना, ये सॉलिड है, ये देखिए बिल्कुल पास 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 जुड़े हुए। लिक्विड में इसके कण थोड़े से दूर दूर हो गए और गैस में कण और दूर हो गए भाई। ये सॉलिड में दिख रहा है, ये बिल्कुल पास है, बहुत सारे ऐसे स्लाइड्स दिख रहे हैं। यहां पे क्या दिख रहा है भाई, थोड़े से कम दिख रहे हैं और यहां पे थोड़े और कम। क्या हो रहा है तीनों में? तो तीनों में ध्यान से देखिए, सॉलिड वाला सबसे जल्दी पहुंच गया भाई, लिक्विड वाला उसके बाद, और गैस वाला तो बड़ा ही आराम आराम से चल रहा है। मतलब जो हम आम बोलचाल की भाषा में जो यूज कर रहे हैं, मतलब माध्यम क्या यूज कर रहे हैं भाई, वायु है ना, वायु के जरिए हमारी आवाज एक जगह से दूसरी जगह जा रही है। तो यहां पे मैं जो कुछ भी बोल रहा हूं और आप जो कुछ भी सुन रहे हैं, अर्थात जो आपका स्पीकर बोल रहा है और आप जो सुन रहे हैं वो क्यों हो रहा है भाई, कैसे हो रहा है, तो वो गैस के जरिए हो रहा है, है ना। तो गैस के जरिए हो रहा है मतलब सबसे स्लो हो रहा है, लिक्विड में होता तो ज्यादा होता। तो क्या करें, जिससे आप सुन रहे हैं उसको पानी में डाल दीजिए, है ना, खराब हो जाएगा भाई, पानी में नहीं डालते। तो भाई अगर वो लिक्विड के जरिए सुनता मैं तो क्या होता, ज्यादा, उससे ज्यादा तेजी से गति करती, और सॉलिड में करता तो और ज्यादा तेजी से करती। तो भाई लिक्विड वाले को कैसे समझे, तो लिक्विड वाले को समझा रहा हूं ना मैं। आपने पूल में तो कभी ना कभी उतरे ही होंगे नहाने, है ना, तालाब में, नदी में। तो भाई जब नीचे उतरते हैं ना, तो जब पानी के अंदर डूबे होते हैं तो आवाज आती रहती है ऐसे सन करती हुई, बहुत तेज तेज से, मतलब थोड़ी बहुत भी कहीं पे थोड़ी बहुत भी हलचल मच रही होती है हमको सुनाई पड़ती है, हमको इजीली सुनाई पड़ती है। और सॉलिड वाला तो सॉलिड वाला तो भाई कुछ कहना ही नहीं है। क्या थोड़ा सा गुस्सा आया और अपन ने बर्तन पटक दिए, बर्तन पटके। जनरली घरों में जो आज के इस्तेमाल होता है वो स्टील, और स्टील जो है वो सबसे ज्यादा बेहतर है साउंड प्रोड्यूस करने के लिए। मालूम क्यों? वाइब्रेशन बहुत तेज होती है उसके अंदर, बहुत ज्यादा लचीला है। स्टील जो होता है कैसा होता है, लचीला होता है। लचीला कहने का मतलब लंबे तार बना सकते हैं, उसकी पतली शीट्स बना सकते हैं, तो वो ज्यादा लचीलापन हो गया ना, उसमें वाइब्रेशन ज्यादा होगा ना। आप एक स्टील के बर्तन गिराइए, है ना, और एक लकड़ी का कोई पॉट गिराइए, दोनों में ज्यादा आवाज किसके पास से आएगी? तो आप देखेंगे कि भाई ठोस तो था दोनों, लेकिन जो धात्विक गुण वाला था, जो धातु था, उसमें संचरण ज्यादा हुआ बजाय किसके, जैसे लकड़ी था उसके। तो मतलब यहां पर भी चालक और कुचालक जैसे होंगे। जो सुचालक है, जो कंडक्शन प्रोवाइड कर रहा है मेरे को, वो कौन था भाई? वो स्टील ज्यादा हो रहा था। तो मतलब क्या, आपको पता है थोड़ी सी भी गिर जाती है स्टील के बर्तन, कितना तेज साउंड होता है, बहुत तेज नॉइज होता है। तो मतलब सॉलिड सबसे ज्यादा, लिक्विड कंपैरेटिवली उससे कम, और गैस भैया सबसे कम। उसका आपको एग्जांपल भी दिख जा रहा है कि देखिए जल्दी गिरा, ये थोड़े से लेट आया, और ये सबसे लेट आया। इसका कारण क्या था? तो इसका कारण यह था, इसका जो घनत्व था, सॉलिड का जो घनत्व था ये ज्यादा था, लिक्विड का कंपैरेटिवली कम था, और गैस का और कम था। मतलब माध्यम के कण जो थे उसके पास पास, इसके माध्यम के थोड़े से पास, और जो गैस के थे वो दूर हो गए थे। ठीक है, तो मतलब जिस माध्यम का घनत्व अधिक होगा उसमें ध्वनि अधिक तेजी से गति करेगी, अर्थात ठोस, अर्थात अर्थात उस माध्यम में ध्वनि की चाल सबसे अधिक होगी, मतलब ठोस में ज्यादा होगी, द्रव में उससे कम, और गैस में सबसे कम। क्लियर हो गया होगा मेरे हिसाब से कि ये किस प्रकार से चल रही है। तो चलिए आगे बात करते हैं हम इससे और देखते हैं कि अब हमें क्या करना है। अब हमारे पास आ जाता है भाई ध्वनि के परावर्तन। मतलब अब ध्वनि के बारे में लगभग हमारे पास यह पता चल चुका है कि भैया माध्यम होगा तो चलेगी, माध्यम नहीं होगा तो नहीं चलेगी। मतलब कैसा, वैक्यूम में भाई जहां पर कुछ भी माध्यम नहीं है वहां ध्वनि गति नहीं करेगी, क्योंकि माध्यम में कण चाहिए, उन कणों के में ही विक्षोभ उत्पन्न करके एक जगह से दूसरी जगह ध्वनि को संचरित कर रहे थे। जैसे प्रकाश है, प्रकाश भी तरंग है, लेकिन ये सूर्य से हमारे पृथ्वी तक आ जाता है, भले बीच में कैसा भाई वैक्यूम है, है ना, निर्वात है, पृथ्वी के वायुमंडल के बाहर कैसा निर्वात है, फिर भी आ जाता है, लेकिन ध्वनि नहीं चलेगी। ध्वनि को चलने के लिए भाई माध्यम पक्का है, चाहिए, उन्हीं माध्यम के कणों के जरिए हम अपनी ऊर्जा को ट्रांसफर कर रहे हैं। लेकिन ध्वनि चूंकि वेव जो है, जो तरंगीय गुण है, उसको प्रदर्शित करता है। तरंगीय गुण प्रदर्शित करने के कारण जिस प्रकार से प्रकाश किसी सतह से टकराकर वापस आ जाता है, परावर्तित हो जाता है, आप कहेंगे ऐसा क्या होता है? तो आपने जैसे एक दर्पण लीजिए, आप एक ऐसा दर्पण लीजिए और इधर साइड से सूर्य की रोशनी या टॉर्च जलाइए, तो आप पाएंगे कि ये रोशनी ऐसी चली गई, है ना। टकरा के वापस लौट आना, टकरा के वापस लौट आना क्या कहलाता है? परावर्तन। ये शब्द जैसे ही दिख जाना, रिफ्लेक्शन, परावर्तन, मतलब टकरा के वापस आना। क्या होता है? टकरा के वापस लौट आना। तो ये क्या हुई? ये देखिए, ये गई साउंड, इससे टकराई और वापस आ गई, है ना, जहां से गई वहां से टकराई और वापस आ गई, मतलब इस बोर्ड के इस तरफ नहीं जा पाए। सिमिलरली जैसे प्रकाश आता है तो इसके इधर नहीं आ पाएगा। ये क्या किया मैंने, पेंट कर दिया दूसरे साइड, तो प्रकाश इधर जाएगा नहीं, क्या होगा, लौट आएगा वापस, ठीक। तो प्रकाश का जैसा परावर्तन होता था और प्रकाश के परावर्तन में जो भी गुणधर्म होते हैं वो सारे गुणधर्म फॉलो करता है कौन? हमारा ध्वनि भी। कारण क्या है? ये ध्वनि और प्रकाश का कोई गुण नहीं है। आप ऐसा कह सकते हैं कि ये उनके तरंगीय संरचना के कारण हो रहा है। क्योंकि दोनों तरंग है तो तरंग का ये गुण है। अब वो तरंग के रूप में यहां ध्वनि है और वहां प्रकाश था। तो हम अभी बात करते हैं ध्वनि की। ध्वनि क्या हो रहा है भाई? तो ध्वनि का परावर्तन कब होगा कि भाई जब एक माध्यम से, मतलब यहां से एक ध्वनि निकली और ये ध्वनि यहां जाकर के इससे टकराई और वापस लौट आई, अर्थात ऐसा ये हमने लिया, यहां से हमने स्पीकर से एक साउंड प्रोड्यूस किया, ये यहां जाएगी और ये वापस लौट आएगी। तो इसके जाने और वापस लौटने के दौरान, इसके जाने और वापस लौटने के दौरान ये हो गया भैया हमारा सोर्स, और यहां पे हमारा कान, मतलब हम सुनेंगे। ये जो पॉइंट है, है ना, इस पॉइंट को हम पॉइंट ऑफ इंसिडेंस के नाम से भी जानते हैं। किससे नाम से जानते हैं? पॉइंट ऑफ इंसिडेंस, मतलब आपतन बिंदु। क्या कहते हैं इसको? आपतन बिंदु। अच्छा, इसको क्या कहते हैं भाई? तो इसको कहते हैं आपतित तरंग। इसको क्या कहते हैं? आपतित तरंग। ये क्या है? आपतन बिंदु। अच्छा, तो ये वाली तरंग क्या कहलाएगी? तो ये कहलाएगी परावर्तित तरंग। भाई परावर्तित के बाद ही आ रही है ना, हम कुछ भी नया नहीं करते भाई, जो हो रहा है वही तो लिखते हैं। आ रही थी तो आपतित, परावर्तित होकर जा रही है मतलब लौट करके जा रही है तो परावर्तित, जहां आके मिली मतलब आपतित जहां हुई वो आपतन बिंदु। तो भैया यहाँ पे एक और फॉर्म होता है, ये जो आपतन बिंदु से अगर मैं ऐसा एक कंस्ट्रक्शन करूं, ये मेरा कंस्ट्रक्शन वर्क है, ये ऐसा होता वहां पे नहीं है, ये मेरा मैथमेटिकल प्रूफ करने के लिए कंस्ट्रक्शन वर्क है। अगर मैं ऐसा बनाता हूं तो क्या मिलेगा मुझे? तो मुझे मिलेगा, इसको कहते हैं अभिलंब। क्या कहते हैं इसको? अभिलंब। अगर आप इसको दूसरे तरीके में भी देखें तो इसको जनरली हम कहते हैं क्या? नॉर्मल। क्या है? नॉर्मल। ये 90 डिग्री है ना, ये नॉर्मल हो गया। ये आपतित मतलब इंसिडेंट वेव हो गया, ये इंसिडेंस, पॉइंट ऑफ इंसिडेंस, और ये रिफ्लेक्टेड वेव हो गया। तो यहां पे अभिलंब और आपतित तरंग के बीच में ये कोण बना, इसको कहते हैं हम आपतन कोण, है ना। देखिए मैंने बोला था ना कुछ भी नया नहीं आता, आपतन कोण। और जो ये अभिलंब और परावर्तित किरण के कारण बनेगा इसको कहूंगा मैं परावर्तन कोण। क्या कहूंगा? परावर्तन कोण। अच्छा, इस डायग्राम में तो बड़े सारे शब्द आ गए, कैसे याद रखूंगा? तो भाई सोर्स से जो आती है वो आपतित तरंग, जिस बिंदु पर टकराती है वो आपतन बिंदु, टकरा के जो वापस लौट आती है वो परावर्तित तरंग, और जो बिंदु पर टकराती है वहां पे अगर लंब खींचेंगे तो वो लंब अभिलंब, और अभिलंब और आपतित के बीच का ये जो कोण है इसको कहते हैं आपतन कोण, इनके बीच का जो कोण है वो क्या कहलाता है? परावर्तन कोण। अब इसमें बारी एक चीज आ जाती है कि भैया इसके नियम, इसके नियम, तो इसके ये दो नियम है। पहला नियम क्या कहता है भाई कि आपतन कोण, क्या? आपतन कोण बराबर होगा हमेशा किसके? परावर्तन कोण के, परावर्तन कोण के। अच्छा, और दूसरा यह कहता है कि आपतित किरण, सॉरी आपतित तरंग कह लें, आपतित तरंग, परावर्तित तरंग और ये अभिलंब, ये तीनों एक ही तल में होंगे। तल का मतलब क्या है? तो ये देखिए, सपोज ये आपतित हो गई है ना, ये परावर्तित हो गई और ये अभिलंब, ये तीनों एक ही तल, मतलब इसके पीछे मैं एक तल रखूं तो ऐसा हो गया, अगर अलग में होता तो ये इधर हो जाता। ये देखिए ये अलग में हो गया, ये जो नॉर्मल है ये नब्बे डिग्री है, नब्बे डिग्री है ये सतह से, ये मेरे सतह पे नब्बे डिग्री, लेकिन ये क्या हो गया भाई, ये अलग दिशा में हो गया है ना। तो ऐसा नहीं होता, ये सभी एक ही तल में, मतलब उसके पीछे अगर कोई एक प्लेट रखे तो सभी एक ही प्लेट से गुजरेंगे।
एक ही प्लेन से गुजरेंगी। ये होता है क्या, एक ही तल में होना। अलग तल में मतलब ये देखिए, ये ये लंबवत तल में हो गया, बचाए ये कोण उतने का ही बन रहा है, अभी भी ये कोण उतने का ही बन रहा है, लेकिन ये तल तो अलग है ना, ये इसके लंबवत तल हो गया। तो ऐसा नहीं होता। ये कैसे होते हैं, सभी एक ही तल में होते हैं, तीनों ही एक ही तल में होते हैं। इसका डायग्राम रखिए, इसका स्क्रीनशॉट रखिए और इसको याद रखेंगे इसी तरीके से कि क्या क्या चीज होती है। भाई सोर्स से आ रही है आपतित, वापस जा रही है परावर्तित, और जो वहां पे अभिलंब बनाया तो भाई अभिलंब और आपतित के बीच का आपतन कोण और अभिलंब और परावर्तन के बीच का परावर्तन कोण। ठीक है, नियम तो आपतन कोण बराबर परावर्तन कोण, और तीनों एक ही तल में कौन, आपतित तरंग, परावर्तित तरंग और अभिलंब। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम आगे। आगे हमारे पास प्रतिध्वनि। अब देखिए ध्वनि से रिलेटेड अब लगभग सभी चीजों को हमें देखना है, तो जितनी चीजें हम जानते हैं उनकी हम बात कर लेते हैं धीरे धीरे। तो भाई इसी कॉन्टेक्स्ट में हमारे पास आता है क्या, प्रतिध्वनि, इको साउंड। अच्छा, ये आपने सुना है, बहुत बार सुना है। जब भी हम म्यूजिकल सिस्टम कोई सा भी देखते हैं जिसमें म्यूजिक्स के नॉब्स डले होते हैं, उसको अरेंज करना होता है, है ना, या फिर अपने फोन की बात कर लेता हूं मैं, जब आप फोन्स में रिकॉर्डिंग्स करते हैं या फिर आप जब कभी किसी म्यूजिक को सुनते हैं तो म्यूजिक प्लेयर की सेटिंग होती है, उस सेटिंग्स में अगर अपन जाते हैं तो हमको क्या देखने को मिलता है, तो हमको वहां पे देखने को मिलता है, लिखा होता है इको। क्या लिखा होता है, इको। इको मतलब प्रतिध्वनि। प्रतिध्वनि क्या होती है भाई, तो प्रतिध्वनि जब आप कुछ बोले और वही आवाज किसी चीज से टकरा के वापस आपके कानों तक आ जाए तो इसी को कहते हैं हम क्या, प्रतिध्वनि। लेकिन इसके लिए एक छोटी सी बात है, वो बात क्या है भाई कि हमारे दिमाग में, हमारे ब्रेन में सुनी हुई चीज का असर सिर्फ एक बटा दस सेकेंड तक होता है, है ना। इसका मतलब क्या, कोई कुछ कहता है तो भाई हम, हमारा दिमाग इतनी देर तक प्रोसेस करता है। या फिर कुछ ये कहें कि भाई कोई कुछ कहता रहे, हमारा दिमाग तो भैया वन अपॉन टेन सेकेंड तक ही सुनता है, मतलब समझता है, उसके बाद तो हवा में उड़ा देता है। और यही तो हम करते आए हैं अभी तक। नहीं, ऐसा नहीं करता है। चलिए भाई ठीक है, ऐसा नहीं करते आए हैं तो मतलब आप जो सुनते हैं वो दिमाग में बनाए रखते हैं, है ना, जो भी आप सुनते हैं वो दिमाग में बनाए रखते हैं। लेकिन हमारे दिमाग को थोड़ी, हमारा दिमाग तो भैया इसी पे बेस्ड है क्या, जो कुछ उसने सुना वो प्रोसेस नहीं करता। वो क्या कहता है, बोले भैया वन अपॉइंट टेन सेकेंड तक मैं जानता हूं, अब आप डिसाइड कर दो कि क्या मैं इसको सेव कर लूं या फिर जाने दूं, मतलब भाई हवा में उड़ा दूं। तो भाई हमारा दिमाग जो है जो कुछ भी सुनता है वो वन अपॉइंट टेन सेकेंड तक। अच्छा, ऐसी एक छोटी सी चीज और याद दिला देता हूं, जो हमारी आंखें होती हैं, ये भी सेंसिबल ऐसी ही है। ये वन अपॉन सिक्सटीन सेकेंड तक, कितना? वन अपॉन सिक्सटीन सेकेंड्स तक, सिर्फ इतनी ही देर तक देखी हुई चीज को हमारे दिमाग के ऊपर प्रेशर रहता है या फिर देखी हुई चीज हमारे दिमाग में रहता है, और इसके बाद क्या करती है, डिलीट कर देती है। अब भाई अब आपको एज अ मेमोरी उसको याद करना है तो भैया दिमाग को कहो वही वन अपॉन सिक्सटीन सेकेंड भैया इसको सेव कर लो, बाद में भी मेरे को इसका ध्यान करना है, ठीक है। तो बाद में भी ध्यान करना है तो भैया मतलब वो पिक्चर छापनी है, अपने दिमाग में सेव करना है, अपने दिमाग के मेमोरी में रखनी है, तो भैया दिमाग को बतानी पड़ेगी भैया ये सेव कर लो, नहीं तो वो उसका क्या काम, वो तो वन अपॉन सिक्सटीन सेकंड के बाद बोले भैया डिलीट, है ना। जैसे यहाँ पे जो सुना वन अपॉन टेन सेकंड तक रखा, बाद में डिलीट, नहीं तो भाई अगर ऐसे ही रखते जाए तो कचरा नहीं हो जाए, पूरा गार्बेज बॉक्स बन जाए, है ना। और अगर हम ध्यान से नहीं पढ़ते या ध्यान से चीजों को नहीं सुनते नहीं समझते तो कहां याद होता, उड़ी जाता है ना हवा में, इधर से सुना और इधर से पास, जो कहते हैं ना भाई इधर से सुना, एक कान से सुना दूसरे कान से जाने दिया, तो भाई ऐसा थोड़ी ना होता, एक कान से सुनेंगे इधर छेद थोड़ी ना इधर से निकाल देंगे, ऐसा कुछ नहीं होता। ऐसा क्या होता है भाई, सुना तो दोनों कान से था लेकिन दिमाग को नहीं बोला वन अपॉइंट टेन सेकेंड के अंदर कि भैया इसको ध्यान करना है, तो दिमाग ने कहा भैया ठीक है जान दो, ठीक। तो मतलब क्या हुआ कि भाई जो इको होगा उसका मतलब समझिए कि मैंने कुछ बोला, मैं कुछ बोलूंगा, तो जैसे मैंने यहां से बोला, ये चल करके गई, यहां पे जाकर के टकराई, और टकराने के बाद क्या होगा भाई, तो टकराने के बाद ये वापस आ गई, मैं दूसरे कलर से बना लेता हूं, ये टकराने के बाद क्या होगा, परावर्तित हो जाएगी। मान लिया मैंने लंबवत ही भेजा था तो ये लंबवत ही परावर्तित हो गई, जितने के कोण पे जाएगा उतने कोण पे वापस आ जाएगा, तो ये वापस सोर्स के पास आ गई। अब भाई जो मैंने बोला, अच्छा मैं बोलता हूं तो मैं खुद भी तो सुनता ही हूं ना, ऐसा तो होता नहीं मैं बोल रहा हूं मैं सुन नहीं सकता, नहीं भाई जो मैं बोल रहा हूं मैं खुद भी सुन रहा हूं। अब मैंने सुना और एक बटा दस सेकंड तक मेरे दिमाग में रहा, एक बटा दस सेकंड के बाद मैं भूल गया। अब एक बटा दस सेकंड के बाद, मतलब कुछ यूं कहूं पॉइंट वन सेकंड तक मेरे अंदर रहा, पॉइंट वन सेकंड के बाद यहां से ये जाएगा और ये वापस आएगा, तो इसको लगेगा समय, तो जाके वापस आने में इसमें जो टाइम लगे ना वो टाइम लग जाए, ऐसा कह लेता हूं मैं कि ये जो टाइम लग जाए, ये टाइम लग जाए, ये पॉइंट वन सेकंड से ज्यादा का समय ले ले, किसमें, जाकर के वापस लौटने में। तो जब जाकर के वापस लौटने में पॉइंट वन सेकंड से ज्यादा का टाइम लेगा तो मेरे दिमाग ने जो चीज सुनी थोड़ी देर बाद फिर से वही चीज हमारे कानों तक आ गई, तो इसी को कहते हैं हम इको। वो कहते हैं ना भाई एक बार हेलो तो बाद में आवाज आती है hello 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 hello, ये क्या है, इको। हम कहीं ऐसे पिकनिक स्पॉट पे, ऐसे हिल स्टेशन पे जाते हैं जहां पर पहाड़ियां होती हैं ऊंची ऊंची, खूब जोर से चिल्लाओ है ना अपना नाम, तो कहते हैं भाई दूसरे का नाम आता है। तो ऐसा नहीं होता, दूसरे का नाम थोड़ी आएगा, जो आप चिल्लाओगे वही तो आएगा।
है ना। तो भैया आपने जो चिल्लाया उधर से रिपीट वही आता है, है ना। आप वहां खड़े होकर के चिल्लाएंगे सूर्या, तो वापस ही भैया सूर्या ही आएगा, है ना। वहां से कोई दूसरा चांदनी नाम नहीं आएगा, सूर्या ही आएगा। क्यों? क्योंकि जो मैंने बोला था यही तो रिपीट होकर के आनी है। लेकिन कितनी देर बाद? ये one upon second, one point one second से ज्यादा देर के बाद। तो भाई प्रतिध्वनि जो इको की बात कर रहे हैं ये क्या है? सेम साउंड का रिपीटेशन, सेम साउंड का रिपीटेशन जो कि पॉइंट वन सेकेंड के बाद होगा, तो प्रतिध्वनि कहेंगे, है ना। ऐसे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स में इसकी बहुत ज्यादा जरूरत पड़ती है, बहुत ज्यादा इसको यूटिलाइज करते हैं ताकि हम जो सुनने की जो कैपेबिलिटीज या फिर ऐसा कहें जो म्यूजिक्स होती है उनके कई अलग-अलग जो नोट्स होते हैं उनके बीच में एक संबंध बनाया जा सके। जैसे उसने कुछ बोला, उसको थोड़ा सा स्लो डाउन किया, दूसरे को चालू किया, तो इसलिए वो मिक्सिंग्स में काम आती है। तो प्रतिध्वनि का मतलब क्या हो गया भाई? जब कोई ध्वनि किसी माध्यम से टकराकर परावर्तित होती है तो वह ध्वनि हमें पुनः सुनाई देती है, जिसको हम प्रतिध्वनि कहते हैं, इको साउंड कहते हैं। अच्छा, ध्वनि तरंगों के लिए परावर्तन के लिए बड़े आकार के अवरोधक की आवश्यकता होती है। भाई ऐसा नहीं कि सामने है ना एक खंबा रखा है उसे टकरा के वापस आ गए, बड़े साइज की चाहिए। जैसे जनरली जो कमरे होते हैं, खाली कमरा खाली घर है, बिल्कुल खाली सा, आप बोलो दोबारा से वो आवाज रिपीट होकर के आती है, है ना। अब चाहे वो पॉलिश हो या खुरदुरा, तो बोल ही रहा हूं दीवार की बात। अच्छा, ये हमारे मस्तिष्क में जो है पॉइंट वन सेकेंड तक के लिए ही बनी रहती है। अच्छा, अब देखते हैं भाई, तो स्पष्ट प्रतिध्वनि सुनने के लिए मूल ध्वनि तथा प्रतिवर्ती ध्वनि के बीच में कितना पॉइंट वन सेकेंड का समय अंतराल होना चाहिए। इतना होगा तभी क्लियरली सुनाई देगा, है ना, नहीं तो क्लियर सुनाई नहीं देगा, ठीक है। अच्छा, इसके लिए एक और चीज है कि जहां से आप बोल रहे हैं और जो दीवार, जैसे जिस दीवार से वो टकरा के वापस आनी है, उसके बीच में 17.2 मीटर की दूरी जरूर होनी चाहिए। मतलब यहां से जो इसने बोला और यहां पे गया, ये टकरा करके वापस आया, तो इन दोनों की जो ये बीच की दूरी होगी ये कितना होना चाहिए, 17.2 मीटर। और जो टाइमिंग है वो कितना होना चाहिए, वन अपॉइंट टेन सेकेंड, है ना, तभी हमको सुनाई देती। मतलब स्पष्ट प्रतिध्वनि सुनने के लिए अवरोधक की ध्वनि स्रोत से न्यूनतम दूरी ध्वनि द्वारा तय की गई कुल दूरी की आधी, जितना ये दूरी होगी उसकी आधी होनी चाहिए, ठीक है। चलिए, अब यहां तक होता है भाई हमारा ये ओवर कि भाई प्रतिध्वनि क्या होता है। अब हम देखते हैं आगे हमारा ध्वनि के बहुल परावर्तक के उपयोग। मतलब ध्वनि जो है वो कई बार जब रिफ्लेक्ट होकर के आएगी, मतलब जरूरी नहीं है एक ही बार रिफ्लेक्ट हो, ये कई बार परावर्तित हो सकती है। तो जब कई बार परावर्तन होगा तो कई बार परावर्तन होने के बाद हम उनके क्या-क्या उपयोग कर सकते हैं, किन-किन चीजों में हम उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए भाई, ध्वनि परावर्तन का उपयोग मेगाफोन, लाउड स्पीकर, हॉर्न, तूर, शहनाई, ये जितने भी वाद्य यंत्र हैं उनमें इस्तेमाल करते हैं। तो ये कैसे होता है भाई, ये मल्टीपल टाइम्स का मतलब क्या है? तो जैसे देखिए अपन एक बात करते हैं, इस तरीके से आपने हॉर्न देखे होंगे, है ना, ऐसा आपने देखा होगा, ये ऐसा, ये इसी तरीके से होता है भाई हॉर्न। यहाँ पे एक ऐसा अरेंजमेंट लगा होता है, यहाँ पे वो स्पीकर होता है एक्चुअली, और ये फ्रंट वाला भाग है ऐसा लंबा सा ये ऐसा निकल के जाता है। इसका क्या कारण है, ऐसा क्यों बना रहे हैं, है ना? तो इसको बनाने का मुख्य रूप से कारण देख लेते भाई। तो इसके बनाने का मुख्य रूप से कारण यह था कि यहां से जो साउंड निकलेगी वो ऐसा गई, ये टकराई, ये टकराई, ये टकराई, ये टकराती हुई, ये देखिए इसका एम्पलीट्यूड क्या होता गया, बढ़ता चला गया, और ये बढ़ी हुई एम्पलीट्यूड को बाहर निकाल दिया। दोबारा से एक इधर से भी अगर मान लीजिए ऐसा ये बनाते जा रहे हैं, बनाते जा रहे हैं, बनाते जा रहे हैं, ये क्या हो रहा है, ये एक बड़ी सी वेव फ्रंट निकली। मतलब क्या होगा, ये जो वेव यहाँ पे बनेगी ना, इसका जो एम्पलीट्यूड होगा ये बहुत ही ज्यादा ऐसे बढ़ा हुआ रहेगा। मतलब क्या है, ये बड़ी बड़ी एम्पलीट्यूड्स बनाता हुआ आगे की तरफ बढ़ेगा। अच्छा भाई, तो इसका क्या इस्तेमाल हो गया, तो इसका इस्तेमाल क्या हो रहा है कि भाई ये कई बार परावर्तित हो रही है। देखिए परावर्तन परावर्तन परावर्तन, मतलब ये कई जगह परावर्तित हो रही है। अच्छा, तो भाई इसको इस्तेमाल करके क्या बना लेंगे, तो जैसे लाउड स्पीकर्स जो बनता है वो इसी तरीके से बनते हैं भाई। फिर अपन बात करते हैं हॉर्न, जिसको ये बता रहा हूं मैं, तूर या सहनाई जैसे वाद्य यंत्र आपने देखे हैं वो इसी तरीके से बनती है। जैसे कुछ और भी आपने देखा होगा मल्टीपल में, है ना, वो शादी विवाह में लेकर के आते हैं, वो ऐसा बड़ा सा ये बिल्कुल ऐसा, और फिर ये ऊपर ऐसा निकलता है ऐसे ही, और ऐसा बिल्कुल इस तरीके से बड़ा सा ऐसा मुंह वाला ऐसा, है ना, यहां कहीं से हवा इसमें भरते हैं और यहाँ पे एक दो ऐसे पॉइंटर्स बने होते हैं। ये क्या करता है भाई, ये साउंड को ऐसा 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 ये रिफ्लेक्ट करके रिफ्लेक्ट करके रिफ्लेक्ट करके और बाहर कर दिया। तो ये क्या करे भाई, यहाँ पे मल्टीपल्स रिफ्लेक्शंस कराई जा रही है, मल्टीपल्स रिफ्लेक्शन, बार बार रिफ्लेक्शंस हो रहा है। अच्छा, और कहां करते हैं, तो स्टेथोस्कोप, ये आप सभी ने देखा होगा भाई, कभी ना कभी जीवन में तो डॉक्टर के पास जाना ही पड़ा होगा। तो भाई ये तो आपने देखा, वो गले में ऐसे लटकाए फिरते हैं। अच्छा, इसमें कुछ स्पीकर स्पीकर होता नहीं है, तो सुनते क्या भाई, है ना, हेडफोन थोड़ी ना है कि ऐसा फंसा और बढ़िया गाने सुन रहे हैं। क्या करते हैं इससे, तो इससे कुछ नहीं भाई, ये जो आपको ये वाला जो सेगमेंट दिख रहा है, इस सेगमेंट में नीचे की तरफ एक प्लेट लगी होती है, और वो प्लेट कैसी होती है, वो साउंड के लिए सेंसिटिव होती है। और ये दोनों पॉइंटर्स कान में गए। अब क्या करेंगे, ऐसा कान में लगाया और फिर वो क्या कहते हैं भैया रखते हैं, वो कहते हैं भैया जोर से सांस लो। तो वो क्या सुनने की कोशिश करते हैं कि जब आप ब्रीदिंग कर रहे हो, ब्रीद इन ब्रीद आउट जब हो रहा है, तो उसके बीच में कहीं पे भी जो आपके एयर फ्रिक्शंस तो नहीं आ रही है, उसके जरिए वो पता लगाते हैं, जैसे जनरली कि भाई आपको खांसी है या सर्दी वगैरह हो रखी है, तो मतलब जैसा कुछ भी वो इंफॉर्मेशन वहां से निकालते हैं। वो इंफॉर्मेशन क्या होती है कि ये जो है ये बहुत सेंसिटिव मटेरियल है। अब थोड़ी बहुत भी जो वाइब्रेशंस आओगी ना तो हमको कानों में सुनाई देती है। तो ये वाइब्रेशंस कैसी आएगी, तो आप ऐसा समझिए, मैं इसका एक ऐसा बना लेता हूं एक डायग्राम। ये ऐसा ये पाइप के जरिए इस तरीके से यहां तक गया है ना, यहां पे क्या बन गया भाई, तो ये दो स्पॉट्स बन गए, एक इधर के कान में चला गया और दूसरा वाला इधर के कान में चला गया, ऐसा ही कुछ बना है।
अब आप देखिए इसमें क्या हो रहा है, कैसे चला। तो भाई यहां पे जो वाइब्रेशन मिलेगा इसको, यही वाइब्रेशन को ऐसा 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 करता हुआ ये कहां पहुंचा देगा, यहां। अब यहां से एक तो इधर निकल जाएगा और यहीं से एक वाइब्रेशन होता हुआ आपके इधर कानों तक पहुंच जाएगा। तो दोनों कानों से आपको सुनाई देता है कि भैया यहां पर क्या वाइब्रेशन हो रहा है, किस तरीके की साउंड जो है वो प्रोड्यूस हो रही है, ठीक है, किस तरीके की साउंड प्रोड्यूस हो रही है, क्या कुछ दिक्कत आ रहा है या फिर कंटिन्यूटी है, है ना। तो ये सारी दिक्कतों को पता करने के लिए डॉक्टर इसका इस्तेमाल करते हैं। अब देखते हैं और इसके अनुप्रयोग को। तो और क्या है भाई कि अब हम यहां से ऐसा समझते हैं कि ये जो हम सुनते हैं, है ना, मतलब जो ध्वनि हम सुनते हैं, ये ध्वनि सुनने की कुछ रेंज होगी, ठीक है। क्या होगी, कुछ ध्वनि सुनने की रेंज होगी, मतलब हम आ, हर प्रकार के ध्वनि को नहीं सुन लेते, ठीक है। तो ध्वनि सुनने की रेंज की जब हम बात करते हैं तो भाई ऐसा समझिए कि हमें या फिर और अन्य प्राणियों की, अन्य जंतुओं की बात करें तो सबकी रेंज अलग अलग है, सब लोग अलग अलग तरीके की ध्वनि के रेंज को सुनते हैं। जैसे कुछ लोग हैं जो बहुत धीमी ध्वनि को भी सुन लेते हैं, कुछ लोग हैं जो बहुत उच्च ध्वनि को भी नहीं सुन पाते। तो भैया ये कौन लोग हैं, तो ये लोग कौन है भाई, तो ये लोग को ऐसा समझ लीजिए कि जो लोग अवश्रव्य ध्वनि का प्रयोग करते हैं। अवश्रव्य का मतलब, तो एक सिंपल सी बात देखिए, तीन तरीके हैं, एक अवश्रव्य, एक श्रव्य और एक पराध्वनि। जो हम सुन सकते हैं उसको हमने कह दिया भाई श्रव्य, जो हमारे सुनने की रेंज से कम है उसको कह दिया अवश्रव्य, और जो हमारे सुनने की रेंज बहुत ज्यादा है उसको क्या कह दिया पराध्वनि। अच्छा, इसको कैसे याद रखेंगे, तो ऐसा समझिए, अवश्रव्य मतलब जीरो से बीस हर्ट्ज, और हमारी हियरिंग रेंज है जो वो है बीस से बीस हजार हर्ट्ज। क्या, बीस से बीस हजार हर्ट्ज। और जो पराध्वनि है वो कितनी होती है भाई, दो हजार से, मतलब बीस हजार से ज्यादा, बीस हजार से ज्यादा की जो ध्वनि होगी वो ये होती है। अच्छा, तो भाई कौन कौन लोग हैं, तो जैसे समझिए, जैसे हाथी या फिर अपन बात करें तो कुत्ते की, तो थोड़ी बहुत भी हलचल पैदा होती है तो सुन लेता है। तो क्यों सुन लेता है, क्योंकि उसकी जो सुनने की जो क्षमता है ना, जो हियरिंग रेंज है ना, वो क्या है, वो जो है जीरो से बीस हर्ट्ज के बीच में आता है। करीब पांच हर्ट्ज के आसपास में सुन लेता है क्या हाथी, है ना। जैसे देखिए ये गेंडा, वेल, हाथी, ये पांच हर्ट्ज के आसपास में सुन लेते हैं। मतलब क्या होता है, धीमी से धीमी आवाज को भी ये इजीली सुन लेते हैं। जैसे आपने ऐसा भी सुना होगा कि भाई भूकंप आने से पहले ये बिल से जो है ना चूहे बाहर निकलने लगते हैं, या कुछ ऐसे जीव जंतु है जिनको पता चल जाता है पहले ही, वो सुरक्षित स्थानों पर जाने लगते हैं। तो क्या कारण होता है भाई, जो वाइब्रेशन है ना, ध्वनि क्या है, वाइब्रेशन।
ये वाइब्रेशन हमको हमको ये वाइब्रेशन बाद में सुनाई पड़ेगी और इनको पहले, क्योंकि इनकी सुनने की रेंज जो है ना वो कम है, है ना। क्योंकि हमने अभी जैसे कि पढ़ा कि हर्ट्ज जो क्या होती है भाई, आवृत्ति की इकाई होती है, तो 20 हर्ट्ज से कम के नंबर्स जो होंगे, जो इससे कम की ध्वनि आएगी वो इजीली सुन लेते हैं, तो उनको पहले पता चल जाता है कि भाई भूकंप आने वाला है, है ना। और हमारे लिए क्या होता है, 20 से 20,000 हर्ट्ज तक की जो आवाज होती है ये हम सुनते हैं। इससे क्या ऊपर आवाज नहीं होती? तो भाई होती है। कौन होती है? तो पराध्वनि। ये कितनी होती है? तो ये 20,000 हर्ट्ज से ज्यादा की, 20,000 हर्ट्ज से ज्यादा की जो ध्वनि होती है उसको हम कहते हैं क्या? पराध्वनि। इसका भी इस्तेमाल सुनने के लिए, या फिर ऐसा कहूं कि पराध्वनि का इस्तेमाल जो है कुछ जीव जंतु भी करते हैं और कुछ हमारे भी काम में आती है, है ना। कुछ जीव जंतु भी करते हैं और कुछ हमारे भी काम में आती है। तो क्या क्या होते हैं एक बार जरा देख लेते हैं, फिर हम ये भी देखेंगे कि कैसे काम में आती है। तो भाई मनुष्य की जो सीमा है, जैसा कि अभी बात करा 20 से 20 किलो हर्ट्ज, है ना, और पराध्वनि जो है ये 20 किलो हर्ट्ज या उससे ज्यादा की जो होगी उसको, इसको अल्ट्रासाउंड कहते हैं। और इस शब्द से तो आप वाकिफ ही होंगे, अल्ट्रासाउंड मेडिकल की लैंग्वेज में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है भाई अल्ट्रासाउंड। और इसको क्या कहते हैं भाई? इसको ऑडिएबल साउंड, जो सुन सकते हैं। अल्ट्रासाउंड कैसे भाई? तो अल्ट्रासाउंड बहुत बार आपने ऐसा सुना है कि उन जगहों पे वैसी इमेजेस जिसको हम डायरेक्टली नहीं देख सकते, मतलब हमारे जैसे अगर अपन बात करते हैं किडनी की बात कर ले, है ना, उसके बारे में मुझे इंफॉर्मेशन चाहिए कि भाई वो प्रॉपरली फंक्शनेट है या नहीं है, वर्क कर रही है नहीं कर रही है, उसमें कुछ दिक्कतें तो नहीं आ गई, तो उसको पता करने के लिए हम वहां तक तो पहुंच नहीं सकते ना, या फिर ऑपरेट करके सिर्फ देखने के लिए कि भैया ठीक है कि नहीं है, और पता चला हमने फाड़ दिया और पता कर रहा है कि भैया ठीक है कि नहीं है, और बाद में कह रहे हैं नहीं यार आपका तो किडनी ठीक था, कुछ नहीं होना, ठीक है जाओ। भाई ऐसा थोड़ी ना करेंगे, कोई मशीन थोड़ी ना कि खोल लिया बोले कोई दिक्कत नहीं है ले जाओ। भाई उसके लिए क्या करेंगे, तो उसको बाहर से ही जज कर लेते हैं। तो बाहर से ही जज करने के लिए कहते हैं डॉक्टर कि भाई अल्ट्रासाउंड करा लो, है ना, पेट में बहुत सारी दिक्कतें हैं, जैसे स्टोन हो गया, ये हो गया, तो मतलब ये अल्ट्रासाउंड कर लो। क्यों? क्योंकि क्या होता है जब हम एक साउंड भेजते हैं, एक वेव है बेसिकली, उस वेव को हमने भेजा, भेजने के बाद उसमें जो वेरिएशंस मिलते हैं वो वेरिएशन की स्टडी करते हैं, जो परावर्तित हो गई उसमें कुछ अवशोषित हो गई, उनकी स्टडी करते हैं। तो यही होता है भाई अल्ट्रासाउंड। अच्छा, कुछ जो एनिमल्स है वो काफी समय से इसको इस्तेमाल कर रहे हैं भाई, है ना। चलिए हम जरा शुरू करते हैं कि इनके अनुप्रयोग क्या है, किसके, अल्ट्रासाउंड के, है ना, जो पराध्वनि थी उसके। तो पहला तो देखिए ये चमगादड़, है ना, ये इसका इस्तेमाल कर रहा है भाई। हमने ढूंढा बाद में ये सब कि भाई ये अल्ट्रासाउंड नाम की भी कोई चीज है, लेकिन चमगादड़ जिस समय से इस एटमॉस्फेयर में है उसी समय से इसका इस्तेमाल कर रहा है। कैसे?
चमगादड़ बहुत ही हाई रेंज की एक वेव प्रोड्यूस करता है जो कि हम सुन नहीं सकते, है ना। इसने जब वेव प्रोड्यूस किया तो जरा देखिए, यहां से ये वेव गई, यहां पे कीट था, इससे टकराई और टकरा करके वापस आ गई। तो ये क्या काम करता भाई, एक अल्ट्रासाउंड इसने भेजा, यहां जाकर के टकरा करके वापस आई। तो एक बात समझिए ना, एक सोर्स से कोई वेव है वो गया, ये टकराया और टकराने के बाद में यही वेव जो है ये वापस आ गया, तो ये गया और ये वापस आ गया। जाने और आने में यहां से यहां तक में कुछ टाइम लगेगा, उस टाइम को आप कर लीजिए नोट। आपको इस वेलोसिटी पता होगी, इस वेग के बारे में पता होगा कि कितने के वेग से मैं इस वेव को आगे भेज रहा हूं। तो मेरे पास क्या है, वेलोसिटी, मेरे पास क्या है, टाइम। तो डिस्टेंस नहीं निकल सकता है क्या? तो आप कहेंगे बिल्कुल निकल सकता है। तो ये क्या करता है, इसी चीज का प्रयोग करता है क्या, वेग बराबर दूरी, या यूं कह लूं विस्थापन, वेग बराबर विस्थापन बटा समय, वेग बराबर विस्थापन बटा समय। अच्छा, इसी चीज को ये कैसे प्रयोग कर रहा है, तो उसको विस्थापन से मतलब है, कितना दूर है वो कीट, चूंकि इसको खाना है भाई इसको, तो भाई कितना दूर है वो कीट, किस दिशा में है वो कीट। तो उसने ऐसा वेव रिलीज किया, जिस दिशा से रिफ्लेक्ट हो जाएगी उससे उसको दिशा पता चल जाएगी, जिस इंटेंसिटी से रिफ्लेक्ट होगी उससे यह भी पता चल जाएगा कि वो कितनी दूरी पर है। तो दूरी कैसे पता चलेगा, टाइम से। तो भाई यहां से उसको कैसे, तो देखिए विस्थापन बराबर, वो इसका प्रयोग करता है, विस्थापन बराबर वेग गुणे समय, है ना, वेग गुणे समय। तो भैया जो चमगादड़ है ये हमसे पहले से पढ़ा लिखा है, है ना। खैर उसको ये फॉर्मूला थोड़ी आता है, ये फॉर्मूला तो सिर्फ हमको आता है, लेकिन प्रयोग वो कर रहा है भाई, प्रैक्टिकली वो यूज कर रहा है, तभी तो वो खा पाता है, नहीं तो खा ही नहीं पाता वो। क्या किया इसने, एक वेव जनरेट करी, ये टकरा करके वापस आई। तो ये जो वेव जाती है और टकरा के वापस आती है, इसमें अन्य गुणों का भी वो अध्ययन करता है, मतलब वो जो इसके स्पंदन होंगे उसका भी अध्ययन करता है। मतलब ये भी पता कर सकता है कि वो कितना बड़ा कीट है, छोटा कीट है, क्या वो कीट स्थिर है या वो इसकी तरफ आ रहा है या कहीं दूर जा रहा है। ये सब कुछ का अध्ययन ये कर सकता है। किससे, भेजे गए तरंग और वापस आई तरंगों की तुलना करके। भेजा गया मतलब ये रेड वाला, और ये जो अपन पर्पल से बना रहे हैं मतलब ये वापस आने वाली तरंग, इन दोनों तरंगों की तुलना करता है बकायदा, है ना। तो दूरी पता करने का तो बहुत ही आसान सा तरीका था, बाकी चीजों को भी ये पता कर सकता है। अच्छा, इसी की वजह से और भी हम कुछ काम करते हैं। जैसे हम क्या काम कर सकते हैं, जैसे कोई ऐसी नली हो, सर्पिलाकार नली का मतलब ऐसा गोल गोल ऐसी घूमी हुई कोई पाइप हो, जैसे कोई इंडस्ट्री में, कोई मशीनरीज में, ऐसा इंडस्ट्री में ऐसे कोई पाइप हो। अब मान लीजिए उसमें कुछ जमा हो गया, मतलब कुछ कचरा जमा हो गया, कुछ स्केल्स जमा हो गया, वो कैसे साफ होंगे, कैसे साफ करेंगे भाई? तो उसको साफ करने के लिए क्या किया जाता है, अल्ट्रासाउंड यूज किया जाता है। अल्ट्रासाउंड में वाइब्रेशंस क्रिएट होंगी, वो वाइब्रेशंस क्या करेंगे, जितने भी उसके अंदर कचरा होगा वो मेटल को छोड़ छोड़ करके उसमें गिर जाएंगे और उसको हम बाहर कर लेंगे। और जो इलेक्ट्रॉनिक पुर्जे होते हैं उनमें भी इसका इस्तेमाल किया जाता है भैया साफ सफाई करने के लिए। चलिए, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं और कहां कहां इस्तेमाल होता है। तो भाई इसका उपयोग जो है धातु में ब्लॉक को पता करने के लिए, दरार को पता करने के लिए, ये कैसे होगा? तो देखिए एक ऐसी अरेंजमेंट है, आप ऐसा समझ सकते हैं, एक ऐसा ये धातु का ब्लॉक, ब्लॉक समझते हैं, जैसे मान लीजिए मैंने लोहे की एक इतनी मोटी सी सिल्ली ले आई, अब उस सिल्ली में कुछ दरार है या अंदर खोखला है या कोई दिक्कत है, कैसे पता चलेगी? तो मैंने यहां पे लगा दिया एक डिटेक्टर, ये क्या करता है, ये डिटेक्ट करेगा, है ना। और यहां से मैंने यहां से ध्वनि को भेजा, कौन सा, अल्ट्रासाउंड, ऐसी वेव्स भेजी जो अल्ट्रासाउंड है, ये अल्ट्रासाउंड यहां गई, फिर से यहां से एक अल्ट्रासाउंड भेजा, और मान लीजिए यहां पे कोई दरार है, यहां पे क्या है भाई, यहां पे कोई दरार है, कोई ब्लॉक है, तो ये क्या करेगा, ये अब पार नहीं करेगा, ये ब्लॉक हो गया, ये यहां से जाएगी और ये वापस यहां से लौट करके वापस आ गई, या फिर यूं कह लें कि लौट के भले ना वापस आए, यहीं पे जाकर के खत्म हो गई। क्यों खत्म हो गई भाई? खत्म होने का कारण यहां पे गैप है, अगली गई ये पूरा ऐसा पार चली गई। इसका मतलब क्या समझ में आता है? तो इसका मतलब ये समझ में आता है कि जहां पे ये रुक गई, यहां नहीं पहुंच पाई, इसका मतलब वहां पे ब्लॉक है। अब भाई अगला देखते हैं, अगला किसको, तो भाई इसका उपयोग सोनार के रूप में है ना, सोनार एक यंत्र है, जस्ट हम पढ़ रहे हैं, है ना, उसी को प्रयोग करके क्या करते हैं कि समुद्र में जो है वो गहराई नापने के काम आता है। शिप्स में, जहाजों में, जब हम ऊपर की तरफ ये जैसे जहाज चल रही है तो यहां पर नीचे कितना गहरा है इसको नापने के काम में लिया जाता है। जो काम कर रहे थे वो बैट, चमगादड़, वही तरीका यहां पर भी हमने अपनाया। क्या किया, जैसे आप समझिए ये हमारी एक शिप है, यहां पे यहां से मैंने एक वेव नीचे की तरफ भेजी, तो यहां से भाई एक तरंग ये नीचे आई। अब क्या होगा, यहां से टकरा करके और टकराने के बाद में ये वापस भी जाएगी ऐसी, और जाकर के हमारे जैसे एक सोर्स हो गया और एक ऐसा समझ सकते हैं सेंसिटिव मटेरियल होगा जिस पे जाकर के वो वापस गई। तो इसने क्या क्या नोट डाउन किया, तो पहले तो नोट डाउन किया जाने में लगने वाला समय और वापस आने में लगने वाला समय, ठीक है। और इससे निकाल लेंगे क्या, इससे निकाल लेंगे कि भाई नीचे कितना गहरा है, क्या है। तो क्या कहते हैं भाई इसको, तो इसको कहते हैं भाई हम सोनार। क्यों सोनार क्यों कहते हैं, है ना, वो ज्वेलरी वाला सोनार नहीं है ये, ये सोनार भाई, सोनार मतलब क्या, साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग, ठीक है, इसका शॉर्ट फॉर्म है sonar, sound navigation and ranging. क्या होता है इसमें, इसमें देखिए आपने यहां से एक वेव भेजी तो इसका जो वेग होगा, वेग होगा ये अपने को पता होगा क्योंकि हमने भेजी है। अब जाने में लगने वाला समय, जाने में लगने वाला समय जाने में लगने वाला समय और वापस आने में लगने वाला समय, ये क्या होगा, वापस आने में, वापस आने में लगने वाला समय। मतलब गया तो गया तो मान लीजिए वो टी, और वापस आया तो कितना टी। तो जब मैं टाइम देखूंगा कि भैया वेव मैंने छोड़ी, ये वेव नीचे आई, ये टकराई और टकरा के वापस आ गई, तो जो टाइम निकल के आता है वो कितना निकलता है भाई, टू टी। यहां पे याद रखेंगे कितना टाइम निकलता है, टू टी। तो जब टाइम निकालना होगा अकेली तो हम क्या करेंगे, इसको टी बाई टू कर दिया करेंगे, मतलब इसको आधा कर लेंगे, क्योंकि जाने और आने में लगने वाला समय दोनों जुड़ के मिलता है। अच्छा, वेग पता है, समय पता है, तो विस्थापन नहीं पता चलेगा क्या? विस्थापन बराबर क्या हो जाता है, विस्थापन बराबर हो जाता है हमारा वेग इंटू समय, वेग इंटू समय। कौन सा ये टू टी नहीं, टी, सिर्फ टी है ना, एक साइड से सिर्फ और सिर्फ। तो इससे पता चल जाता है कि भैया जो शिप चल रही है उसके नीचे कितना गहरा पानी है। अच्छा, सिर्फ इतना ही नहीं, और भी बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिलती है। क्या, नीचे जिस से टकरा के आ रही है, तो ये जो तरंग हमने भेजी है इस तरंग में कमी आएगी, है ना, इस तरंग में क्या होगा, कुछ वेरिएशंस आएगा, जो चेंजेस आएगा, वो चेंजेस नोट डाउन करने के बाद हमको ये भी पता चल जाता है कि नीचे का सतह जो है वो बर्फ है, नीचे का सतह जो है वो ऐसा समझ सकते हैं कि भाई पत्थर है, या नीचे की सतह पे कोई जलीय जीव है। इन सभी के बारे में भी इसके जरिए पता चल जाता है, क्योंकि ये वेव में तो ये तो मेन काम किसका हो गया, दूरी निकालने का, गहराई निकालने का, बाकी और इंफॉर्मेशन भी इसके जरिए निकाल लेते हैं। तो यही काम तो बैट भी कर रही थी ना, चमगादड़ भी, तो उसी तरीके से इसको यूज किया जाता है। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, ये भी आपसे पूछा जाता है, सोनार को आप डिस्क्राइब कीजिए कि सोनार क्या होता है, कैसे बिहेव करता है, ठीक है ना। तो ये हो जाता है हमारा। अच्छा, अब करते हैं भाई, इसके बाद हम आते हैं हमारे कान के ऊपर। भाई अभी तक जितनी चीजें देखी सब कैसा था भाई, सोर्स था, उसके यूटिलाइजेशन देखे। अब जो मेजर चीज है, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, वो तो है हमारा कान। भाई हमें कैसे पता चलता है साउंड के बारे में? तो भाई हम कहते हैं हमारी कानों से जब सुनाई पड़ती है तब। तो कान का स्ट्रक्चर क्या होता है, कैसे बिहेव करता है, कैसे काम करता है, हम इसकी बात करेंगे। तो कान में तीन पार्ट होता है, हमारे पूरे कान का तीन पार्ट है। तीन पार्ट कैसे कैसा? तो एक पार्ट कहलाता है अग्रभाग, है ना, बाह्य कर्ण जिसको कहते हैं, एक मिडिल पार्ट है और एक अंतः पार्ट है। मतलब एक जो हो गया वो बाह्य कर्ण हो गया, एक जो मध्य कर्ण हो गया, और एक जो होगा वो क्या होगा, अंतःकर्ण हो गया, अंदर की तरफ जो कान होगा उसका। मतलब तीन पोर्शंस में इसको बांटा। अच्छा, ये तीनों पोर्शन क्या करता है, आप एक बात समझिए, स्पीकर का क्या काम होता है जनरली? आपने कुछ बोला है और उसको अगर आप प्ले करते हैं तो स्पीकर क्या करता है भाई? तो देखिए, ऐसा मान लेते हैं ये स्पीकर है हमारा एक, तो स्पीकर ने क्या किया, ऐसा एक वेव जनरेट किया, है ना। स्पीकर ने क्या कर दिया, एक वेव जनरेट कर दिया। अब क्या होगा भाई, हमारा जो कान है वहां तक ये बात पहुंची। अब ये पहुंची तो हमारे कान को कैसे पता चलेगा, क्योंकि ये जो वेव जनरेट हुआ है उसको मान लीजिए कि मेरे कह सकता हूं मैं मैं क उच्चारण कर रहा हूं, मेरे क उच्चारण के बदले इसने एक वेव जनरेट कर दी, तो मेरे कान के द्वारा ये सुनाई पड़ेगी और जो मेरा मस्तिष्क होगा, मस्तिष्क तक ये जो वेव पहुंचेगी वो किस चीज को रिफ्लेक्ट करनी चाहिए, क को। तो मतलब यहां से वाइब्रेशन क्रिएट किया तो यहां पे एक सेंसर भी तो चाहिए, जैसा वाइब्रेशन यहां क्रिएट हुआ उस वाइब्रेशन से सेंस करे, मतलब क से यहां पे क्या उत्पन्न हुआ, तो यहां पे उत्पन्न हुआ तरंग। तो एक ऐसा भी तो एलिमेंट चाहिए ना जिससे आप तरंग से परिवर्तित कर लो क को। तो कैसे भाई, तो देखिए इसके लिए सबसे बेहतरीन तरीका हमारा ये अग्रभाग है, ये मिडिल पार्ट कहलाता है, और ये सबसे आखिरी, मतलब आखिरी जो कान का जो अंत भाग कह रहे हैं वो ये आखिरी भाग होता है, ठीक है। इनके बारे में, इनके सारे पार्ट्स के बारे में भी हम अभी एक एक करके देखेंगे, लेकिन हम जरा समझ लेते हैं ये काम कैसे कर रहा है। तो आप इस इमेज में देख पा रहे होंगे कि भाई क्या हो रहा है। देखिए यहां से ये वेव्स आ रही हैं, ये वेव्स हमारा ये जो बाह्य कर्ण है, जो बाहर कान का जो ये वाला जो हिस्सा होता है, ये क्या काम करता है भाई, ये रिफ्लेक्टर्स का, मतलब ये साउंड जो आ रहा है ना उसको क्या करता है, ये सेंस करने का काम करता है। ये जो साउंड आ रही है उसको रिफ्लेक्टर का काम करता है, जो भी वेव्स आ रही है उनको क्या करेगा, वो एकत्रित करने का काम करता है, ठीक है। जैसे कैसे पता चलता है भाई ऐसा होता है, तो मालूम जैसे कुछ जो एनिमल्स हैं वो आप कुछ बोलते हैं, जैसे गाय भैंस बकरियों को ले लेते हैं, कुत्ते को ले लीजिए, तो वो क्या करते हैं, जब अपन कुछ बोलते हैं ना तो जो कान उनके ऐसे लटक रहे होते हैं वो कान बिल्कुल ऐसे खड़े करके सुनते हैं, है ना, ऐसे कान बिल्कुल खड़े करके सुनते हैं। मतलब क्या, वो एंटीना जैसा समझ लीजिए कि कुछ भी वेव आ रही है उसको रिसीव करना, कैच करना, कान खड़े कर लेते हैं भाई, कान खड़े करके सुनते हैं, मतलब इजीली क्या चाहते हैं कि जितनी वेव्स आ रही है वो स्पष्ट रूप से उनके इन भागों पे पड़े और इन भाग से पढ़ करके अंदर चली जाए। ये होता है मेनली ये जो बाहर का कान का हमारा हिस्सा है इसका काम है ना। और सभी जंतुओं में अलग अलग होता है भाई, हाथी में देखा आपने इतने बड़े होते हैं, आप डॉग्स कुत्ते वगैरह को देखेंगे थोड़े से छोटे होते हैं, हमारे और छोटे, और सबके अलग ही भाई। ये जो अग्रभाग होता है उसको हम ऐसा चेंज ऐसा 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 मोड़ सकते हैं, ये कहीं से भी इसको ऐसा मोड़ सकते हैं, है ना। तो ये अग्रभाग हो गया हमारा। इसमें क्या मिलता है, तो इसमें एक चीज है पिन्ना। पिन्ना किसको कहते हैं भाई, ये जो कान के पास में यहां पर ये जो सेगमेंट है ना, ये पिन्ना है। ये इसका मेन काम क्या है, रिफ्लेक्टर का। ये हिस्सा भैया जो भी आ रही है उसको लेगा और ये रिफ्लेक्ट करेगा इस पे। और इसका क्या काम है, ये डायरेक्शन देता है कि भैया ये अब सबको जाने दो किसमें, ये कैनल है, एक पाइप है अंदर, उस पाइप में ये जितनी भी वेव्स आ रही हैं, ये जितनी वेव्स आ रही हैं, इन सबको उठा करके इस पाइप में भर दिया। अब भाई ऐसी ये वेव आ गई इस पाइप में, तो अब इस पाइप में क्या करेंगे, तो इस पाइप में यहां पर आने के बाद में क्या होता है, देखिए ये जो वाइब्रेशन है यहां पे लगा रहता है एक पर्दा कह सकते हैं। जैसे बहुत लोगों को कहते हुए सुनोगे भैया कान का पर्दा फाड़ने तक आवाज कर रहा है, इतना तेज मत बोलो कान के पर्दे फट जाएंगे। पर्दा मतलब क्या, एक इस तरीके का स्किन है, ये ये एक तरीके का है ना, ये इस पे ये देखिए ये एक स्किन है, इसमें क्या हो रहा है भाई, ये मस, इसके ऊपर जब ये वेव्स आएंगे, ये जो वेव्स आ रहे हैं, तो ये वेव क्या करेंगे भाई, उसको आगे पीछे आगे पीछे वाइब्रेट कर रहे हैं। क्या करें इसको, इसको आगे पीछे आगे पीछे वाइब्रेट कर रहे हैं। इस वाइब्रेशन के कारण यहां पर हमारे पास तीन हड्डियां हैं, एक ये, एक यहां से ये, एक ये, एक ये और एक ये। ये तीनों हड्डियों का मुख्य रूप से क्या काम है, तो इन तीनों हड्डियों का काम देखते हैं और हम समझते हैं कि ये किस तरीके से बिहेव करता है जब कान में। आपको यहां पर सिर्फ और सिर्फ इतना समझना, ये बाह्य भाग मतलब बाह्य करने क्या किया, इसको अंदर पास किया कैनल में और इसके बाद इन हड्डियों तक पहुंच चुके हैं। अब यहां पहुंचेंगे तो देखिए क्या हो रहा है भाई, तब देखिए यहां पर इन हड्डियों के पास ये जो वेव आया इसने इसको वाइब्रेट कराया। इस स्पंदन के कारण, इस स्पंदन के कारण आप देखिए क्या हो रहा है कि ये जो हैमर है, इसको कहते हैं हम हैमर, ये हमारा हैमर है। ये हैमर को थोड़ा सा आप देखिए तो ये क्या हो रहा है, देखिए ये वाइब्रेट हो रहा है ऐसा, और यही वाइब्रेशन यहां से लिंक होकर के चली गई कहां पे, जो हमारा सेंसिटिव मटेरियल है जो हमारे कान के अंदर भाग में होता है, जो सेंस करता है किसको, साउंड के वाइब्रेशंस को। तो भाई देखिए ये वाइब्रेट हुआ, इसका जो था वाइब्रेशन वो इसके जरिए यहां आया और यहां पर आने के बाद ये देखिए यहां पे हमें साउंड जो है वो सुनाई दे रही है। ये जो भाग होता है उसमें हमें साउंड सुनाई देती है। तो मतलब क्या हुआ, जो मैंने अभी आपको समझा रहा था कि जैसे स्पीकर से एक तरीके का क जो बोला था उसको तरंग में कन्वर्ट किया, तो इन तरंगों को वापस क में कन्वर्ट करने का ये काम कर रही है। क्या कर रही है भाई, तरंगों को वापस से उस लेटर के तरफ से समझने के लिए ये कन्वर्जन हुआ और ये हमारे ब्रेन के पास चला जाता है और हमारा ब्रेन समझता है कि भैया क उच्चारण हुआ है। तो मतलब मध्य कर्ण में कर्णपटह और उनमें उपस्थित तीन हड्डियां, ठीक है, इनकस है ना, फिर मेलियस और स्ट्रिप्स, ये तीन सम्मिलित होते हैं, ठीक है। अच्छा, इसको जो मेलियस होता है इसको हैमर भी कहते हैं। हैमर मतलब ये ये देखिए ये हैमर का ही काम कर रहा है। आप थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे तो ये हैमर का ही काम कर रहा है भाई, जैसे हैमर चलता है हथौड़ा, उसी तरीके से ये काम कर रहा है। और एक यहां पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज इन तीनों हड्डियों में, ये जो हड्डी है ना स्टेपिस, ये मनुष्य के शरीर की सबसे छोटी हड्डी होती है। भाई ये अभी हमें एग्जाम्स में पूछे या ना पूछे, लेकिन ये लाइफ लॉन्ग याद रखने की चीज है कि जो स्टेपिस है ये मनुष्य के शरीर की सबसे छोटी हड्डी होती है। हमारे शरीर में आपको पता है कि पूरा हड्डियों का ही ढांचा है, है ना, तो उनमें सबसे छोटी हड्डी यही होती है। अब इसके बाद बारी आती है किसकी, आंतरिक कान की। आंतरिक कान मतलब कान के इस भाग में कोकिल्या, और श्रवण तंत्रिका होती है, मतलब ऑर्डिनरी नर्व जिसको कहते हैं। ये ये दोनों पार्ट, ये यहां पे जो दोनों पार्ट दिख रहे हैं, ये दोनों पार्ट होते हैं। ये ऑर्डिनरी नर्व का मतलब ये जो नर्व जो दिख रही है, ये इसका मतलब कि जो फाइनली साउंड को, ये जो कुछ भी आ रहा है, ये सब कुछ वाइब्रेशंस को ले आकर के जो सेंस करने का काम करेगी वो करती है कौन? श्रवण तंत्रिका। और इसके बाद ये जो नर्व है ये कहां से भाई, ये हमारे ब्रेन को भेजती है सिग्नल कि भैया इस तरीके का कोई वाइब्रेशन आया तो हम इसको क्या समझें। जैसे आपको क पता है तो आप सुनेंगे तो आपका दिमाग उसको प्रोसेस करेगा, लेकिन दूसरा इसी चीज को सुनेगा तो उसके लिए क्या है भाई, अगर मान लीजिए उसको क वर्ड नहीं पता, क लेटर बेसिकली नहीं पता, तो उसके लिए तो कोई बात ही नहीं हुई ना, उसके लिए तो नॉइज हो गया, तो उसके दिमाग तक तो पहुंचेगा लेकिन दिमाग उसको सेंस नहीं कर पाएगा, है ना। मतलब दिमाग तो उसको मतलब प्रोसेस नहीं कर पाएगा, ये कह सकता, सेंस तो कर लेगा प्रोसेस नहीं करेगा क्योंकि उसका मतलब नहीं पता उसको, ठीक है। तो यहां तक में हमारा ये खत्म होता है पूरा चैप्टर, है ना, जिसमें हमने ये देखा कि भाई जो चीज सेंस नहीं कर रहा है हमारा दिमाग उसको क्या कह दिया, ध्वनि के द्वारा प्रोड्यूस हुआ शोर। नॉइज किसको कहेंगे, शोर किसको कहेंगे? तो शोर किसको कहेंगे भाई, तो शोर का मतलब कहते हैं ना अनवांटेड साउंड्स जो है वो शोर है। मतलब आपके ही घर में जैसे आपको डीजे साउंड्स पसंद है, आप सुन रहे हो बढ़िया तेजी में, लेकिन जो थोड़े से पुराने लोग होते हैं उनको जनरली उनके समय पे इस तरीके के म्यूजिक्स नहीं बनती थी, तो उनके लिए वो क्या है, नॉइज है ना, शोर है, है ना, वो क्या है उनके लिए, नॉइज है, शोर है। तो नॉइज का मतलब ऐसा एज सच कोई डेफिनेशन नहीं है। नॉइज का मतलब सिर्फ और सिर्फ, शोर का मतलब सिर्फ और सिर्फ आप ऐसा समझ सकते हैं कि ऐसी साउंड जो अनवांटेड हो, जो हमें पसंद नहीं हो, वो सब शोर के अंतर्गत आ जाती है, ठीक है। तो चलिए अब हम शुरू कर लेते हैं इस चैप्टर से जुड़े क्वेश्चंस को, प्रश्नों को, ठीक है, जो कि हमारे अभ्यास प्रश्न जो हमारे इस चैप्टर के 10 बार दिए हुए हैं, हम उनकी चर्चा करने जा रहे हैं, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं, जिसमें हम लोग जो छोटे प्रश्न मतलब लघु उत्तरीय टाइप और दीर्घ उत्तरीय टाइप, न्यूमेरिकल सब कुछ दिया हुआ, उन सभी को हम चर्चा करने वाले हैं साइड बाय साइड, ठीक है। इसके अलावे भी आपको और वीडियोस आपको अवेलेबल हैं जिनमें आप देख सकते हैं हमारे एनसीईआरटी एग्जाम्पलर के क्वेश्चंस के आंसर्स को, ऑब्जेक्टिव को, लघु उत्तरीय, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ये बहुत सारे क्वेश्चंस यहां पे। तो अभी हम यहां पे जो देख रहे हैं वो देख रहे हैं हम सिर्फ और सिर्फ अभ्यास प्रश्नों को। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे क्या होगा, हमने अब ये पूरा पढ़ लिया, जब पूरा पढ़ लिया तो भाई उसको अप्लाई भी तो करेंगे, अप्लाई नहीं करेंगे तो पता कैसे चलेगा कि हमने जो पढ़ा वो पढ़ा तो याद हुआ नहीं हुआ, हमारे दिमाग में वो रहा कि फिर वही जो शुरू में बात करी थी कि वन अपॉइंट टेन सेकंड के बाद अपन ने जाने दिया, फर उड़ गया, है ना। तो भाई इसलिए क्या करेंगे, इसको एक बार चेक कर लेते हैं कि हमको कितना आ गया। तो शुरू करें क्या, चलिए सबसे पहला ही प्रश्न आ गया, ध्वनि क्या है और यह कैसे उत्पन्न होती है। तो भाई अब क्या, अब कितनी बार से यही तो चल रहा है, आप बताएंगे ना क्या है ध्वनि। तो ध्वनि एक प्रकार का ऊर्जा है, एक प्रकार की ऊर्जा है जो कि माध्यम में विक्षोभ पैदा करने के बाद, माध्यम में विक्षोभ पैदा करने के बाद उत्पन्न होती है। क्या है भाई? यह एक प्रकार की ऊर्जा है जो किससे प्रोड्यूस हो रही है? तो ये प्रोड्यूस हो रही है विक्षोभ से। विक्षोभ का मतलब क्या भाई? वाइब्रेशन। ये किससे प्रोड्यूस हो रही है? ये कंपन से प्रोड्यूस हो रही है। किससे? कंपन से। इसके लिए क्या किया था? तो एक ऐसा ट्यूनिंग फ्रॉक, और इस ट्यूनिंग फ्रॉक को एक हैमर से हमने उठाया और इससे हमने इसको स्टक कर दिया, तो ये क्या होने लगी? ये वाइब्रेट होने लगी, ऐसा वाइब्रेट होने लगी। तो ये है क्या भाई? ध्वनि को उत्पन्न करना। ठीक है, कैसे कैसे उत्पन्न कर सकते हैं? तो एक तो ऐसे दे दिया ट्यूनिंग फ्रॉक, हम बोल रहे हैं ये ध्वनि उत्पन्न हो रहा है, आप दो चीजों को रगड़ेंगे खुरचेंगे तो क्या उत्पन्न होगा? उससे ध्वनि उत्पन्न होगा। ठीक है, तो ध्वनि क्या है भाई? तो ध्वनि एक प्रकार की ऊर्जा है जो तरंगों के माध्यम से चलती है। अगर आप चाहें तो इसको पूरा लिख सकते हैं। क्या? ध्वनि एक प्रकार की, एक प्रकार की ऊर्जा है, ध्वनि एक प्रकार की ऊर्जा है जो कि, जो कि तरंगों के, तरंगों के माध्यम से, तरंगों के माध्यम से संचरित होता है या चलता है, संचरित होता है। ठीक है, अब भाई इसके लिए क्या लिखना है? तो कैसे कैसे उत्पन्न होती है? तो हमने कह लिया भाई कि ट्यूनिंग फ्रॉक, ट्यूनिंग फ्रॉक से, ठीक है, ट्यूनिंग फ्रॉक से। अच्छा, इसके अलावा क्या भाई? तो भाई आप बोल देंगे भाई ये स्पीकर से, ठीक है, किसी चीज को खुरचने से, है ना, किसी चीज को खुरचने से या किसी चीज में टक्कर करने से, मतलब संघट्ट करने से, इन सभी तरीकों से क्या होती है भाई? इन तरीकों से ध्वनि को उत्पन्न की जा सकती है। ठीक है, तो ऐसे अपन इसको शॉर्ट फॉर्म में, मैंने बहुत ही ज्यादा आपके लिए शॉर्ट लिखा हुआ है क्योंकि कुछ लिमिटेशंस है, आपको इसको पूरे पैराग्राफ में लिखना है भाई, बाकायदा एक पैराग्राफ में आ जाएगा जो हम डिस्कस कर रहे हैं उसको। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। अगला प्रश्न है हमारे पास, एक चित्र की सहायता से वर्णन कीजिए कि ध्वनि के स्रोत निकट वायु में संपीड़न तथा विरलन कैसे उत्पन्न करते हैं। तो संपीड़न और विरलन जैसा कि आपको सिखाया कि जब हम वाइब्रेशंस क्रिएट करते हैं ना, अचानक मान लीजिए कहीं माध्यम, ऐसे माध्यम के कण थे, ये ये वाले की बात करते हैं, अब यहां पे अचानक से आपने दबाव बना दिया, दाब लगा दिया, तो ये क्या होंगे भाई? तो जहां दाब ज्यादा लगेगा वहां के कण पास पास आ जाएंगे, जहां दाब नहीं लगेगा वो दूर हो जाएंगे, फिर पास पास फिर दूर। तो ट्यूनिंग फॉर्क जो होता है उसको ऐसा स्टक कीजिए तो ये टन ऐसा करता हुआ रहेगा। तो क्या करेगा भाई, ये कुछ माध्यम कणों को एक साथ फिर दूर, फिर एक साथ फिर दूर, जहां साथ आएंगे उसको कंप्रेशन कहेंगे। ये कैसा होगा भाई, यहां पे उच्च दाब, यहां पे क्या हो रहा है? उच्च दाब। रेयरफैक्शन में क्या हो रहा है? तो यहां पे कहेंगे निम्न दाब, है ना। इसको क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं भाई संपीड़न। क्या कहेंगे इसको? संपीड़न। इसको क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं विरलन। ठीक है, मैं जानबूझ के निम्न दाब उच्च दाब भी लिख रहा हूं ताकि बार बार में याद हो जाए क्या उच्च दाब मतलब संपीड़न, निम्न दाब मतलब विरलन। ठीक है, इस प्रोसेस से ये क्या होता है, इस तरीके से ये चलता चला जाता है। तो जो हमारा प्रश्न था, एक चित्र की सहायता से वर्णन कीजिए कि ध्वनि के स्रोत के निकट वायु में संपीड़न तथा विरलन कैसे उत्पन्न होता है, तो भाई ट्यूनिंग फॉर्क, ठीक है, इसके जरिए आप कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। किस प्रयोग से यह दर्शाया जा सकता है कि ध्वनि संचरण के लिए द्रव्यात्मक माध्यम की आवश्यकता होती है? द्रव्यात्मक माध्यम का मतलब क्या है? जिसमें द्रव्यमान हो। द्रव्यमान हो मतलब माध्यम की आवश्यकता, यानी कणों की आवश्यकता होती है। तो भाई एक एक्सपेरिमेंट है, है ना, वो एक्सपेरिमेंट मैं आपको एक्सप्लेन कर दे रहा हूं। एक ऐसा जार ले लेते हैं, क्या ले लेते हैं भाई? एक ऐसा हम जार, ठीक, ऐसा थोड़ा सा अच्छा जार बनाता हूं मैं। ये हमने एक जार ले लिया, है ना। अब क्या किया, इसको एक कॉक के जरिए पैक कर दिया, ये लगा दिया कॉक, ये पैक हो गया। इसमें एक लगा दी मैंने पाइप और इस पाइप को इधर ऐसा कर दिया। इसके साथ ही इसमें एक और छोटू सा काम किया है, वो काम क्या है भाई, एक यहां से ले आए वायर और यहां पे जो वो घंटी रहती है, घंटी जो अपने स्कूलों में लगी है भाई, ऐसा वो ट्र करके आवाज आती है, है ना, एक बेल, इलेक्ट्रिक बेल जिसको कहते हैं, एक इलेक्ट्रिक बेल यहां पे लगा दिया भाई, ठीक है। यहां पे चलो एक स्विच भी बनाते हैं, इस स्विच से इसको ऑन ऑफ करेंगे और इसको, इस जार को जो एक कॉक लगाया था इसको पूरा पैक कर देता हूं। ये पूरी तरीके से पैक है, कहीं से भी अब जगह नहीं है, सिर्फ ये पाइप के अलावा। अब क्या किया, अब क्या करेंगे, तो भाई हमने कहा कि ये स्विच को क्लोज कर दो, इस टी को बंद कर दो, यहां से विद्युत धारा प्रवाहित होने दो। तो ये क्या कहता है भाई, ये देखा ना अरेंजमेंट ऐसा होता है, घंटी एक ऐसा और इसके ऊपर एक ऐसा अरेंजमेंट होती है ऐसी, है ना। इसको विद्युत धारा से जोड़ देते हैं, जैसे विद्युत धारा आने लगती है तो इसमें बार बार ये हैमर इसको टच करने लगता है, ton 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 ton, और बहुत तेज आवाज आती है तो ट्र करके आवाज आने लगती है। तो भाई ये ऐसी आवाज आ रही है यहाँ पे। अब क्या हो रहा है, तो देखिए ये जो पाइप बनाया था ये शौकिया नहीं था, इसको हम कहते हैं निर्वात, निर्वात पाइप। क्या कह लेंगे इसको, निर्वात पाइप कह लेते हैं। अब क्या करना है भैया, तो कुछ नहीं, स्विच ऑन कर दीजिए, इसको बजने दीजिए, और इसमें अभी वायु भरा हुआ है। क्या है, वायु भरा हुआ। अच्छा, जब तक इसमें वायु भरा हुआ है तब तक हमारे कानों तक घंटी की आवाज सुनाई दे रही है। फिर धीरे धीरे क्या करना भैया, निर्वात पाइप से इसकी वायु को बाहर निकालना शुरू कर दीजिए। तो वायु जैसे जैसे बाहर निकलेगा, वायु जैसे जैसे बाहर निकलेगा वैसे वैसे ध्वनि की, ध्वनि की जो इंटेंसिटी है, ध्वनि की जो तीव्रता है, ध्वनि की जो तीव्रता है जो कानों तक आपको सुनाई दे रही थी, वो तीव्रता भी क्या होने लगेगी, कम। मतलब वायु जैसा जैसा बाहर निकलेगा तीव्रता कम, और जब पूर्णतः वायु बाहर निकल जाएगा, ये कैसा भाई, पूर्णतः बाहर निकल जाएगा, तो ये ध्वनि जो है, ध्वनि बिल्कुल आनी हो जाएगी बंद। अब ध्वनि नहीं आ रही है भाई, इसमें से पूरा वायु बाहर निकाल दीजिए, इसको पूरा खाली कर दीजिए, तो अब इस बेल की कोई भी आवाज नहीं आएगी। इससे क्या समझ में आया कि जैसे जैसे माध्यम के कणों में कमी लेकर के आया, वैसे वैसे साउंड कम होने लगी। माध्यम के कणों में कमी लाया तो साउंड क्या होने लगी, कम होने लगी। थोड़े समय बाद क्या हुआ, पूर्णतः बाहर हो गया, अब उसमें बचा ही नहीं कोई माध्यम, तो भैया क्या हुआ, ध्वनि सुनाई देना बंद हो गई, आवाज आनी बंद हो गई। तो ये रहा, ये हुआ एक्सपेरिमेंट जिसके जरिए हम इसको कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ता हूं मैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। ध्वनि तरंगों की प्रकृति अनुदैर्ध्य क्यों है, है ना? ध्वनि तरंगों की जो प्रकृति है वो अनुदैर्ध्य क्यों है? अनुदैर्ध्य का मतलब क्या है, लॉन्गिट्यूडनल। लॉन्गिट्यूडनल का मतलब क्या भाई, आपको क्या समझाया था कि ध्वनि तरंगों में जनरली जो मेरे को देखने को मिलता है वो देखने को मिलता है संपीड़न, संपीड़न, और क्या देखने को मिलता है भाई, तो विरलन। ठीक है, विरलन का मतलब आपको बहुत बार सिखा चुका भाई, ये रेयरफैक्शन होता है। रेयरफैक्शन मतलब क्या, निम्न, इस पर क्या कहूंगा, निम्न दाब किनके बीच में, माध्यम के कणों के बीच में। और यहां पे क्या होता है भाई, उच्च दाब किसमें, माध्यम के कणों के बीच में। तो जो ध्वनि तरंगे होती है वो ऐसी चलती है, निम्न दाब उच्च दाब, निम्न दाब उच्च दाब, निम्न दाब उच्च दाब, मतलब संपीड़न फिर विरलन, संपीड़न विरलन, कंप्रेशन रेयरफैक्शन, कंप्रेशन रेयरफैक्शन, ऐसी चलती है ना साउंड। तो इस वजह से भाई कहते हैं क्या कि ध्वनि तरंगों की जो प्रकृति है वो अनुदैर्ध्य है। क्यों? क्योंकि एक सबसे सिंपल सी लाइन, ये दो चीजें क्यों होती हैं, क्योंकि इसका आंसर माध्यम के कण, माध्यम के कण तथा, तथा जो तरंग है, तरंग की दिशा, ठीक है, माध्यम के, ऐसा कर लेता हूं मैं यहां पे कणों की दिशा कह देता हूं, कणों की दिशा, माध्यम के कणों की दिशा तथा तरंग की दिशा दोनों, दोनों एक ही ओर होते हैं, एक ही ओर होते हैं। एक ही ओर होंगे अगर, तो भैया इसको क्या कहोगे आप, एक ही ओर अगर होंगे तो क्या कहेंगे आप, तो भाई इसी चीज को हम क्या कहते हैं कि भाई ये हो गया मेरा अनुदैर्ध्य। क्या हो जाएगा, अनुदैर्ध्य। मैंने आपको सिखाया था कि भाई तरंग माध्यम के कण ऐसे आगे पीछे है ना, ये जो चीज लिख रहा हूं मतलब इसको क्या लिख सकते हैं और कि माध्यम के कण, माध्यम के कण आगे पीछे चलते हैं, आगे पीछे, आगे पीछे जो है ये क्या कर रहे हैं, आगे पीछे गमन करते हैं, गमन करते हैं या फिर वाइब्रेट करते हैं, कंपन करते हैं, लिख देता हूं मैं, कंपन करते हैं। अच्छा, तो इसको कैसे बनाए, तो भैया ये कणों की दिशा हो गई और इधर ही क्या हो गई, हमारे वेग संचरण की दिशा, इसीलिए इसको अनुदैर्ध्य कहते हैं। अगर ऊपर नीचे होती तो ट्रांसवर्स कह देते भाई, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। ध्वनि में कौन सा अभिलक्षण किसी अन्य अंधेरे कमरे में बैठे अपने मित्र की आवाज पहचानने में आपकी सहायता करता है? मतलब कौन सी चीज है जो करता है भाई? तो देखो, डिफरेंशिएट करने की जब भी बात आएगी, जब डिस्टिंग्विश करने की बात आएगी, तो हमने पढ़ा था टिम्बर। क्या भाई? टिम्बर। ये एक अभिलक्षण है जिसके जरिए हम दो साउंड वेव्स के बीच की डिफरेंशिएशन कर पाते हैं, ठीक है। जो टिम्बर है इससे क्या कर सकते हैं भाई, हम दो साउंड वेव्स के बीच की डिफरेंशिएशन निकाल सकते हैं कि दोनों में क्या अंतर है। तो मतलब अंधेरे कमरे से क्या फर्क पड़ता है भाई, सुनना ही है ना, कान से जो ध्वनि आएगी कानों के पास वो तो अंधेरे कमरे में भी आ सकती है। तो मतलब भाई इसका आंसर हो जाएगा टिम्बर। क्या है इसका आंसर? टिम्बर। बढ़ते हैं अगले की तरफ। तड़ित की चमक तथा गर्जन साथ साथ उत्पन्न होते हैं, लेकिन चमक दिखाई देने के कुछ सेकंड के पश्चात गर्जन सुनाई देते हैं, ऐसा क्यों है भाई? यही सेम क्वेश्चन मालूम, जब प्रकाश पढ़ेंगे तो उल्टा हो जाएगा, उसमें क्या पूछने लगेंगे कि आप तो ऐसा होता हो कि लाइट पहले क्यों आ जाती है, साउंड बाद में क्यों आती है, है ना। और यहां पर भी यही चीज पूछते हैं कि भाई यहां पे मुख्य जोर किसके ऊपर, उल्टा का मतलब क्या, सवाल तो सेम है लेकिन पूछने का मुख्य जोर होता है वहां पे प्रकाश, यहां पे मुख्य जोर कौन है भाई, ध्वनि। तो क्या कहते हैं भाई कि जो ध्वनि की चाल है, क्या मैं यहां पे लिख रहा हूं, ध्वनि की चाल, ध्वनि की चाल किसमें भाई, वायु में। ध्वनि की चाल, चाल वायु में, वायु में होती है 344 मीटर प्रति सेकंड। अच्छा, कई जगह पे आपको ये 346 मीटर पर सेकंड भी देखने को मिल जाएगी, तो एक रेंज है, एक औसत मान लिख रहा हूं मैं। ये 344 मीटर प्रति सेकंड कहां पे भाई, तो ये 25 डिग्री सेल्सियस जब तापमान रहेगा, हमारे वायुमंडल का तापमान 25 डिग्री सेल्सियस, तो इतनी होती है, 46 भी हो सकती है, मैं बार बार बोल रहा हूं भाई। तो ध्वनि की चाल वायु में ये हो गई। अब इसी तरीके से हम लिख लेते हैं प्रकाश की चाल, किसकी भाई, प्रकाश की चाल किसमें, वायु में। तो प्रकाश की चाल तो आपका पता होगा three into ten to the power eight metre प्रति सेकेंड। अब बताइए, मुझे आंसर बताने की जरूरत है, आप खुद बताएंगे भाई, आप ही तो बताएंगे। क्यों? क्योंकि देखिए ये कितना ज्यादा है, अगर इसको मैं किलोमीटर में चेंज कर दूं तो 3 लाख किलोमीटर प्रति, है ना, सेकेंड, ठीक है। तो ये 3 लाख किलोमीटर प्रति सेकेंड भाई ये बहुत बड़ी वैल्यू हो गई, है ना। तो चलिए three into ten to the power eight बहुत बड़ी वैल्यू है, 344 कम है। तो भाई जो ज्यादा तेज चलेगा जल्दी पहुंचेगा, जो धीरे चलेगा वो बाद में पहुंचेगा। तो क्या लिखेंगे इसमें, क्योंकि इसका आंसर क्या हो जाएगा, क्योंकि, क्योंकि प्रकाश की चाल, प्रकाश की, प्रकाश की चाल वायु में, प्रकाश की चाल वायु में अधिक होता है, अधिक होता है, ठीक है। प्रकाश की चाल वायु में अधिक होता है, किससे भाई? ध्वनि की चाल से। किससे? ध्वनि की चाल से, ठीक है। चलिए तो बढ़ते हैं हम अपने अगले प्रश्न की तरफ। भाई अगला प्रश्न कहता है किसी व्यक्ति का औसत श्रव्य परास, है ना, मतलब हियरिंग रेंज, सुनने की शक्ति जो हमारे पास है, जो रेंज है हमारे पास, वो 20 से 20 किलो हर्ट्ज है। इन दो आवृत्तियों के लिए ध्वनि तरंगों की तरंग दैर्ध्य ज्ञात कीजिए। वायु में ध्वनि का वेग देखिए 344 मीटर प्रति सेकंड दे दीजिए। आपसे क्या पूछ रहे हैं, तो आपको ये हियरिंग रेंज दी हुई है। हियरिंग रेंज का मतलब क्या है? सुनने का जो रेंज है ना, ये आपको दिया गया है श्रव्य परास, है ना, हियरिंग रेंज कितनी भाई, तो 20 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज, ठीक है। मैं नीचे लिखता हूं जरा समझते हैं इसको। तो भाई पहले हर्ट्ज किसकी इकाई होती है, तो हर्ट्ज इकाई होती है किसकी, फ्रीक्वेंसी की, आवृत्ति की, किसकी, फ्रीक्वेंसी। तो भाई ये फ्रीक्वेंसी को न्यू से डिनोट करते हैं, तो मैं न्यू वन लिख लूं, न्यू वन हो गया भैया 20 हर्ट्ज। अच्छा तो न्यू टू क्या हो जाएगा भाई, तो न्यू टू हो जाएगा मेरा 20,000 हर्ट्ज। क्या लिख सकता हूं या नहीं भाई, ये किलो हर्ट्ज था, किलो का मतलब क्या, हजार, तो 20,000 मतलब 20,000। अच्छा ये हो गया। अब क्या बोल रहे भाई, अब कह रहे हैं कि जो वेग है, अच्छा इन दोनों के लिए होगा ना, जो वेग होगा, वेग मतलब क्या, ये कह रहे हैं जो वेलोसिटी है वो 344 मीटर प्रति सेकंड है। अब क्या पूछ रहे हैं भाई, तो बोल रहे हैं कि किसी व्यक्ति का ये ये है, तो इन दोनों आवृत्तियों के लिए ध्वनि तरंगों के तरंग दैर्ध्य को ज्ञात कीजिए। क्या पूछ लिया आपसे, तरंग, तरंग दैर्ध्य। तरंग दैर्ध्य को मैंने बोला था बहुत आसान है, कौन सा, वेवलेंथ। तो वेवलेंथ कितना होगा भाई, तो वेवलेंथ किससे प्रदर्शित करते हैं, लैम्डा से। लैम्डा आपसे पूछ लिया कि भैया लैम्डा बता दो, वेवलेंथ आप बता दो। तो चलिए जब ये पूछ लिया तो हम कैलकुलेट कर लेते हैं, ठीक। तो चलिए सबसे पहले कैलकुलेट करता हूं मैं, सबसे प्रथम आपके लिए ये कैलकुलेट करता हूं। तो एक बात बताइए, इनमें रिलेशन क्या होता है वेग और इसमें, तो इसमें रिलेशनशिप सबसे पहले तो बात कर लेता हूं मैं। तो देखिए हमें पता है जो वेग होता है, है ना, जो क्या होगा, वेग जो होगा, ठीक है, मैं यहीं पर फॉर्मूला कर लेता हूं इसको। जो वेग होता है वो होता है मेरा तरंग दैर्ध्य, तरंग दैर्ध्य अपॉन, अपॉन समय, अच्छा अगला मैं इसको लिख सकता हूं v is equals to lambda upon T, और चूंकि वन अपॉन टी को ही हम क्या कहते हैं, न्यू, है ना, इसे क्या कहते हैं, न्यू। ध्यान रखिएगा ये फ्रीक्वेंसी है भाई, वेलोसिटी अलग चीज है। तो यहां पे क्या मिल जाता है मुझे, तो मिल जाता है velocity is equals to, velocity equals to nu lambda, velocity equals to nu lambda. तो मेरे से इसने क्या पूछा, लैम्डा ही पूछा है ना इन्होंने। जब लैम्डा पूछा है तो मुझे क्या लगेगा, न्यू लगेगा, है ना, और वी लगेगा। तो न्यू और वी तो है, तो चलिए यहीं से आप कॉपी करते भाई। तो मुझसे पूछा गया लैम्डा, तो पहला केस लैम्डा वन निकालता हूं। लैम्डा वन क्या हो जाएगा भाई, तो लैम्डा वन यहां से निकालूंगा तो वेलोसिटी, है ना, क्योंकि वेलोसिटी तो सेम है, तो वेलोसिटी अपॉन क्या लिख लूंगा मैं, न्यू वन। अग्रीड भाई, वेलोसिटी जो ध्वनि की चाल है वो 20 हर्ट्ज के लिए हो, 20,000 हर्ट्ज के लिए हो, है तो 344 मीटर प्रति सेकंड ही ना। तो भैया रखो ना यहाँ पे लैम्डा वन, क्या लैम्डा वन वेलोसिटी 344। अच्छा परास कितना था भाई, ये था मेरा 20, अग्रेड कितना था मेरा 20। तो भैया कटा दो, कटाएंगे तो ये कितना हो जाएगा 20 से, मतलब 2 से काटते हैं, 2 से काटिएगा तो ये हो जाएगा 2 से एक बार में चला गया एक चौदह, सात बार में दो, एक सौ बहत्तर, कितना एक सौ बहत्तर। अच्छा एक जीरो भी लगा है ना नीचे, तो एक सौ जीरो लगा मतलब कितना हो जाएगा ये 17.2, ये पूरे से कट गया भाई 17.2, ये आ गया मेरा लैम्डा वन, ठीक है, ये हो गया मेरा क्या लैम्डा वन। अच्छा लेंथ है तो मीटर डाल दिया। अब चलता हूं मैं सेकंड में, सेकंड ने कह दिया भैया 20,000, तो फॉर्मूला तो फिर से सेम ही रह जाएगा ना क्या, तो भाई lambda two is equals to V upon nu two, तो लैम्डा टू वी मतलब वही तीन सौ चौवालीस, नीचे कितना लगाना, तो नीचे लगाना भैया 2000 इस बार, है ना, क्योंकि अंतरिम वाला है तो 2000। तो 2000 के लिए क्या करें, तो मैंने 2 से काटा था तो एक सौ बहत्तर बार में कट गया था। अब ये जीरोस के लिए काटेंगे तो भैया आगे एक, है ना, कितना ये जब जीरोस के लिए काटेंगे तो भैया ये जो लगेगा एक दो तीन, तीन डिजिट पहले क्या लग जाएगा, उसमें एक दशमलव लग जाएगा, है ना। अगर आप चाहें तो इसको इस तरीके से बाकायदा कर लीजिए, है ना, क्योंकि जीरोस बाद में दिक्कत करने लगेंगे। तो ये देखिए ये जीरोस के लिए क्या कर दूं मैं, मैं, मैं अगले में लिख देता हूं इसको तीन सौ चौवालीस बटे दो गुणे एक हजार, है ना। अब तो ठीक है, दो से इसको काट दीजिए तो ये कितना हो गया एक सौ बहत्तर, ठीक है, कितना हो गया भाई एक सौ बहत्तर। अब क्या करना है, एक दो तीन जीरो पहले, तो जीरो दशमलव एक सात दो, कितना हो गया जीरो दशमलव एक सात दो मीटर। ये हो गया भाई हमारा दोनों आंसर, ठीक है, ये मेरा हो गया दोनों आंसर। क्या है दोनों आंसर, तो भाई दोनों के लिए तरंग दैर्ध्य ज्ञात करना था तो निकाल लिया। हियरिंग रेंज पहले के लिए 17.2 और दूसरे के लिए 0.172।
ठीक है, तो मतलब कहां से कहां तक की वेवलेंथ को सुन सकते हैं, तो मैं ऐसा लिख सकता हूं भाई कि कहां से कहां तक, 17.2 से 0.172 मीटर तक को हम सुन सकते हैं। ठीक है, चलिए तो यहां तक आपको क्लियर है। आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट रख सकते हैं। हम बढ़ेंगे अपने अगले प्रश्न की ओर, और हमारा अगला प्रश्न कहता है, अगला प्रश्न क्या कहता है भाई कि दो बालक किसी एल्यूमिनियम एल्यूमिनियम पाइप के दो सिरों पर हैं। एक बालक पाइप के एक सिरे पर पत्थर से आघात करता है, दूसरे सिरे पर स्थित बालक तक वायु तथा एल्यूमिनियम से होकर जाने वाली ध्वनि तरंगे द्वारा लिए गए समय का अनुपात ज्ञात कीजिए। अच्छा भैया, तो इसमें एक तो मैं बात कर लेता हूं कुछ वैल्यूज की कि वायु में ध्वनि का, वायु में ध्वनि का जो चाल है या वेग कह लेता हूं, ध्वनि का जो वेग है वो कितना था भाई, 344 मीटर प्रति सेकंड। ठीक है ना, 344। अच्छा तो भाई एल्यूमिनियम है तो अलग होगी ना, तो एल्यूमिनियम है। खैर जब ऐसे प्रश्न आपको परीक्षा में पूछे जाएंगे तो वहां पे जो मैं ये दोनों वैल्यूज लिख रहा हूं, ये दोनों वैल्यूज आपको दिया जाएगा, है ना। तो एल्यूमिनियम पाइप, एल्यूमिनियम पाइप से ध्वनि का, ध्वनि का जो वेग होगा वो हम लिखेंगे 6420 मीटर प्रति सेकंड। ठीक है, ये किससे निकल रहा है भाई, एल्यूमिनियम की पाइप से। अच्छा, अब ये दोनों डाटा मिल गया, अब हम बात कर सकते हैं। क्या कह रहे हैं कि भाई दो बच्चे हैं, ये एक एल्यूमिनियम का पाइप ले लिया और ए ने, है ना, यहां पे एक पत्थर से इसको ठोका, स्टक किया। तो यहां पर था बी, इसके पास दो तरीके से संचरित हुई, एक तो इसके अंदर से ये ध्वनि गई और दूसरा इसके पास ध्वनि जाने के लिए कैसा भाई, ये वायु में से भी तो होकर के ध्वनि जाएगी। तो दोनों में जो ध्वनि संचरण हुई, जैसा कि आपको पता है कि जो माध्यम ठोस होगा उसमें तेजी से चलेगा, और जब हम बात करेंगे किसकी भाई, वायु में से जाने का, तो यहां पर धीरे धीरे चलेगा, है ना, एक में तेज चल रहा है और एक में धीरे चल रहा है। तो भाई कैसे चलेगा, क्या होगा, तो आइए जरा हम कैलकुलेट कर लेते हैं। तो इसके कैलकुलेशन के लिए क्या करना पड़ेगा, मेरे पास वेग आ गया, मेरे पास वेग आ गया, और जो एल्यूमिनियम की पाइप है इसकी लंबाई मैं कह लेता हूं भैया कि ये एल लंबाई पर दोनों एक दूसरे से रुके हुए, ठीक है। चूंकि अनुपात निकालना है तो ये लंबाई कट जाएगा, तो इसलिए मैं मान सकता हूं कि भैया एल। अच्छा, किसका निकालना है भाई, तो कह रहे हैं ये, चलिए दूसरे स्थिति पर बालक होने वाली ध्वनि तरंगों द्वारा लिए गए वायु तथा, तो मतलब टी किसमें भाई, तो टी निकालना है, मान लेता हूं इसको लिख देता हूं ए, एयर, और टी निकालना है किसमें भाई, एल्यूमिनियम, है ना, एम लिख देता हूं, टी एयर में और टी एल्यूमिनियम में, इन दोनों का अपने को रेशियो निकालना है। तो भाई टी ए पहले निकाल लें, तो टी ए निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो भाई मुझे पता है, क्या पता है कि भाई वेग बराबर विस्थापन बटा समय, क्या होता है, विस्थापन बटा समय।
अच्छा, तो समय बराबर, तो समय बराबर हो जाएगा क्या, विस्थापन बटा वेग। अब विस्थापन बटा वेग हो गया, इसका मतलब क्या, t equals to, t equals to अगर आप लिखते हैं तो t equals to हमें क्या करना पड़ेगा, देखिए t equals to, t equals to विस्थापन मतलब L विस्थापन, यहां पे कितना विस्थापन करना भाई, L, L दूरी चलेगा ना, और वेग जो भी वेलोसिटी देगा, तो चलो इसको लिख लेते हैं, T1 होगा तो इसको V1 कह दूंगा। तो यहां पे पहला केस बनाता हूं मैं, पहला केस क्या है भाई, T एयर से, T एयर से जो चलेगा लेंथ तो उतनी ही चलनी है क्योंकि दोनों के बीच में ए और बी के बीच की जो दूरी है वही पाइप की दूरी के बराबर है, है ना। अपॉन इसमें क्या लिख दूंगा, तो इसमें लिख दूंगा भाई V1, तो निकालिए ना, आसान हो गया अब तो। टी ए बराबर L, L तो ऐसे ही छोड़ देता हूं, V1 की वैल्यू बताएंगे कितना भाई, एयर में 344 है, ये हो गया मेरा एक, है ना, एक इसको बना लेते हैं। दूसरा देखिए, इसमें दूसरा जो है वो कह रहा है भाई टी एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम को एम से लिख रहा हूं भाई, एल्यूमिनियम से, है ना, ये किसमें एल्यूमिनियम, तो ये क्या हो जाएगा भाई L अपॉन we to. अब आप कहेंगे इसका क्या होगा भाई, तो L upon V two, V two मतलब भाई 6420। अब इन दोनों का अनुपात चाहिए ए अपॉन एम, तो लिख लेते हैं, कोई दिक्कत थोड़ी है क्या, T A upon T M, T A upon T M, तो क्या हो जाएगा भाई, टी ए मतलब एल अपॉन तीन सौ चौवालीस अपॉन एल अपॉन चौसठ सौ बीस। इसको जब आप कैलकुलेट करेंगे तो क्या हो जाएगा, तो भाई आप कहेंगे टी एल अपॉन तीन सौ चौवालीस को यहीं रखिए और ये 6420 को ऊपर भेजिए और नीचे ले आ दीजिए एल। ये एल से एल क्या हो गया, कट गया, ये एल से एल कट गया। अब क्या करना है भाई, तो अब इन दोनों को एक काम करते हैं, इन दोनों को कर देते हैं हम विभाजित, तो काट दीजिए भैया, क्या हो गया, ये हो गया अठारह दशमलव पांच पांच, इतने बार में कट जाएगा। तो मतलब क्या निकला भाई, तो ये निकल गया टी ए अनुपात टी एम बराबर कितना, अठारह दशमलव पांच पांच अनुपात एक, नीचे एक हो गया, वो पूरा डेसिमल में काट दिया अपन ने। तो ये निकल गया क्या, इन दोनों के बीच में अनुपात, ठीक है, क्या निकल गया भाई, इन दोनों के बीच में अनुपात। तो पता चल गया कि भाई किससे जल्दी चलेगी और किससे लेट, आप देख के भी बता सकते हैं। ये जो 344 से एल को डिवाइड करेंगे और 6420 मतलब 6420 से अगर डिवाइड करेंगे तो ये वाली वैल्यू छोटी आएगी और ये वाली वैल्यू जो आएगी वो कैसी आ रही है, बड़ी आ रही है। इसका मतलब यही तो होता है कि भाई जो है ये जो है टाइम, जो वो टाइम होगा ये कैसा होगा, कम लगेगा, मतलब एल्यूमिनियम से जल्दी चला जाएगा, ठोस से जल्दी जा रहा है, और देखिए वायु से धीरे जा रहा है। अच्छा बढ़ जाए आगे, अगला किसी ध्वनि स्रोत की आवृत्ति 100 हर्ट्ज है, एक मिनट में यह कितनी बार कंपन करेगा? तो भाई ये सिंपल सा है, या इसके बहुत सारे तरीके हैं करने के लिए। मैं तो आपको एक सिंपल सा चीज बता दे रहा हूं कि भाई एक मिनट, एक मिनट में कितना होता है भाई? 60 सेकंड। कितना होता है? 60 सेकंड। एक मिनट में 60 सेकंड। और इसको काउंट कैसे करते हैं भाई, कितनी बार कंपन करेगा, मतलब फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी कैसे होती है? प्रति सेकंड। फ्रीक्वेंसी क्या होती है? प्रति सेकंड कितना कंपेयर होगा। तो प्रति सेकंड में करेंगे तो क्या होगा भाई कि किसी ध्वनि स्रोत की आवृत्ति 100 है, है ना, तो भाई 100 हर्ट्ज है प्रति सेकंड, और 60 सेकंड में कितनी करेगी? अब आप बताइए, 100 हर्ट्ज है कितना प्रति सेकंड, और 60 सेकंड में करना है, तो इन दोनों का गुणा कर देते हैं ना सिंपली, क्या 60 गुणे 100 कितना हो जाएगा भाई? 6000 हर्ट्ज। ठीक है, सॉरी कितनी बार कंपन करेगा? 6000 बार करेगा। कितनी बार कंपन करेगा भाई? 6000 बार कंपन करेगा। ठीक है, आवृत्ति अल्टीमेटली हर्ट्ज भी लिख सकते हैं, 6000 बार वो कंपन करेगा। अच्छा, तो बढ़े अपन अगले प्रश्न की तरफ। अगला क्या है भाई? तो क्या ध्वनि परावर्तन के उन्हीं नियमों का पालन करती है जिनको प्रकाश करती है? इन नियमों को बताइए। तो भाई ये आ गया, मैंने बोला भी था कि ऐसा कुछ आएगा। देखिए भाई, इसका पहले तो आंसर लिखेंगे क्या कि हाँ। पहला आंसर क्या है? हाँ, ये जो है ध्वनि परावर्तन उन्हीं नियमों को पालन करती है जो प्रकाश करता है। भाई इसका आंसर हाँ है। अब कहते हैं नियमों का बताइए, तो नियम क्या है भाई? तो देखिए, ये एक ऐसा समतल हो गया है ना, या फिर एक ऐसी सतह हो गई जिसके आर पार जो है वो साउंड नहीं जा सकेगा। क्या हो गया भैया? इसके आर पार जो है वो साउंड नहीं जा सकेगा। तो क्या करूं मैं? तो भाई एक स्रोत से, एक स्रोत से आने दो, फिर एक बिंदु पर आके मिल जाने दो, और यहां से आप इसको जाने दीजिए। अब क्या होता है, तो जरा लिख लेता हूं मैं सब कुछ। तो ये जो पॉइंट होता है यहां पे बनाते हैं क्या, अभिलंब, इसको क्या कहते हैं, अभिलंब। अच्छा, ये जो लाइन आ रही है ये तो हो गया मेरा स्रोत, है ना, और यहां पे क्या हो जाएगा भाई, यहां पे श्रोता हो जाएगा जो सुनेगा, है ना। यहां से जो आ रही है ये क्या कहलाती है भाई, तो ये आपतित, ये क्या है, आपतित तरंग, ठीक। ये जो जा रही है क्या है, ये परावर्तित तरंग, ये क्या है, परावर्तित तरंग। अच्छा, ये जो है क्या, ये अभिलंब हो गया। ये क्या होता है भाई, तो ये होता है हमारा आपतन बिंदु, ये क्या है, आपतन बिंदु। अच्छा, तो क्या होगा भाई, तो यहां पे ये जो कोण बनेगा इसको क्या कहेंगे, तो इसको कहूंगा मैं आपतन, आपतन कोण। और यहां जो बनेगा इसको क्या कहूंगा मैं, ये कहूंगा मैं परावर्तन कोण, ठीक है। ये अभिलंब और परावर्तित किरण के बीच में बनने वाला कोण। तो इसने पूछा नियम बताइए, तो ये डायग्राम बहुत कंपलसरी हो जाता है। तो पहला नियम, नियम पहला, पहला नियम क्या कहता है भाई, तो पहला नियम तो कहता है कि जो आपतन कोण है, कौन, आपतन कोण, ये बराबर होगा किसके, परावर्तन कोण के, ये किसके बराबर है? परावर्तन कोण के। अच्छा, दूसरा नियम, तो दूसरा नियम ये कहता है कि जो आपतित तरंग है, आपतित तरंग और जो परावर्तित तरंग है, जो परावर्तित होकर जा रही है, कौन सी? परावर्तित तरंग, आपतित तरंग, परावर्तित तरंग तथा जो ये अभिलंब हमने ड्रॉ किया है, जो अभिलंब तथा अभिलंब तथा अभिलंब है ना, तीनों एक ही तल में होते हैं, तीनों एक ही तल में, एक ही तल मतलब एक ही समतल में होंगे, एक ही तल में होंगे, एक ही तल में होते हैं। क्या होता है भाई? तीनों एक ही तल में होता है। ये हो गया हमारा इसका नियम, है ना। ये समझा दिया कि भैया हाँ करता है फॉलो, कैसे करता है, तो ये ये वाला कोण, ये वाला जो कोण है ये इसके बराबर, ये कोण इसके बराबर, और ये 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 मतलब क्या, आपतित, परावर्तित और अभिलंब, ये तीनों ही एक ही तल में होते हैं। ठीक है, क्लियर है। तो चलिए इसका स्क्रीनशॉट रखिए, बढ़ते हैं हम अपने अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला हमारा देखिए, ध्वनि के एक स्रोत किसी परावर्तक सतह के सामने रखने पर उसके द्वारा प्रदत्त ध्वनि तरंग की प्रतिध्वनि सुनाई देती है। यदि स्रोत तथा परावर्तक सतह की दूरी स्थिर रहे तो किस दिन प्रतिध्वनि अधिक शीघ्र सुनाई देगी? जिस दिन तापमान अधिक हो उस दिन, कि जिस दिन तापमान कम हो उस दिन। ठीक है, तो भाई क्या करना है यहां पे, तो यहां पे आप देख रहे हैं कि ध्वनि का एक स्रोत है, किसी परावर्तक सतह के सामने रखने पर उसके द्वारा प्रदत्त ध्वनि तरंग की प्रतिध्वनि सुनाई देती है। मतलब इतनी दूरी पर है कि उसकी प्रतिध्वनि सुनाई दे रही है, मतलब 17.5 मीटर कह रहे थे, उतनी दूरी पर एटलीस्ट है। यदि स्रोत तथा परावर्तक सतह की दूरी स्थिर रहे, उसको नहीं बदल रहे, तो किस दिन ज्यादा सुनाई देगी भाई? तापमान अधिक रहेगी तब कि तापमान कम रहेगा तब? तो भाई इसका आंसर क्या है? जब तापमान अधिक रहेगा तब। ठीक है, बढ़ते हैं हम अपने अगले प्रश्न की ओर। ध्वनि तरंगों के परावर्तन के दो व्यवहारिक उपयोग लिखिए। भाई परावर्तन का क्या उपयोग था? ये जो परावर्तन था इसके क्या उपयोग था? तो एक तो स्टेथोस्कोप है ना, जो डॉक्टर्स यूज करते हैं। दूसरा इसका क्या उपयोग है भाई? तो दूसरा उपयोग इसका था कि भाई जो हॉर्न बनाते हैं उसमें, है ना, सहनाई जो बनता है उसमें, तो बहुत सारे प्रयोग है ना, सहनाई हो गया, हॉर्न हो गया, इन सभी में ध्वनि के परावर्तन का उपयोग करते हैं हम, इसके परावर्तन का उपयोग हम इनमें करते हैं। अच्छा, आगे बढ़ जाता हूं मैं अपने अगले प्रश्न पे। तो अगला प्रश्न है हमारा, 500 मीटर ऊंची किसी मीनार की चोटी से एक पत्थर मीनार के आधार पर स्थित पानी के तालाब में गिराया जाता है, तो पानी में इसके गिरने की ध्वनि चोटी पर कब सुनाई देगी? तो भाई इसके लिए अब क्या करना पड़ेगा, तो पहले तो चोटी पर सुनाई देने के लिए आप ऐसा समझिए कि हमने एक ये ऐसा है ना, ये एक हमने ये मीनार बना दिया, ठीक है, ये मीनार, और यहाँ पर ये है पूरा तालाब है ना, ये पूरा पानी भरा हुआ भाई। तो इस मीनार से इस मीनार से क्या किया, एक पत्थर को गिराया, मतलब इस हाइट से एक पत्थर को यहाँ गिराया, तो आकर के डिप होगी, फिर यहां से ध्वनि जो है ये प्रोड्यूस होकर के ऊपर जाएगी भाई, सुनाई देगी। तो मतलब क्या होगा, हमारे पास इसमें दो तरीके के टाइम्स कैलकुलेट करने पड़ेंगे। पहले तो चोटी से ये जब नीचे आएगा तो इसको कह लेते तो T1, और जब यहां से वेव जो ध्वनि जो प्रोड्यूस होगी इसको ऊपर जाना पड़ेगा, तो इसके जाने में लग गया भाई T2। तो मुझे क्या निकालना है, कुल समय, मतलब T1 plus T2 है ना, ये निकालना। मतलब पहले तो भाई पत्थर क्या होगा, छोड़ेंगे और आवाज नहीं आ जाएगी, छोड़ेंगे तो पहले पत्थर गति करेगा और वो आकर के तालाब में गिरेगा, तो गति करके आएगा वो टाइम भी तो इंक्लूड होगा ना, बोला ना चोटी पर कितने देर के बाद देगी, तो भाई चोटी पर से छोड़ा तो लगा हुआ समय कब, पत्थर को पानी में गिरने का, और गिरने के बाद जो ध्वनि प्रोड्यूस हुई उसको ऊपर तक आने में लगने वाला समय, तो दोनों को कैलकुलेट करते हैं। तो चलिए एक एक करके दोनों कर लेते हैं भाई। तो सबसे फर्स्ट आपको दिया है हाइट, आपको दे दिया यहां पर 500 मीटर। अच्छा, और क्या गिवन है भाई, एक पत्थर आधार पर गिराया जाता है। चलिए जी गिवन है मेरा 10 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, और चाल वेग दिया है किसका, जो ध्वनि चल रही है उसका 340। अच्छा देखिए घबराइएगा नहीं, यहां पे 340 कह दिया, कहीं पे 344 आ रहा है, कहीं पे 346, तो एक औसत है भाई, ये एवरेज है। अच्छा तो क्या करें, तो सबसे पहले तो निकाल लेते हैं कि पत्थर जो नीचे गिरा उसका क्या हुआ। तो पत्थर जो नीचे गिरा, ये वेग है भाई, इससे कंफ्यूज नहीं होंगे, ये किसका है, ये ध्वनि का। अब पत्थर के लिए निकालते हो तो पत्थर के लिए प्रारंभिक वेग क्या होगा, जीरो, है ना। ये क्या है, पत्थर का, पत्थर का प्रारंभिक वेग, ये है पत्थर का प्रारंभिक वेग। अब पत्थर का प्रारंभिक वेग जो हो चुका है वो जीरो हो चुका है, है ना। हाइट दिया है, टाइम निकाला, तो कौन सा फॉर्मूला निकाला भाई, भाई वी की बात करी नहीं है, फाइनल वेलोसिटी पत्थर की बात नहीं करी, तो कौन सा फॉर्मूला लगाए, तो हमको पता है सेकेंड इक्वेशन। कौन सा इक्वेशन, सेकेंड। सेकेंड इक्वेशन क्या कहती है भाई, तो सेकेंड इक्वेशन हमारी कहती है S इक्वल्स टू, मतलब h लिख लेता हूं उसकी जगह, U T one plus half A T square, तो यहां पे क्या हो जाएगा, जी टी वन का स्क्वायर, है ना, S equals to U T plus half A T square, उसी फॉर्मूले से, ठीक। तो h कितना है भाई, h दे दिया 500, u कितना, तो ये पूरा हो गया जीरो, हाफ ऑफ g मतलब 10, और T1 का स्क्वायर तो निकालना ही है, इसको आप काटेंगे तो कितना आएगा 5, मतलब ये निकल गया मेरा T1 का स्क्वायर इज इक्वल्स टू 500 बटे पांच, काट दीजिए 100, अर्थात T1 बराबर अंडर रूट ऑफ 100, मतलब कितना आ गया भाई 10, यानी मेरे को मिल गया T1 बराबर 10 सेकेंड। ये हो गई मेरी T1 निकल गई। अच्छा T1 निकल गई तो अब निकालना है भाई T2। T2 मतलब क्या, यहां से जो चल के गया ध्वनि ऊपर उसमें कितना समय लगेगा। तो इसका वेग दिया है और डिस्टेंस पता है, तो आपको पता है वेग बराबर क्या होता है भाई, विस्थापन, वेग बराबर विस्थापन बटा समय। तो क्या करेंगे भाई, तो हमको निकालना है क्या, समय। तो समय बराबर क्या हो जाएगा भाई, समय बराबर हो जाएगा विस्थापन बटा वेग। अब चलिए निकाल लेते हैं। तो t is equals to विस्थापन कितना, सॉरी T2 लिखा है ना, तो T2 लिख लेते हैं। विस्थापन कितना, तो विस्थापन है 500 है ना, और वेग कितना है, तो वेग है 340। काट दीजिए एक जीरो से जीरो और पचपन बटा चौंतीस करेंगे तो ये आ जाएगा मेरा 1.47। अब मुझे क्या निकालने बोला था, तो बोलता T1 plus T2, तो भैया आ गया ना T1 plus T2। T1 मतलब पत्थर को नीचे आने में लगा समय और T2 मतलब ध्वनि को जाने में लगा समय। पत्थर को आने में लगा था 10 सेकेंड और ध्वनि को आने में लगा कितना 1.47। तो ये कितना होगा टोटल, तो टोटल हो गया 11.47 सेकेंड। तो भाई पत्थर छोड़ने के 11.47 सेकेंड के बाद आपको चोटी पर ध्वनि सुनाई दे जाएगी। क्लियर है क्या, ध्वनि कब सुनाई दे जाएगी, 11.47 सेकेंड के बाद। ठीक है, तो चलिए आप इसका स्क्रीनशॉट रखें, बढ़ते हैं अपन अगले प्रश्न की तरफ। एक ध्वनि तरंग है ना 339 मीटर पर सेकेंड की चाल से, देखिए अब अभी 340 की बात करें 339 तक आ गए, की चाल से चलती है। यदि इसकी तरंग दैर्ध्य 1.5 सेंटीमीटर हो तो तरंग की आवृत्ति कितनी होगी, क्या ये श्रव्य तरंग होगी? तो चलिए सबसे पहले तो डाटा कैलकुलेट करते हैं। भाई ये क्या डेटा है यहाँ पे, तो पहली तो तरंग है ना चाल दी है, मतलब वेलोसिटी, वेग दे दी तीन सौ उनचालीस मीटर प्रति सेकंड। कैसे पता चलता भाई, यूनिट से। अब दे दिया तरंग दैर्ध्य, तरंग दैर्ध्य मतलब आपको दे दिया लैम्डा, लैम्डा कितना 1.5 सेंटीमीटर। अब भाई ये तो स्टैंडर्ड यूनिट में नहीं है ना, इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा स्टैंडर्ड में। तो चलिए ना कर दीजिए, कितना हो जाएगा 1.5 अपॉन 1000 कितना, तो भैया दो जीरो इधर आ गया है ना, तो कितना हो जाएगा भाई जीरो दशमलव जीरो दशमलव, अच्छा सॉरी ये एक हजार से क्यों करेंगे भाई, मीटर में ही तो करना है, है ना, अपन 100 है ना, तो ये कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट, ठीक है zero one five, zero point zero one five है ना, ये मीटर में कन्वर्ट करना है तो जीरो पॉइंट जीरो वन फाइव आ गया। अच्छा ठीक है, ये आ गया। अब क्या करना है भाई, आपको निकालने के लिए कह रहा है कि आवृत्ति न्यू बता दीजिए। क्या बताना है आपको, न्यू। तो न्यू कैसे निकलेगा, तो न्यू निकालने का तरीका था भाई कि हमारे पास एक फॉर्मूला था, क्या? V equals to nu lambda. ये था वेग बराबर, वेग बराबर आवृत्ति इंटू तरंग दैर्ध्य। तो मुझे यहां पे न्यू निक, न्यू निकालना है, तो न्यू इक्वल्स टू क्या हो जाएगा भाई, v अपॉन लैम्डा। अच्छा वैल्यू दी हुई है, सब दी है, 339 अपॉन जीरो दशमलव जीरो एक पांच। इससे इसको कर देते हैं हम क्या, डिवाइड। तो डिवाइड कर देंगे तो ये निकल जाएगा बाईस हजार छह सौ, बाईस हजार छह सौ हर्ट्ज। कितना आ जाएगा, बाईस हजार छह सौ। इससे इसको विभाजित किया। अब आप बताइए क्या ये श्रव्य है? तो भाई श्रव्य का रेंज क्या होता है? तो श्रव्य की रेंज होती है 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक। सिर्फ इतना ही हम सुन सकते हैं, ना तो इससे ज्यादा और ना ही इससे कम, है ना। उससे ज्यादा होगी वो अल्ट्रासाउंड हो जाएगी भाई। तो ये जो है ये क्या है? तो भाई ये कहूंगा कि ये जो है ये एक अल्ट्रासाउंड है। ये कैसा साउंड है? ये एक अल्ट्रासाउंड है, पराध्वनि है। तो ये श्रव्य होगी तो लिखेंगे नहीं, ये श्रव्य नहीं है भाई, ये सुनाई नहीं देगी, ज्यादा है ना देखिए, ठीक है। तो ये श्रव्य नहीं है, बीस हजार से ज्यादा है तो ये श्रव्य नहीं है, ठीक। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। आसान है ना भाई इसके सारे प्रश्न, बहुत ही आसान आसान से हैं, बस छोटे छोटे से तो कैलकुलेशन है। अब बारी आती है अनुरणन क्या है। अनुरणन को आप ऐसा समझ सकते हैं रिवाइब्रेशन। इसका क्या मतलब समझ सकते हैं, रिवाइब्रेशन। वाइब्रेशन मतलब कंपन। रिवाइब्रेशन क्या होता है? तो रिवाइब्रेशन को आप ऐसा समझ सकते हैं जैसे आपने देखा है जो आपके आ, कमरे होते हैं जब खाली होंगे, मतलब उसमें कुछ सामान नहीं रखा, बिल्कुल नया कमरा, जब कभी लाइक पेंट वेंट करने के लिए जब कमरा खाली करते हैं, जब हम बोलते हैं तो कुछ आवाज गूंजती सी महसूस होती है, ऐसा लगता है कि मतलब क्लियरली नहीं सुन पा रहे, साफ सुथरा हम उस आवाज को सुन नहीं पा रहे, होता है ऐसा। या फिर अगर मैं कहूं कि एक बड़ा सा हॉल हो उसमें आप बोलो तो कुछ आवाज गूंजती हुई रहती है, उसी को कहते हैं हम क्या, रिवाइब्रेशन। क्या कहते हैं उसको, रिवाइब्रेशन, अनुरणन, ठीक है, इसी को कहते हैं अनुरणन। अच्छा तो भाई इसको कम कैसे किया जा सकता है, कम कैसे करेंगे? तो भाई क्या करते हैं, आपने जैसे देखा होगा आपके स्कूल के ऑडिटोरियम में, या फिर अपन बात करते हैं सिनेमा घरों में बात कर लेते हैं ना, मल्टीप्लेक्सेस में अगर अपन बात करते हैं तो मल्टीप्लेक्सेस में आपने देखा है कि जो मैटिंग कर दी जाती है, पहले फुर्सत में क्या करते हैं भैया, नीचे मैटिंग करते हैं। नीचे मैटिंग करने का सिर्फ एक यही शौक नहीं है कि भाई मैटिंग करने से क्या होगा कि आप जब कभी भी उसमें एंटर करेंगे तो आपको अच्छा फील होगा, नहीं भैया, इसका दूसरा भी तरीका है। ये क्या करता है, जब मैटिंग करेंगे मतलब कपड़े लगा देंगे, आप क्या कहते हैं पूरी जो दीवार होती है उन दीवारों के ऊपर भी कपड़े कस देते हैं, है ना, मोटे गत्ते कस देते हैं, थर्माकोल की सीट कस दी जाती है दीवारों के ऊपर भी, है ना, नीचे फ्लोरिंग्स पे भी। इससे क्या होता है कि जब साउंड, जैसे मान लीजिए एक कमरा हो गया, यहां से जब वॉइस यहां से क्रिएट हुई तो ये जाएगी, टकराएगी और वापस आएगी, क्योंकि ये क्या परावर्तित तो होती ही है। लेकिन अगर यहां पर थर्मोकोल की सीट कस दी तो ये जाएगी तो, लेकिन अब ये वापस नहीं आएगी, वो वहीं जाकर के अवशोषित हो गई। तो अवशोषित होने से क्या होता है, वॉइस क्लियरली सुनाई देती है, मतलब उसका रिवाइब्रेशन नहीं हुआ, गया टकरा के वापस नहीं आया, ठीक है। तो इसीलिए क्या करते हैं भाई, जैसे हॉल्स, ऑडिटोरियम्स या बड़ी जगह जहां पे लाउड स्पीकर्स चलाने होते हैं, वहां पे इस तरीके के दीवारों पर चिपका दी जाती है, पैकिंग्स कर दी जाती है, जिससे क्या हो जाए कि साउंड जाए तो, जैसे फ्लोरिंग्स मैटिंग्स में क्या हुआ था भाई, वो टाइल्स अच्छे नहीं लगते थे क्या उनको, उसमें क्यों किया, क्योंकि उसके ऊपर जब जाएगा साउंड वेव तो वो टकरा करके परावर्तित ना हो जाए, वहीं अवशोषित हो जाए। अवशोषित हो जाएगा तो जो एक बार गई वेव आपने सुन ली और वो, वो जाके वैनिश हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। दोबारा दोबारा अगर आएगी तो क्या होने लगेगा, उसमें अनुरणन होगा, वाइब्रेशंस जो रीवाइब्रेशंस होंगे वो आपको क्लियरली सुनने नहीं देंगे, अगले आने वाले साउंड वेव्स को आपको क्लियरली सुनने नहीं देंगे, इसलिए ऐसा काम करते हैं, है ना। जैसे जो मल्टीप्लेक्सेस की बात कर रहा था, मल्टीप्लेक्सेस में आपने देखा है दरवाजे पर भी पूरा पैकिंग्स होता है, जैसे ही अंदर जाते हैं एक अलग तरीके की शांति सी महसूस होती है। भले वो मल्टीप्लेक्स में आवाज आती है वो स्पीकर्स की, लेकिन लोगों की बातचीत करने की आवाज आपको इतनी तेज आती है क्या? अगर वही खाली कमरा होता, इन द सेंस कि उसके बाउंड्रीज पे ऐसा कुछ नहीं लगाए होते, तो वो आवाज गूंजती रहती उसी में, आपको नहीं समझ में आता, है ना। तो अनुरणन का मतलब ऐसा समझता है गूंजना, आवाज जो गूंजती है हम उसी की बात कर रहे हैं, रिवाइब्रेशन की बात कर रहे हैं, ठीक है। चलिए, कम करने का तरीका भी आपको सिखा दिया कि आपको दीवारों उन पर थर्माकोल की सीट्स या मोटे गद्दे इस तरीके की चीजें लगाते हैं जिससे कि वो रिफ्लेक्शंस रुक जाए। चलिए, ध्वनि की प्रबलता से क्या अभिप्राय है, इन किन कारणों पर निर्भर करती है। देखिए, ध्वनि की प्रबलता का मतलब ऐसा समझ सकते हैं, ये हमारे कानों के ऊपर बेस्ड है भाई। हमारे कान जो सेंस करते हैं, मतलब हमारी संवेदनशीलता, मतलब इसको आप कह सकते हैं कानों की कर्ण संवेदनशीलता। ये किसके ऊपर है? कर्ण संवेदनशीलता, कर्ण संवेदनशीलता पर आधारित है भाई, ठीक है। किन कारकों पर निर्भर करती है? तो भाई किन कारकों की अगर बात करें तो उच्च तारत्व की है, है ना, किसके ऊपर? उच्च तारत्व या निम्न तारत्व की है। या फिर मैं बात करूं और इनके कारक की, तो मैं सबसे बेहतर तो समझ में आता है आयाम, एम्पलीट्यूड। भाई देखिए, ये एक आप भेज रहे हैं, ये एक होगी हाई एम्पलीट्यूड, और यही एक साउंड आ रही है ऐसा लो एम्पलीट्यूड, है ना। और कैसा भाई, इसकी वजह से तो हम कह पाते हैं कि कुछ मृदु ध्वनि है, कुछ बहुत तेज तीखी आवाज है, है ना। तो ये आयामों के ऊपर ही, ठीक है। जैसे क्या होता है, बांसुरी से जो आवाज आती है या हारमोनियम से जो आवाज आता है, वो एक मृदु ध्वनि आती है। मृदु ध्वनि मतलब बिल्कुल एक वाइब्रेशन चला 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 आ रहा है, स्मूथ, और वहीं उठाए और ड्रम या डम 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 तेजी से, तो भाई उससे अलग आयाम प्रोड्यूस होगा। अगर बांसुरी की बात करें उससे अलग आयाम प्रोड्यूस होगा। तो मतलब इसकी प्रबलता जो है वो डिपेंड करती है कि इसमें आयाम पे, उसके तारत्व पे, किस पे, उसके तारत्व पे, है ना, इस पे निर्भर करती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न कहता है, चमगादड़ अपना शिकार पकड़ने के लिए पराध्वनि का उपयोग किस प्रकार करता है, वर्णन कीजिए। चमगादड़ का अभी हम लोगों ने जैसा अभी चैप्टर के अंदर भी समझा है ना, क्या कहते हैं चमगादड़ कि मान लीजिए चमगादड़ ये पॉइंट ए पर है, चमगादड़ ये क्या करेगी, ये एक वेव प्रोड्यूस किया और मान लेते हैं यहां कहीं पे पॉइंट बी पे कोई इंसेक्ट, कोई कीड़ा है जिसको उसको खाना है मान लो, तो ये क्या करेगा, यहां से वापस ऐसा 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 ये वेव्स चल करके वापस आ गया। ठीक है, क्या होगा, ये वेव्स चल करके वापस आ गए। ठीक, तो ये वेव्स चल के वापस जब आ गए तो इससे इसने कैलकुलेट किया, इसको चमगादड़ को पता है कि ये वी वेग से इसने तो भेजा था तरंग को, ठीक है, और वापस आने में लगा हुआ क्या निकल लेगा, टाइम, तो टाइम मिल गया और वेग का वेग पता है, तो वेग जो गया और जो आया, तो इसमें कितना भाई, एक बार ये डी डिस्टेंस तय हुई, एक बार वापस आई तो डी डिस्टेंस तय हुई, है ना। तो टोटल टू डी डिस्टेंस तय करने में लगा हुआ जो होगा क्या समय टी, इसी को हम क्या कह लेंगे, वेग वी। ठीक है, two D upon T is equals to वेग वी। इसी तरीके से वो क्या करता है, पराध्वनि का इस्तेमाल करता है। क्योंकि पराध्वनि जो अल्ट्रासाउंड होता है वो किसी भी चीज से टकराने के बाद रिफ्लेक्ट बैक हो जाता है, भाई वापस आ जाता है, वो रिफ्लेक्ट होगा ही होगा, उसको आर पार नहीं चला जाएगा, है ना। तो इसीलिए क्या कहता है भाई चमगादड़ क्या कहता है, अपना शिकार पकड़ने के लिए पराध्वनि का उपयोग करता है। और किस प्रकार हो रही है, तो ये रहा उसका एक्सप्लेनेशन कि भैया ये गया, टकराया और वापस आया। और आपको इसमें डिस्क्रिप्शन चाहिए तो आप थोड़ा सा वीडियो को पीछे करेंगे और जहां पे हमने इसको चैप्टर में समझा था वहां पर भी देख सकते हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम अपने अगले प्रश्न की तरफ और देखते हैं कि अब हमारे पास क्या है। तो अब हमारे पास आता है कि वस्तुओं को साफ करने के लिए पराध्वनि का उपयोग कैसे करते हैं। भाई हमने ये भी तो बोला था पराध्वनि जो अल्ट्रासाउंड है इसके जो यूसेस है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है, यूसेस इसके बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कैसे इंपॉर्टेंट है भैया यूसेस? तो यूसेस के इंपॉर्टेंस को आप ऐसा समझ सकते हैं कि जैसे हमने सोनार की बात करी थी, हमने बात किया अभी जैसे चमगादड़ है ना, फिर हमने बात करी अल्ट्रासाउंड, खुद इसी नाम से ही फेमस है अल्ट्रासाउंड की, मेडिकल्स में आ, हम इसको इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, इमेजिंग के लिए। यहां पर क्या है, वस्तुओं को साफ करने के लिए पराध्वनि का उपयोग कैसा करते हैं। भाई वस्तु साफ करने का मतलब होता है कोई ऐसी वस्तु हो, है ना, जो सर्पिलाकार हो। सर्पिलाकार मतलब चलिए बनाता हूं मैं, ऐसा हो भाई वस्तु, है ना, ऐसा वो जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है, हम अपन उसकी बात कर लेते हैं, ठीक। ये थोड़ा ज्यादा ही बड़ा हो गया, ये ऐसा जा रहा है, ये जा रहा है, ये जा रहा है, और ये ऐसा बन गया और ये ऐसा बन गया, ऐसा कोई इंस्ट्रूमेंट हो।
अब आप बताइए इसके अंदर कुछ स्केल्स फंस गया, कुछ कचरा फंस गया, तो उसको कैसे साफ करेंगे? भाई ऐसा तो है नहीं कि वायर डालेंगे और उसे साफ कर लेंगे। तो इसको साफ करने के लिए क्या किया जाता है, यहाँ पे अल्ट्रासाउंड्स प्रोड्यूस किए जाएंगे। तो वो अल्ट्रासाउंड क्या करता है, तो इनकी जो बाउंड्री है उसमें वाइब्रेशंस क्रिएट करेगा। वाइब्रेशन क्रिएट करेगा तो मान लीजिए कुछ स्केल, कुछ कचरा यहाँ पे फंसा हुआ है, स्केल इन द सेंस जैसे लग जाती है बहुत आ, सफेद सफेद कलर की, है ना, तो वो अगर यहाँ पे जमा है तो ये वाइब्रेशन से क्या करने लगेंगे, वाइब्रेशन प्रोड्यूस होगा तो ये अपनी सतह को छोड़ करके बाहर हटने लगेंगे, निकलने लगेंगे, ठीक है। अब अगर वो बाहर निकलने लगे तो क्या हो जाएगा भाई, उनको उठा करके बाद में इससे बाहर कर लिया जाएगा। मेन क्या था, इस सतह से छुड़ाए कैसे उसको, तो सतह से छुड़ाने के लिए ये हो जाता है। इसके अलावा क्या भाई, तो इसके अलावा जो इलेक्ट्रॉनिक्स पुर्जे होते हैं, है ना, जो इलेक्ट्रॉनिक्स पुर्जे होते हैं उनको भी साफ करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, इलेक्ट्रॉनिक्स पुर्जों के लिए भी, ठीक है। चलिए, तो ये होता है मेरा क्या भाई कि वस्तुओं को साफ करने के लिए, जो सर्पिलाकार हो जहां तक हम पहुंच नहीं सकते उनको साफ करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। अच्छा, इसका यूज है ना, जैसे स्टोन हो जाता है कई बार को, है ना, वो ऐसी जगह पे स्टोन हो गया मतलब बॉडी के अंदर, जिसको क्या कर सकते हैं, ऑपरेट नहीं कर पा रहे, या फिर ऑपरेट कर सकते हैं लेकिन वो काफी ज्यादा रिस्की पैटर्न हो जाता है ना, उसमें ब्लड बहुत ज्यादा रिलीज हो जाता है, आदमी कमजोर हो जाता है, या फिर उसको मतलब ठीक होने में ज्यादा समय लगेगा। तो एक अच्छी टेक्नोलॉजी आ गई जिसके तहत क्या करते हैं, अल्ट्रासाउंड्स क्रिएट करते हैं, उससे उसको तोड़ देते हैं, तोड़ करके छोटे छोटे टुकड़ों में कर करके उसको बाहर निकाल देते हैं, ठीक है। तो इनका इस्तेमाल मेडिकल्स में भी बहुत ज्यादा है। अच्छा, अब भाई सोनार की कार्यविधि तथा उसके उपयोग का वर्णन कीजिए। तो देखिए, इसका उपयोग तो आप समझ ही चुके हैं जैसा कि कि भाई सोनार क्या होता है, साउंड नेविगेशन सिस्टम है, है ना। तो ये क्या करता है भाई, ये जैसे यहां पे हमने एक शिप है, इस शिप के नीचे से एक वेव को हमने नीचे भेजा, जब वेव को नीचे भेजा तो इसने तय किया डी डिस्टेंस, टकरा करके वापस जाएगी, फिर से इसने किया डी डिस्टेंस, यानी कुल तय की गई दूरी कितनी है भैया इसके द्वारा टू डी, समय लगाया इसने टी, और वी इसका वेलोसिटी, इसका वेग होगा जिससे हमने तरंगों को नीचे की तरफ भेजा था। तो भाई यहां से क्या पता करना होता है, तो पहला तो हमको यह पता करना है ये डी, तो कैसे पता करेंगे, तो देखिए ये वेग है ना, इसका सिद्धांत हो जाएगा, ये जो मैं लिख रहा हूं ये इसके सिद्धांत में आप लिखेंगे, ठीक। तो वेग बराबर क्या होता है भाई, तो वेग बराबर आप कहेंगे विस्थापन, विस्थापन बटा समय। तो भाई विस्थापन, वेग कितना v, विस्थापन कितना तो टू डी, जाने और आने में है ना, गया और आया, और जो समय लगा, ठीक है, समय कितना है भाई, तो समय हो गया हमारा टी। अब यहां से निकालना है आपको क्या, टी, तो टी आपको कैलकुलेट करनी है, टी आपको कैलकुलेट करनी है, या फिर आप कह लो डी कैलकुलेट करनी है। तो डी कैसे कैलकुलेट होगा, v into T upon D, है ना, या sorry v upon T, v into T upon two.
ये हो जाएगा हमारा फॉर्म कैलकुलेट करने के लिए। इससे क्या होगा भाई, तो इससे मेरे को मिल जाया करेगा कितना डिस्टेंस नीचे था, मतलब कितनी दूरी उसने नीचे की तरफ तय करी, यानी कितना ये जो था ये नीचे डेप्थ है, ठीक। अच्छा, सिर्फ इतना ही नहीं होता भाई, इससे ये भी पता चल जाता है कि ये जो डेप्थ में क्या है, क्या है मतलब नीचे कोई मटेरियल, मतलब कोई मेटेलिक चीज है क्या, कोई नॉन मेटेलिक चीज है क्या, नीचे कोई बर्फ है या फिर नीचे ऐसा कोई जलीय जीव है, उन सभी के बारे में पता चल जाता है, क्योंकि ये जो वेव है यहां से रिलीज होती है और वापस से ये वेव गेन होती है, तो दोनों के अंतर को एनालिसिस करते हैं कि भैया कैसी वेव भेजी थी, कैसी वेव वापस आ रही है, तो दोनों के अंतर को एनालिसिस किया जाता है, तो उसी अंतर के बेसिस पर हम पता कर पाते हैं। तो ये इसका हो जाएगा सिद्धांत। कार्यविधि में हो जाएगा कि भाई यहां से एक वेव भेजा, टकरा करके वापस लौटा और दोनों के समयों का पाठ्यांक नोट कर लेते हैं, और वेव की एम्पलीट्यूड, उसका आयाम, उसकी फ्रीक्वेंसी, इन सभी को भी नोट कर लिया जाता है और उसके बेसिस पे हम कैलकुलेट कर लेते हैं अपने जो भी कैलकुलेशंस बना रहे हो। मतलब मेरे को डेप्थ पता करनी है, मतलब शिप्स की डेप्थ कितनी है, मतलब सीज में उतना नीचे डेप्थ कितना है ये पता करना है, हमको ये पता करना है कि नीचे किस तरीके का मटेरियल है, ये भी पता हम कर सकते हैं। तो ये होता है इसका क्या कार्यविधि। अब उपयोग क्या है, तो उपयोग तो भैया इसको शिप्स में यूज कर रहे हैं डेप्थ पता करने के लिए, ठीक है। इसके बारे में और विस्तृत वर्णन की अगर बात करते हैं तो Video को पीछे करके देख सकते हैं जो हम लोगों ने चैप्टर के अंदर समझा, क्योंकि ये दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, है ना, ये लॉन्ग आंसर टाइप है, ठीक। चलिए बढ़ जाता हूं मैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। एक पनडुब्बी पर लगी एक सोनार युक्ति संकेत भेजती है और उसकी प्रतिध्वनि पांच सेकंड पश्चात ग्रहण करती है। यदि पनडुब्बी से वस्तु की दूरी 36-25 मीटर है तो ध्वनि की चाल की गणना कीजिए। भाई देखिए ये रही पनडुब्बी, पनडुब्बी समझते हैं ना, ये वैसे शिप है, ये पनडुब्बी नहीं है। पनडुब्बी क्या होती है? पनडुब्बी नाम से क्लियर है, पानी में जो डूब के चलेगी। पनडुब्बी क्यों बनाया भैया? पनडुब्बी आखिर आखिर उसकी आवश्यकता क्या पड़ी, क्या करते क्या है इसे? तो एक चीज है, जो शिप्स होती है बड़ी होती है, दूर से दिख जाती है, है ना, दूर से दिख जाती है क्यों? क्योंकि ये पानी के ऊपर चलेगी। अब बहुत सारे ऐसे भी काम होते हैं, मतलब डिफेंस की बात करते हैं, अगर नेशनल सिक्योरिटीज की अगर हम बात करें, जो हम राष्ट्रीय सुरक्षा की बात कर रहे हैं, तो ये सुरक्षा के लिए, सुरक्षा के दृष्टिकोण से जो हमारे जल सेना है, हमारी क्या अदर कंट्रीज की भी जो जल सेना है वो पनडुब्बियों का प्रयोग करती है। सिर्फ इसी के लिए नहीं, और भी पनडुब्बी का प्रयोग है। जैसे मान लीजिए मुझे नीचे जाकर के जो नीचे सतह पे जाकर के मुझे कुछ रिसर्च फॉर्म करना है, कुछ मुझे जानकारियां जुटानी है, तो मैं आखिर नीचे कैसे जाऊं? शिप तो ऊपर ही रहेगा भाई, शिप नीचे नहीं जाएगा, है ना, तो शिप तो ऊपर है।
ठीक है, नीचे जाएगा तो टाइटैनिक हो जाएगा, तो भाई इसको नीचे ले नहीं जाएंगे, तो भाई क्या करेंगे, पनडुब्बी, पानी में डूबने वाला। अब इसको जैसे हम डिफेंस में किस प्रकार से यूज करें, तो डिफेंस में भाई ये सभी लोगों को नहीं दिख सकता, तो कुछ स्पेशल रडार्स होते हैं जो कंट्रीज यूज करती है, कोई घुसे नहीं उसके अंदर। फिर भी बहुत सारी टेक्नोलॉजीज आज की डेट में विकसित हो चुकी है जो कि रडार के पकड़ में, तो नॉर्मल रडार्स के पकड़ में नहीं आती हैं, और बहुत सारी खुफिया जानकारियां जुटा सकते हैं इसके जरिए। सिर्फ यही नहीं, जैसा मैंने कहा कि नीचे जाकर के हम कुछ एनालिसिस करना चाहते हैं, हम कुछ जानकारियां जुटाना चाहते हैं कि भाई समुद्र के भीतर किस प्रकार की चीजें हैं, तो इसकी भी जानकारी हम जुटा सकते हैं इसके जरिए। खैर, तो ये करता क्या भाई, तो इसको तो बहुत आवश्यक है ना कि नीचे कितना डेप्थ है पता हो, है ना, इसको डेप्थ की बहुत ज्यादा जरूरत है। सामने कोई ऑब्जेक्ट आ रहा है वो कहां है, कितनी दूरी पे कोई दूसरा ऑब्जेक्ट है, इसका भी पता होना है, क्योंकि वो तो नीचे ही नीचे चल रहा है भाई, मतलब नीचे ऊपर दाएं बाएं हर दिशा में इसको पता करना होगा कि भाई कोई दूसरा ऑब्जेक्ट तो नहीं आ रहा, कोई ऐसी चीज तो नहीं आ रही जिसे टकराने के लिए जा रहे, तो इस वजह से इसको यूज करते हैं। तो चलिए यहां पे जो जो दिया है उसकी बात कर लेते हैं। यहां पे प्रतिध्वनि पांच सेकंड पश्चात ग्रहण करती है, मतलब जो गया और वापस आया, जाने और वापस आने में लगा हुआ समय, that is T given है पांच सेकंड। अच्छा, यदि पनडुब्बी से वस्तु की दूरी, पनडुब्बी से वस्तु की दूरी जो डिस्टेंस है, है ना, वह 3625 है, तो ध्वनि की चाल मतलब आपको वेलोसिटी निकालना है। ये तो बड़ा सिंपल सी बात होगी ना भाई, वेलोसिटी is equals to क्या होता है भाई, वेग बराबर विस्थापन बटा समय, वेग बराबर विस्थापन बटा समय। अच्छा, तो वेग बराबर विस्थापन बटा समय हो गया, लेकिन यहां पर जो दिया गया है डिस्टेंस, है ना, ये डिस्टेंस सिर्फ एक तरफ का है, मतलब यहां से यहां तक जाकर के यहां तक पहुंचने का सिर्फ यही दिया हुआ है। तो वापस जाने के लिए भी तो चाहिए ना भाई, क्योंकि ये जो टाइम है ये तो जाके आने का है। या तो इसको टी बाई टू कर दीजिए, क्या कर दूं, या तो इसको टी बाई टू कर दूं, या मतलब ये लिख लूं d upon T upon two. क्यों किया, क्योंकि ये कुल समय है जाने और वापस आने में, तो मुझे तो एक ही तरफ का सिर्फ और सिर्फ चाहिए। तो ये टी कहां चला जाएगा, ऊपर, तो ये कितना हो जाएगा भाई, ये टू डी अपॉन टी, क्या हो जाएगा, टू डी अपॉन टी। तो क्या हो जाएगा फाइनली, तो टू डी अपॉन टी अगर आप कर लेते हैं तो आपको यहां पे मिल जाएगा टू इंटू छत्तीस पच्चीस अपॉन पांच। ये तो बड़ा सिंपल सा हो गया भाई, छत्तीस पच्चीस को इसको काट दीजिए तो ये कितना हो जाएगा, पांच से काटिए तो सात पैंतीस, एक बारह हो जाएगा, दो बार में कट जाएगा, दो बार में आ, अगर पांच से काटते हैं दस तो दो बचा, दो बचा यानी पच्चीस, पांच, है ना, सात सौ पच्चीस, सात सौ पच्चीस मतलब सात सौ पच्चीस गुणे दो यानी चौदह सौ पचास, चौदह सौ पचास क्या भाई चाल, तो मतलब चौदह सौ पचास मीटर प्रति सेकंड। कोई दिक्कत है क्या? ये बहुत सिंपल था, सिर्फ यहां पे एक ट्विस्ट था, ये वाला, ये टी बाई टू वाला, है ना, कैसा टी बाई टू, ठीक है। या तो डिस्टेंस को डबल ऐसे फॉर्मूले में कई बार को ऐसा भी टू डी से के नाम से भी याद रख लेते हैं, तो फॉर्मूले ऐसे याद हो जाता है टू डी अपॉन टी, है ना, या फिर कहें D upon T by two, ठीक। चलिए बढ़ते हैं हम अपने अगले प्रश्न की तरफ।
अगला प्रश्न नंबर 21, किसी धातु के ब्लॉक में दोषों का पता लगाने के लिए पराध्वनि का उपयोग कैसे किया जाता है, वर्णन कीजिए। तो देखिए इसको अभी उधर पहले भी आपको डिस्कशन किया, अभी फिर से मैं डिस्कस कर लेता हूं। मान लीजिए एक लोहे का इतना बड़ा सा ब्लॉक एक इंडस्ट्री में तैयार हुआ। अब भाई सांचे में इसको भर करके बनाया था, किसी कारणवश मान लीजिए कोई बबल हो गया या किसी भी कारणवश बीच में खाली जगह बन गया, है ना, खाली जगह बन गया तो कैसे पता चलेगा? तो इधर एक संसूचक बना दिया। संसूचक मतलब क्या, जहां पे मैं यहां से सोर्स से एक, एक ऐसा वेव, एक अल्ट्रासाउंड, ये कौन सा होता है भाई, अल्ट्रासाउंड। मैंने यहां से एक अल्ट्रासाउंड इधर पास किया तो ये अल्ट्रासाउंड इधर तो गया, ठीक। अब क्या होता है कि मान लीजिए यहां पे इतना सा गैप है, है ना, तो अब भेजता हूं मैं अल्ट्रासाउंड। अब आप बताइएगा भाई अल्ट्रासाउंड है, साउंड को अगर मीडियम मिलेगा तो चलेगा ना। ये कैसा हो गया, ये जो, जो बीच में होल बनाया मैंने, ये खाली जगह है, यहां पे कुछ भी नहीं है, वायु भी नहीं है। तो भैया यहां पे क्या हो जाएगा, यहां से जो भी ये अल्ट्रासाउंड जाएगी ये आगे नहीं जा पाएगी, यहीं से रुक जाएगी, मतलब ये संसूचक पे यहां पे कुछ भी नहीं प्राप्त होगा। फिर एक नीचे से भेजा तो ये भैया प्राप्त हो गया। मतलब क्या समझ में आया कि बीच में यहां पे भेजा था चार, यहां पे प्राप्त हुई दो, तो यहां पे हाइट को वेरी करा करके, हाइट का वेरिएशंस करा करके पता कर लेते हैं कि कितनी दूरी में है ये ब्लॉक। सिर्फ यहीं से नहीं, फिर क्या करेंगे, फिर इधर साइड से भी भेजेंगे। अच्छा ये पूरा अरेंजमेंट खत्म होने के बाद, ये अरेंजमेंट इधर से खत्म कर दिया, अब दूसरा अरेंजमेंट बनाते हैं। तो दूसरा अरेंजमेंट के लिए मैं इसको साइड में बनाता हूं। भाई दूसरे अरेंजमेंट में क्या किया, वही वाला ब्लॉक है, नीचे से ऊपर की तरफ भेजना ऐसा शुरू कर दिया, यहां पर भी संसूचक बनाया तो पता चला कि भैया इसकी विड्थ भी निकल गई और इधर से किया तो इसकी लेंथ भी निकल गई। मतलब दोनों चीजें कैलकुलेट हो जाए कि कहां पर है, कितनी दूरी पर और किस तरीके की दिक्कत इसके अंदर है। ठीक है, ये अल्टीमेटली क्या होगा, यहां से एक्स एक्सिस और वहां से वाई एक्सिस, मतलब दोनों के कोऑर्डिनेट्स मिल गए ना, कोऑर्डिनेट्स दोनों के मिल जाएंगे तो हम इस ब्लॉक के अंदर बिना पहुंचे ही पता लगा सकते हैं कि भैया यहां पे ब्लॉकेज है। ठीक है, इससे पता क्या चल गया कि भैया यहां पर ब्लॉकेज है। तो बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। मनुष्य का कान किस प्रकार का कार्य करता है, विवेचना कीजिए। तो भाई मनुष्य का जो कान है, है ना, ये स्ट्रक्चर जो होता है, जो कि अभी जस्ट डिस्कस करके आ रहे हैं, फिर भी मैं एक बार फिर से आपके लिए एक्सप्लेन कर देता हूं क्या है भाई। तो ये होता है हमारा अग्रभाग, अग्रकर्ण कहते हैं। यहां से ये जो है ये क्या होता है भाई, ये जो मध्य भाग होता है, और ये जो हमारा होता है ये अंतः भाग होता है। मतलब क्या कहते हैं इसको, अग्रकर्ण कह सकते हैं, इसको कहते हैं क्या, मध्यकर्ण। अच्छा, और इसको क्या कहेंगे, तो इसको कहेंगे अंतःकर्ण। अंतःकर्ण मतलब अंदर। अब क्या क्या चीजें हो रही है, तो देखिए इधर कहीं से भी साउंड आए, कहीं से भी साउंड वेव्स आए, ये कहीं से भी आए, इन सबका काम, ये जो कान के जो स्ट्रक्चर बना है ना, इसका मुख्य काम क्या है भाई, ये पूरे वेव्स को रिफ्लेक्ट करना। और ये सभी रिफ्लेक्शंस कहां जाएंगी, तो इन सभी का रिफ्लेक्शन ऐसा होता है कि ये केंद्र पे जाके मिलेंगे। मतलब केंद्र कहने का मतलब ये पाइप के अंदर भेजने का काम करती है। ये होता है ईयर ड्रम, ये क्या है? ईयर ड्रम। ड्रम मतलब पीछे अंदर एक ऐसा पाइप जैसा स्ट्रक्चर हो गया, ये पाइप जैसा स्ट्रक्चर। अब क्या होगा भाई, तो यहाँ पर जो वेव्स हैं, है ना, ये जो वेव्स है यहाँ पे, ये ऐसा यहाँ से ये वेव्स आकर के यहाँ पहुँची। अब क्या होगा, तो ये इसको कहते हैं हम कान का, जो इसको कहते हैं कान का पर्दा। अब इसमें क्या होगा, ये जैसे जैसे ये वेव आएगी ये लचीला होता है, ये ऐसे ऐसे ये लचीला होता है। ये लचीलापन क्या होगा, जो वेव आएगी वैसे वैसे ये ऐसा ऐसा फ्लक्चुएट होगा। अब इसकी वजह से क्या होगा, तो यहाँ पर लगा हुआ एक हैमर, ये एक हड्डी, एक ये और एक ये, तीन तीन पार्ट्स होते हैं। ये तीनों पार्ट्स का मुख्य काम क्या है भाई, कि जो यहाँ वाइब्रेशन आ रहा है ये उसको कैरी करेगा और ले जाकर के क्या करेगा, दूसरे को पार्ट करेगा, और दूसरा जाकर के यहाँ पर ये मेरे ये जो ये वाला हिस्सा जो है यहाँ पे, यहाँ पे ये कान के अंदर का हमारा वो भाग होता है जहाँ पर ये जो वाइब्रेशन है वो वाइब्रेशन फिर से रिप्रोड्यूस की जाती है। जो वाइब्रेशन आ रहा है, जैसे मतलब मैं बोल रहा हूं, मैं बोल रहा हूं एप्पल, ठीक है, ये मैं बोल रहा हूं एप्पल, तो मैंने एप्पल जो बोला तो जो वाइब्रेशन क्रिएट हुई वो वापस रिक्रिएशन से यहां पे की जाती है। तो रिक्रिएशन क्या करेगी, ये हमारा जो है ना, ये ही हमारा सुनने की जो कह सकते हैं सेंसिटिविटी जहां पे है, जो सुनने का आखिरी काम करता है वो ये है, ये सेंसिटिव है। मतलब ये जो वाइब्रेशन है उसको इसने सेंस किया और सेंस करने के बाद ये क्या दे देगा, इसे कहते हैं ऑडिएबल नर्व। क्या बोलते हैं इसको, ऑडिएबल नर्व। इसके बाद क्या होगा, ये ऑडिएबल नर्व को दे देगा। ऑडिएबल नर्व क्या करेगी, उस सिग्नल को ब्रेन तक पहुंचाएगी और ब्रेन उसको प्रोसेस करेगा। अगर ब्रेन ने ये चीज सुनी होगी तो वो प्रोसेस करेगा, है ना, नहीं तो फिर एज अ नॉइज ट्रीट करेगा। क्या करेगा भाई, एज अ नॉइज। जैसे किसी दूसरे चाइनीज लैंग्वेज में कोई बात कर रहा है भाई, हमें नहीं आती तो मेरे लिए तो नॉइज ही है, है ना। तो भाई नॉइज का मतलब क्या हो गया कि भाई जो यहां से जो चीज है, मतलब हमारा ब्रेन जो प्रोसेस नहीं कर पाया, दैट इज नॉइज, ठीक है। अच्छा, और इसके एक एक पार्ट के बारे में अगर देखना है तो थोड़ा सा वीडियो को पीछे करेंगे तो हमने अभी इसको किया हुआ है, ठीक है। ये सेशन वैसे ही बहुत ज्यादा ही लंबा अपन चलते जाते जा रहे हैं क्योंकि बहुत बड़ा चैप्टर है हमारा ये, इसमें बहुत सारे टॉपिक्स हमने देखा, तो थोड़ा सा वीडियो को पीछे करके आप इसका हर एक पार्ट को और देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम यहां पर खत्म करते हैं अपने इस चैप्टर को, और आप तब तक के लिए करेंगे इस चैप्टर को पूरी तरीके से रिवाइज फिर से जो नोट्स आपने बनाए अभी इस चैप्टर के पढ़ने के दौरान। मैंने बोला था कि ये चैप्टर पढ़ने से पहले कि भाई वहां पे एक शीट लेंगे और उसमें क्या करेंगे, जितने फॉर्मुलेशंस आ रहे हैं उसको लिखेंगे, जो ट्रिक्स मैंने बताया उसको भी अप्लाई करेंगे, और ऐसा पूरा करने से क्या होगा, ये पूरा चैप्टर आपको हो चुका है अब फिंगर टिप्स पे याद। अब अगर आपको ये चैप्टर हो चुका है याद तो और चैप्टर्स कैसे मिलेंगे और सारे वीडियोस कैसे मिलेंगे, तो आपको करना है क्या, अपने सर्च बार में लिखना है मैग्नेट ब्रेन्स डॉट कॉम और जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको ये पेज ओपन हो जाएगा। यहां पे आपको क्या मिलता है, तो एक तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको यहां पे मिल जाती है क्या, कि कौन सा वीडियो लाइव आने वाला है या फिर कौन सी लेक्चर्स लाइव आने वाले हैं, क्योंकि हम वीडियोस तो देख लेते हैं, हमको बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स में अवेलेबल है, लेकिन दिक्कत क्या होती है, डाउट कहां पूछें, तो यहां पर मिल जाता है क्या आपको लाइव सेशंस, जहां आप अपने डाउट पूछ सकते हैं। फिर ये पूरी तरीके से फ्री ऑफ कॉस्ट प्लेटफॉर्म है भाई। अपने को किसी भी जगह पे पेमेंट क्यों करना, जब यहां पर आप वीडियोस भी देख सकते हैं और आप फ्री में डाउट्स भी पूछ सकते हैं, नोट्स भी आपको सब कुछ मिल जाते हैं। तो चलिए अब आपको क्या करना भाई, तो आपको जिस भी सेगमेंट के हैं आप, आप सीबीएसई इंग्लिश मीडियम है तो आप इसको टैप करेंगे, आपके क्लासेस इस तरीके से खुल जाएंगी। एनटीएसई के लिए है तो आप एनटीएसई पे टैप करिए, ओलंपियाड की तैयारी कर रहे हैं तो ओलंपियाड, सीबीएसई और आप अगर State Boards की प्रिपरेशन कर रहे हैं, State Boards मतलब हिंदी मीडियम का अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं या हिंदी मीडियम का आप स्टूडेंट हैं, तो भाई आपके पास ये बहुत सुनहरा अपॉर्चुनिटी है कि आप इस पे क्लिक करें, आपकी यहाँ पे क्लासेस ओपन हो जाती है। क्लासेस पे आप टैप करेंगे तो यहाँ पे आपके चैप्टर्स मतलब आपके जो भी सब्जेक्ट्स हैं उससे रिलेटेड वीडियोस ओपन हो जाएंगे। जैसे आपको भौतिक विज्ञान पढ़ना है तो भौतिक विज्ञान पर आप क्लिक करेंगे वॉच नाउ, वॉच नाउ पर जब क्लिक करेंगे तो भौतिक विज्ञान के सभी चैप्टर्स के वीडियोस अरेंज फॉर्मेट में यहां पे आपको दिखना शुरू हो जाएगा, जो कि होते हैं कैसे, सीबीएसई और एनसीईआरटी पर आधारित पूरा पाठ्यक्रम है अपना, विषय का संपूर्ण विवरण है। सीबीएसई और एनसीईआरटी कहने का मतलब कि इसमें एनसीईआरटी जो आपके पूरे State Boards को भी कवर करता है, ठीक है। अब इसके बाद क्या करेंगे, इसमें जो बहुविकल्पीय प्रश्न है, एक बार में पूरा रिवीजन है One Shot वीडियोस के अंतर्गत, ये सब कुछ आपको यहां सिस्टमैटिकली ऑर्डर में पाठ्यक्रम में मिल जाएंगे। उसको आप टैप करेंगे, वहां से आपको वीडियोस प्ले हो जाएंगे। प्ले होने के बाद ऐसा आपको मिलेगा। यहां पर आप कर सकते हैं कहीं पर भी वीडियो को पॉज, कहीं से भी आप उसका रख सकते हैं स्क्रीनशॉट, आप बना सकते हैं यहां से अपने हैंड रिटन नोट्स, और एक नोट्स हमारी तरफ से भी आपको मिलते हैं। इसके बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक करके अगले चैप्टर के भी वीडियोस यहीं से देख सकते हैं, आपको बार-बार कहीं भटकने की जरूरत नहीं है। तो इतना सब कुछ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करा रहा है मैग्नेट ब्रेन्स। तो आपको अभी के लिए करना है इस वीडियो को लाइक, इस चैनल को सब्सक्राइब और इसको कर देना दोस्तों में शेयर, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स लेकर के आया है फ्री स्कूली शिक्षा फ्रॉम क्लास 6 टू 12th, जहां पर मिलते हैं आपको सभी चैप्टर्स के सब्जेक्ट वाइज वीडियो लेक्चर्स, वो भी एक्सपीरियंस टीचर्स के साथ में। तो देखते रहिए magnet brains. Thanks for watching.